कैसा भी लूप हो, अगर उसके through linked magnetic flux change हो रहा है तो एक इंड्यूस ईएमएफ आएगा ही आएगा। ऐसा किसने कहा? फेरेडे सर ने कहा। मैग्नेट घुस रही है तो फील्ड लाइंस बढ़ रही हैं, तो इंड्यूस्ड करंट उसको घटाना चाह रही है, और जब मैग्नेट बाहर निकल रही है तो फील्ड लाइंस कम हो रही हैं, अब इंड्यूस्ड करंट उसे बढ़ाना चाह रही है। इसलिए दोनों ही केस में इंड्यूस्ड करंट हो या डिफ्लेक्शन हो, दोनों की डायरेक्शन क्या होगी? अपोजिट आएगी। एंटर करते वक्त अलग होगी, एग्जिट करते वक्त अलग होगी। तो जो एक रॉड के अक्रॉस पोटेंशियल डिफरेंस आएगा वही नेट पोटेंशियल डिफरेंस होगा सेंटर और रिम के बीच में, चाहे या आठ हो, अस्सी हो या अस्सी हजार हो, कोई फर्क नहीं पड़ता नंबर ऑफ स्पोक्स से। डीबी बाई डी की वैल्यू अगर जीरो नहीं हुई तो इंड्यूस इलेक्ट्रिक फील्ड होगी ही होगी, जो कि क्लोज लूप बनाएगी और नॉन कंजर्वेटिव नेचर की होगी। हेलो बच्चा पार्टी, क्या हाल चाल, कैसे आप सभी लोग? Welcome to my class. कैसे सारे प्यारे प्यारे बच्चे? I hope आप सभी लोग बिल्कुल बढ़िया होंगे, मस्त होंगे, मौज में होंगे और एक शानदार तरीके से अपनी पढ़ाई कर रहे होंगे। आप सभी का स्वागत है आपके अपने प्यारे से चैनल पे और एक प्यारे से सफर पे चलते हैं। आज Electromagnetic Induction को वन शॉट में खत्म करते हैं। तो कुर्सी की पेटियां बांध ले और शुरू करते हैं एक शानदार सा चैप्टर ElectromagneticInduction. बिल्कुल बेसिक से सारे कंसेप्ट यहाँ पे सीखेंगे, बिल्कुल बेसिक से पढ़ेंगे और खूब सारे क्वेश्चंस भी प्रैक्टिस करने वाले हैं इस सेशन में। तो क्या रहेगा सीक्वेंस? सीक्वेंस रहेगा सबसे पहले Faradays Law के बारे में जानेंगे, फिर Lenz Law के बारे में जानेंगे, फिर Motional EMF पढ़ेंगे, फिर Self Inductance, Mutual Inductance, then transformer, फिर बा-, उसके बाद में पढ़ेंगे इंड्यूस इलेक्ट्रिक फील्ड का कंसेप्ट पढ़ेंगे, फिर R-L DC Circuits पढ़ेंगे और एसी जनरेटर्स पढ़ेंगे। तो ये नौ छोटे छोटे से सब टॉपिक्स हैं जो आपको सिलेबस में पढ़ने हैं। जिसमें मेजर सिलेबस की अगर मैं बात करूं तो Faraday law, Lenz law and motional EMF he major part of the syllabus cover करता है ElectromagneticInduction चैप्टर। काफी छोटा सा, क्यूट सा, स्वीट सा चैप्टर है। तो शुरू करते हैं अपना चैप्टर, ठीक है दोस्त। <clears throat> कहां से? Faradays Law से। तो दोस्त फैराडे लॉ की कहानी क्या है, पहले इस बात को थोड़ा समझते हैं कि ये चैप्टर में होने वाला क्या है। देखो दोस्त, करीब 1820 में, 1820 में जब ऑर्स्टेड एक साइंटिस्ट थे, जो आपने लास्ट चैप्टर में पढ़ा भी होगा, उन्होंने डिस्कवर कर लिया था या उन्होंने दुनिया को बताया कि भाई साहब जो क- <coughs> सॉरी बताया कि भाई साहब जो ये करंट कैरिंग वायर है ना, करंट कैरिंग वायर से मैग्नेटिक फील्ड बनाई जा सकती है।
या current carrying wire magnetic field produce करता है, ये ऑर्स्टेड ने बताया था दुनिया को। फिर ऑर्स्टेड के ही दो स्टूडेंट थे, बायट एंड सेवर्ट। तो बायट एंड सेवर्ट ने ऑर्स्टेड के ही स्टूडेंट थे, इन्होंने एक्सपेरिमेंट किया और थ्रू एक्सपेरिमेंट लोगों को बताया कि देखो भाई इतनी मैग्नेटिक फील्ड होती है, एक करंट कैरिंग वायर होगा तो उसके वजह से मैग्नेटिक फील्ड की वैल्यू क्या होगी, वो बायट एंड सेवर्ट ने बताया। तो दुनिया को ये पता चल चुका था 1820 में अराउंड कि यार इलेक्ट्रिकल इफेक्ट से, करंट कैरिंग वायर से मैग्नेटिक फील्ड प्रोड्यूस होती है। तो फैराडे भी उसी समय के साइंटिस्ट हैं एंड ही वाज जीनियस। तो फैराडे का मानना था कि यार ऐसा जो यूनिवर्स है, धरती माता है, जो प्रकृति है, वो ऐसी नहीं हो सकती, वो सिमेट्रिक होगी, वो बैलेंस बना के रखेगी। तो इनका मानना था, ध्यान से सुनना मेरी बात, कोई एक्सीडेंटल नहीं था कि गुस्से में आके मैग्नेट फेंक दी और क्या कहते करंट निकल गया, यूरेका यूरेका लगा के चिल्ला के भागने लगे। Faraday was very particular and very sure. जब ये पता चला, जब ये फाइंडिंग हुई कि इलेक्ट्रिकल इफेक्ट से, इलेक्ट्रिक करंट कैरिंग वायर से मैग्नेटिक इफेक्ट जनरेट किए जा सकते हैं, इलेक्ट्रिकल इफेक्ट से मैग्नेटिक इफेक्ट जनरेट किए जा सकते हैं, then Faraday was very sure कि यार नेचर में इसका उल्टा भी पॉसिबल होगा। मतलब मैग्नेटिक इफेक्ट से, मैग्नेटिक इफेक्ट से इलेक्ट्रिकल इफेक्ट जनरेट किए जा सकते होने चाहिए। फैराडे वाज वेरी कॉन्फिडेंट कि भाई मैग्नेटिक फील्ड की हेल्प से भी इलेक्ट्रिकल करंट भी, अगर करंट से मैग्नेटिक फील्ड प्रोड्यूस हो रही है तो मैग्नेटिक फील्ड से करंट, इलेक्ट्रिकल करंट भी जनरेट हो सकता है या होना चाहिए। बेस्ड अपॉन दैट उनकी जो बिलीफ थी उसके बेसिस पे वो उन्होंने खूब सारे एक्सपेरिमेंट्स किए और finally on the basis of multiple experiments उन्होंने जो अपना कॉइल वाला अरेंजमेंट देखा उसके बेसिस पे फाइनली कंक्लूड करके दुनिया को बताया। क्या बताया, लिख लो जो बताया क्योंकि यही इंपॉर्टेंट है। <clears throat> व्हेन एवर, अभी एक्सपेरिमेंट की भी बात करेंगे, whenever there is change in magnetic, change in magnetic flux linked with the coil, with any coil oblique imaginary loop, there will be Induced EMF in that loop oblique coil. क्या कहा बच्चा पार्टी फैराडे ने? फैराडे ने कहा जब कभी किसी भी लूप या इमेजिनरी लूप कह लो या कॉइल कह लो, जब कभी भी किसी भी कॉइल या इमेजिनरी लूप से मैग्नेटिक फ्लक्स चेंज होगा, लिंक्ड मैग्नेटिक फ्लक्स चेंज होगा, तब एक इंड्यूस ईएमएफ जनरेट होगा, तब एक इंड्यूस ईएमएफ चेंज होगा। व्हेनेवर, जब कभी भी there is a change in magnetic flux. ध्यान से देखना बच्चा पार्टी, मैग्नेटिक फ्लक्स से कोई दुश्मनी नहीं है। किससे दुश्मनी है? Change in magnetic flux. जब कभी भी किसी भी कॉइल या इमेजिनरी लूप से, या एक इमेजिनरी लूप हो या कॉइल हो, कुछ भी हो, अगर वहां से मैग्नेटिक फ्लक्स चेंज हो रहा है, उस कॉइल से उस लूप के थ्रू अगर मैग्नेटिक फ्लक्स चेंज हो रहा है, तो एक इंड्यूस ईएमएफ होगा ही होगा। Coil oblique, then there will be, then there will be induced EMF in that coil. ठीक है, जब कभी भी किसी भी लूप या इमेजिनरी लूप या कॉइल में से फ्लक्स लिंक्ड फ्लक्स चेंज होगा, ध्यान से सुनना मेरे शब्द, चेंज होगा मैग्नेटिक फ्लक्स, तब क्या होगा? एक इंड्यूस ईएमएफ जनरेट होगा। ये किसने बताया? फैराडे ने बताया। और फैराडे ने फाइनली ये दिया कि ये जो इंड्यूस ईएमएफ होगा ये प्रोपोर्शनल होगा rate of change of flux के, rate of change of flux के प्रोपोर्शनल होगा। फैराडे ने क्या बताया? Induced EMF will be proportional to rate of change of flux. जो इंड्यूस ईएमएफ जनरेट होगा वो क्या होगा? प्रोपोर्शनल होगा rate of change of flux के। ये फैराडे ने बताया। अब फैराडे के एक्सपेरिमेंट को भी परफॉर्म करके मैं दिखा देता हूं, थोड़े से कम जल्दी से देखते हैं। मान लो बच्चा पार्टी ये कॉइल है, ये एक कॉइल है, ये एक मैग्नेट है। ये मैग्नेट से व्हाइट व्हाइट कलर की दिख रही है, ये क्या है? मैग्नेटिक फील्ड लाइंस है। देखो अभी ये मैग्नेटिक फील्ड लाइंस देखो इस कॉइल से एसोसिएटेड है। क्या ये मैग्नेटिक फील्ड लाइंस इस कॉइल के थ्रू पास हो रही हैं? बिल्कुल हो रही हैं। तो क्या इस केस में यहाँ पे फ्लक्स लिंक है? हाँ है। लेकिन इस वक्त देखो ये क्या ये बल्ब ग्लो कर रहा है? नहीं। क्या वोल्ट मीटर में कोई रीडिंग है? नहीं।
ना वोल्ट मीटर पे कोई रीडिंग दिख रही, ना बल्ब ग्लो दिख कर रहा, जबकि फ्लक्स लिंक है। मतलब समझना, लिंक्ड फ्लक्स से कोई मतलब नहीं है ईएमएफ को। ईएमएफ को किससे मतलब है? चेंज इन फ्लक्स से। जब तक फ्लक्स चेंज नहीं होगा तब तक ईएमएफ जनरेट नहीं होगा। अब देखो जैसे ही मैंने इसको पीछे किया या आगे करूं तो देखो वो बल्ब ग्लो कर रहा है और वो कांटा देखो वो भी हिल रहा है। तो मेरे इसके मूवमेंट कराने से क्या हो रहा है बच्चा पार्टी, जो नंबर ऑफ फील्ड लाइंस इस कॉइल से पास हो रही थी वो बढ़ घट रही है। और नंबर ऑफ फील्ड लाइंस बढ़ने घटने का मतलब क्या है? लिंक्ड फ्लक्स का चेंज होना। भाई फ्लक्स, फ्लक्स क्या होता है, मैग्नेटिक फ्लक्स क्या बताता है? कितनी नंबर ऑफ फील्ड लाइंस उस एरिया से पास हो रही हैं। जो इलेक्ट्रिक फ्लक्स बताता था सेम वही मैग्नेटिक फ्लक्स का बताता है। इलेक्ट्रिक फ्लक्स, फ्लक्स में इलेक्ट्रिक फील्ड लाइंस देखते थे, मैग्नेटिक फ्लक्स में मैग्नेटिक फील्ड लाइंस देखेंगे। तो नंबर ऑफ फील्ड लाइंस अगर किसी कॉइल से बढ़ घट रही है मतलब उसका उससे लिंक्ड फ्लक्स बढ़ घट रहा है। तो जब इसे आगे या पीछे कर रहे हो तो क्या हो रहा है, नंबर ऑफ फील्ड लाइंस बढ़ और घट रही है। जब भी आप बढ़ाओगे या घटाओगे नंबर ऑफ फील्ड लाइंस, यहां देखेंगे बल्ब ग्लो कर रहा है, मतलब करंट प्रोड्यूस हो रही है, ईएमएफ जनरेट हो रहा है। लेकिन जब ये मोशन में नहीं है, रेस्ट पे है, उस केस में आप देखेंगे कोई भी ईएमएफ जनरेट नहीं हुआ, कोई भी वोल्टेज यहां पे नहीं दिख रहा, बल्ब कद्दू से नहीं जल रहा। ये बात समझ में आ रही? अब इस बात को समझते हैं, इस बात का क्या मतलब है। Rate of change of flux, induced EMF is proportional to rate of change of flux. समझना बच्चा पार्टी, हम फ्लक्स में चेंज ला रहे हैं लेकिन बहुत धीमे धीमे ला रहे हैं। समझना बच्चा पार्टी, ये मैग्नेट है तो बहुत धीमे धीमे मूव करा रहा हूं, देखना कितना हल्के से, बहुत आराम से बल्ब ग्लो करेगा थोड़ा सा, ठीक है। ये देखो बहुत धीमे धीमे लेके जाऊंगा, तुम देखना बहुत कम सा करंट फ्लो होगा और बहुत थोड़ा सा ईएमएफ जनरेट हुआ। लेकिन अगर बच्चा पार्टी इसे खूब तेजी से ले आऊं तो देखो कितना ज्यादा बल्ब ग्लो कर रहा है, कितनी तेजी से। तो जितनी तेजी से मैं मूव कराऊंगा इस मैग्नेट को कॉइल की तरफ या कॉइल से अवे, दोनों ही केस में कॉइल की तरफ मूव कराऊं या कॉइल से दूर मूव कराऊं, दोनों ही केस में जितनी स्पीड से मैं इसको मूव कराऊंगा उतना ज्यादा ईएमएफ प्रोड्यूस होगा, बिकॉज उतनी ज्यादा तेजी से ईएमएफ चेंज हुआ होगा। तो जो भी ईएमएफ प्रोड्यूस होता है वो किसके प्रोपोर्शनल होता है? Rate of change of flux. Flux जितनी ज्यादा तेजी से चेंज होगा उतना ज्यादा ईएमएफ प्रोड्यूस होगा। ये किसने बताया? फेरेडे। यहां तक क्लियर है? फेरेडे ने क्या क्या बात बताई? दो बातें बताई कि जब कभी भी किसी भी लूप, किसी भी लूप से, इमेजिनरी लूप से या कॉइल से लिंक्ड फ्लक्स चेंज होगा, तो एक इंड्यूस ईएमएफ आएगा ही आएगा। और वो इंड्यूस ईएमएफ किसके प्रोपोर्शनल होगा? Rate of change of flux d phi by d t के प्रोपोर्शनल होगा। आई होप यहां तक सभी बच्चे शत प्रतिशत हंड्रेड परसेंट एक नंबर कंफर्टेबल होंगे एंड क्लियर भी, ठीक है। <clears throat> एक बात और है, इसे भी अंडरलाइन करना। मैंने बताया क्वाइल ऑब्लिक इमेजिनरी लूप, कोई इमेजिनरी लूप भी है, अगर उसके थ्रू भी लिंक्ड फ्लक्स चेंज हुआ तो क्या होगा, वहां पे भी एक इंड्यूस ईएमएफ आएगा ही आएगा। अब इस पे बेस मैं तुम्हें एक सवाल पूछता हूं दोस्त, ये चार अरेंजमेंट है, ये मैग्नेट है, यहाँ पे कॉपर रिंग है, ये वुडन रिंग है, ये एक ओपन सर्किट ओपन रिंग है, मतलब यहां से रिंग बीच से टूटी हुई है, ठीक है, ये रिंग बीच से टूटी हुई है और यहाँ पे कुछ भी नहीं है, खाली है, इमेजिनरी लूप है, ठीक है। ये डॉटेड लाइन है, मतलब यहाँ इमेजिनरी चीज लूप बना रखा है, यहाँ एक्चुअली में कोई नहीं। अब चारों ही केस में मैग्नेट नीचे की तरफ गिर रही है, तो तुम्हें बताना है किस किस केस में इंड्यूस ईएमएफ आएगा और किस किस केस में इंड्यूस करंट भी आएगा। <clears throat> बताओ बच्चा पार्टी, फैराडे ने के स्टेटमेंट के बेसिस पे बताओ इंड्यूस ईएमएफ इन चारों में से किस केस में इंड्यूस ईएमएफ आएगा और किस केस में नहीं आएगा, ये बात बताइए दोस्त। तो समझना बच्चा पार्टी, अगर मैं इंड्यूस ईएमएफ की बात करता हूं तो इंड्यूस ईएमएफ इस केस में आएगा, इंड्यूस ईएमएफ इस केस में जीरो नहीं होगा, कैसा होगा, नॉन जीरो होगा। इनफैक्ट इंड्यूस ईएमएफ इसमें भी आएगा, इंड्यूस ईएमएफ इस केस में भी आएगा और इंड्यूस ईएमएफ इस केस में भी आएगा। क्यों आएगा, अब रीजन समझो। फैराडे के नियम के अनुसार, फैराडे के नियम के अनुसार क्या था, whenever there is change in magnetic flux, whenever there is change in magnetic flux linked with any coil oblique imaginary loop, कैसा भी कॉइल हो, कंडक्टिंग हो, नॉन कंडक्टिंग हो, टूटा हो, फूटा हो, हो ही ना, गायब कुछ है ही नहीं, हवा है सिर्फ, इमेजिनरी लूप भी होगा तो भी इंड्यूस ईएमएफ आएगा, तो भी इंड्यूस ईएमएफ आएगा ही आएगा। कद्दू कोई फर्क नहीं पड़ता कि वहां पे कोई लूप है या नहीं है, टूटा हुआ लूप है, लकड़ी का लूप है, कॉपर का है, एल्युमिनियम का है, प्लास्टिक का है, कैसा भी लूप हो, अगर उसके through linked magnetic flux change हो रहा है तो एक इंड्यूस ईएमएफ आएगा ही आएगा। ऐसा किसने कहा? फैराडे सर ने कहा। एंड फैराडे वाज जीनियस, तो हम उनकी बात मानेंगे।
तो यहाँ पे समझो नेचर ऑफ लूप, यहाँ पे जो कॉइल है उसका नेचर क्या है इस बात पर डिपेंड नहीं करता है कि ईएमएफ यहाँ पे जनरेट होगा कि नहीं होगा। ईएमएफ सारे केसेस में जनरेट होगा, वो कॉपर की हो, वुडन की हो, प्लास्टिक की हो, ओपन टूटी हुई रिंग हो या कुछ भी ना हो, एक इमेजिनरी लूप हो, उस केस में भी ईएमएफ जनरेट होगा, एक वोल्टेज पोटेंशियल डिफरेंस आएगा ही आएगा। क्यों? क्योंकि इन सारे केसेस में जैसे जैसे मैग्नेट पास आएगी तो क्या फ्लक्स चेंज होगा, क्या नंबर ऑफ फील्ड लाइंस जो इस रिंग के थ्रू पास हो रही होंगी वो चेंज हो रही होंगी? हाँ। अगर number of field lines change हो रही होंगी तो क्या फ्लक्स चेंज हो रहा होगा? हाँ जी हाँ, फ्लक्स चेंज हो रहा होगा। और जब कभी भी फ्लक्स चेंज होगा तो क्या मैग्नेटिक फ्लक्स, जब कभी भी मैग्नेटिक फ्लक्स चेंज होगा तो क्या एक इंड्यूस ईएमएफ आएगा कि आए? जब कभी भी मैग्नेटिक फ्लक्स चेंज होगा तो क्या एक इंड्यूस ईएमएफ जनरेट होगा कि नहीं होगा? हाँ जी बिल्कुल होगा। तो इन सारे केसेस में इंड्यूस ईएमएफ जनरेट। अब बात करते हैं कि करंट किसमें किसमें फ्लो करेगी और किसमें करंट फ्लो नहीं करेगी। तो करंट फ्लो करने की कंडीशन क्या होती है पहले ये समझो। <clears throat> करंट फ्लो करने की तीन कंडीशन होती हैं। पहली, पोटेंशियल डिफरेंस होना चाहिए। पोटेंशियल डिफरेंस लूप के अक्रॉस जनरेट होना चाहिए। पोटेंशियल जनरेट डिफरेंस जनरेट करने के लिए इन जनरल आप क्या लगाते हो? बैटरी लगाते हो। दूसरा, क्लोज्ड लूप होना चाहिए। ओपन लूप में, ओपन पाथ में कभी भी करंट फ्लो नहीं करती, करंट इलेक्ट्रिसिटी में पढ़ चुके हैं। ओपन सर्किट में कभी भी करंट फ्लो नहीं करती। तीसरी बात क्या होनी चाहिए बच्चा party? Free electrons. Free electrons किसमें होते हैं? सिर्फ और सिर्फ कंडक्टर में होते हैं। फ्री इलेक्ट्रॉन्स की प्रेजेंस होनी चाहिए। अगर फ्री इलेक्ट्रॉन ही नहीं है भाई, जैसे वुड हो गया या आ, क्या कहते हैं प्लास्टिक हो गया, यहाँ पे ये कैसे हैं? इंसुलेटर्स हैं। इंसुलेटर्स के पास फ्री इलेक्ट्रॉन्स नहीं होते, फ्री इलेक्ट्रॉन्स ही नहीं है तो क्या होगा? कभी भी करंट फ्लो बैटरी लगा दोगे तो भी नहीं फ्लो कर पाता, ये बात पता है। तो करंट के फ्लो करने की तीन कंडीशन है। पहला पोटेंशियल डिफरेंस। तो जनरली पोटेंशियल डिफरेंस कैसे अप्लाई करते हो किसी भी लूप में? आप बैटरी लगा के। <clears throat> दूसरा क्लोज लूप, अगर ये लूप को मैंने बच्चा पार्टी बीच से ऐसे काट दिया, तोड़ दिया, तो क्या करंट फ्लो होगा? नहीं। करंट के फ्लो होने के लिए लूप का क्लोज होना भी जरूरी है। और तीसरी बात, ये जो वायर या ये रजिस्टर है इसके पास कुछ ना कुछ फ्री इलेक्ट्रॉन होने ही चाहिए, ठीक है। ये वायर या ये रजिस्टर जो हो कंडक्टिंग मटेरियल का ही होना चाहिए। अगर एक परफेक्ट इंसुलेटर हो गया जिसके पास फ्री इलेक्ट्रॉन ही नहीं है तो रेजिस्टेंस कितनी हो जाएगी? इनफाइनाइट। एक इंसुलेटर्स की रेजिस्टेंस क्या मानते हैं? इनफाइनाइट। उस केस में भी करंट क्या हो जाएगा? जीरो। तो समझना बच्चा पार्टी, चेक करो जिसके लिए ये तीनों कंडीशन सेटिस्फाई होंगी, पोटेंशियल डिफरेंस, क्लोज लूप और फ्री इलेक्ट्रॉन, उसी में करंट फ्लो होगा। एक भी कंडीशन अगर सेटिस्फाई नहीं हुई तो करंट फ्लो नहीं कर पाएगा। तो इन चार केस में किस केस में करंट फ्लो होगी, किस में करंट नहीं होगी, जरा ये चेक करके बताओ दोस्त। तो आप देखो जो पहला केस है दोस्त, ये फर्स्ट, ये सेकंड, ये थर्ड, ये फोर्थ। <clears throat> क्या पोटेंशियल डिफरेंस है? देखो पोटेंशियल डिफरेंस तो चारों में है। मैग्नेट गिर रही है तो फ्लक्स चेंज हो रहा है, फ्लक्स चेंज हो रहा है तो एक इंड्यूस ईएमएफ होगा ही होगा। तो पोटेंशियल डिफरेंस तो चारों केसेस में है। पहली बात तो सभी के लिए सेटिस्फाई है कि पोटेंशियल डिफरेंस तो चारों में। अब जिसके जिसके पास क्लोज्ड पाथ और फ्री इलेक्ट्रॉन हुए उसमें करंट फ्लो कर जाएगी, जिसके पास इन दोनों में से कुछ भी एक भी नहीं हुआ वो करंट फ्लो नहीं कर पाएगी। जैसे कॉपर रिंग है, क्या ये क्लोज्ड पाथ रिंग है? बिल्कुल, ओपन रिंग नहीं है, तो दूसरी कंडीशन भी सेटिस्फाई हो गई। कॉपर क्या कंडक्टर है? कंडक्टर के पास क्या फ्री इलेक्ट्रॉन होते हैं? हाँ, तो इसमें हंड्रेड परसेंट बात है कि यहाँ पे देखो पोटेंशियल डिफरेंस भी है, ये दिख ही रहा है, क्लोज पाथ भी है और फ्री इलेक्ट्रॉन भी है, कंडक्टर भी है, तो करंट यहाँ पे फ्लो करेगी। तो फर्स्ट केस में current will not be equal to zero, current flow होगी इसलिए current not equal to zero. Wooden ring, देखो ईएमएफ है, पोटेंशियल डिफरेंस है, क्लोज लूप भी है, लेकिन क्या फ्री इलेक्ट्रॉन है? नहीं। वुडन कैसा होता है? इंसुलेटर होता है, फ्री इलेक्ट्रॉन नहीं है, इस वजह से यहाँ कोई करंट फ्लो नहीं कर पाएगी। करंट फ्लो नहीं कर पाएगी मतलब करंट कितनी होगी? जीरो होगी। ये ओपन रिंग हो सकता है कि ये कंडक्टिंग मटेरियल हो, फ्री इलेक्ट्रॉन हो सकता है कि प्रेजेंट हो, ईएमएफ दिख रहा है कि ईएमएफ है, फ्री इलेक्ट्रॉन भी हो सकते हैं, लेकिन क्या ये एक ओपन सर्किट है? क्या ओपन सर्किट में कभी करंट फ्लो होगी? नहीं होगी। इमेजिनरी लूप, एक तो ओपन सर्किट भी है और ना फ्री इलेक्ट्रॉन है, दोनों ही नहीं है, इसलिए यहाँ पे क्या हो जाएगा? करंट यहाँ। तो ये बात समझ में आई। ये बहुत इंपॉर्टेंट कंसेप्ट है, बहुत इंपॉर्टेंट बात है कि फैराडे लॉ में से हमें ये सीखने को मिलता है कि लूप कैसा भी हो, इंड्यूस्ड ईएमएफ तो आएगा ही आएगा। कब? अगर फ्लक्स चेंज हो रहा है। लूप कैसा भी हो, अगर फ्लक्स चेंज हो रहा है तो इंड्यूस ईएमएफ आएगा ही आएगा। वो लूप कैसा भी हो, कंडक्टर हो, नॉन कंडक्टर हो, ऊपर टूटा हुआ हो, फूटा हुआ हो, इमेजिनरी है ही नहीं, कुछ भी नहीं है, डॉटेड लाइन है सिर्फ, इमेजिनरी लूप भी है, उस लूप के थ्रू भी ईएमएफ अगर फ्लक्स चेंज होगा तो ईएमएफ आएगा ही आएगा। It is independent of property of loop. Current उसमें फ्लो होगी या नहीं होगी ये कौन डिसाइड करेगा? लूप की प्रॉपर्टी। अगर वो कंडक्टिंग हुआ और क्लोज सर्किट हुआ तो करंट फ्लो करेगी। अगर दोनों में, इन दोनों में से कोई भी एक चीज मिसिंग हुई, या वो नॉन कंडक्टिंग मटेरियल का हुआ या ओपन सर्किट हुआ, दोनों में से कोई भी एक भी कंडीशन आ गई तो करंट जीरो होगी। तो इन तीनों केसेस में करंट जीरो है, करंट सिर्फ इसमें नॉन जीरो है, लेकिन ईएमएफ जो जनरेट हुआ वो इन चारों केसेस में ही हुआ, क्योंकि इन चारों के थ्रू ही फ्लक्स चेंज हो रहा है। जब भी मैग्नेटिक फ्लक्स चेंज होगा एक इंड्यूस ईएमएफ आएगा ही आएगा। आई होप फैराडे को लेके आप सभी लोग अब कंफर्टेबल होंगे, क्लियर होंगे। जल्दी बताइए, पक्का बताइए, सच्चा बताइए, सारे बताइए। <clears throat> एक सवाल है, अब आप लोग सॉल्व करके बताएं। A cylindrical magnet is kept along magnet is kept along the axis of a circular coil on rotating the magnet about its axis. समझना बच्चा पार्टी, question क्या कह रहा है? ये कॉइल है, ये एक सिलेंड्रिकल शेप की मैग्नेट है, ये इसका नॉर्थ पोल, ये इसका साउथ पोल। इस मैग्नेट को आसपास लेके नहीं आ रहे हैं, क्या कर रहे हैं? तमाशेबाजी कर रहे हैं, यहीं पे बैठा के यहीं पे घुमा रहे हैं। इस मैग्नेट को मान लो ये मैग्नेट है, ये लूप है, इसको ऐसे पकड़ के मैं यहां पे घुमाऊं, नहीं दिख रहा, मैं दिखाता हूं। समझो दोस्त, ये कॉइल है, ये जाली दिख रही हो तुम्हें, और ये मैग्नेट है, ये मैग्नेट की फील्ड लाइंस है। अब देखो बच्चा पार्टी, जब मैं इसको ऐसे ऐसे ले जाऊंगा तो देखो फील्ड लाइंस अंदर घुस रही है, नंबर ऑफ फील्ड लाइंस बढ़ घट रही है। लेकिन अगर मैं इसको यहीं पे पकड़ के इस तरह से घुमाते रहूं, इस तरह से अगर मैं इसको यहाँ पे घुमाता रहूं इसी जगह पे, तो क्या नंबर ऑफ फील्ड लाइंस जो इससे लिंक्ड है वो चेंज हो रही है? नहीं हो रही है। अगर मैं इसको यहीं पे पकड़ के इस तरह से घुमाता रहूं, या फिर ऐसा समझो बच्चा पार्टी, वो तो वो काफी भारी है, उसे घुमाना डिफिकल्ट है। हाँ ये देखो, ये रिमोट है छोटा सा, ये समझो, ये एक सिलेंड्रिकल मैग्नेट है, मैं इसको यहीं पे पकड़ के इस तरह से घुमा रहा हूँ, तो क्या नंबर ऑफ फील्ड लाइंस जो इससे लिंक्ड होंगी वो चेंज होंगी? नहीं होंगी। वो कब चेंज हो सकती है? जब इस तरीके से कोई रिलेटिव मोशन हो, इनके बीच की सेपरेशन बढ़े या घटे। अगर मैं इनको साथ साथ लेके चलूंगा, कोई रिलेटिव मोशन नहीं होगा तो भी कोई मैग्नेटिक फ्लक्स चेंज नहीं होगा। क्यों? बिकॉज इन दोनों के बीच का सेपरेशन चेंज नहीं हो रहा। इसको मैं इस तरह से घुमाऊं तो भी कोई मैग्नेटिक फ्लक्स चेंज नहीं होगा। मैं कॉइल को, लूप को पकड़, लूप को अपनी जगह पे घुमाता रहूं तो लूप के अपनी जगह पे घूमने की वजह से भी कोई भी मैग्नेटिक फ्लक्स चेंज नहीं होगा। तो यहाँ पे चूंकि आप इसको इस वे में घुमा रहे हैं, रोटेट कर रहे हैं, रोटेट करने की वजह से कोई भी लिंक्ड फ्लक्स चेंज नहीं हो रहा, तो कोई ईएमएफ जनरेट नहीं होगा। <clears throat> On rotating the magnet about it, the coil will have induced in it nothing. Rotating magnet about it, the coil will have induced in it no current, no EMF. Both an EMF and current गलत बात है, ना ईएमएफ जनरेट होगा ना करंट जनरेट होगा, ओनली एन ईएमएफ गलत बात है, आ करंट गलत बात है, नो करंट एंड यहाँ पे ऐड कर लो एंड नो ईएमएफ। <clears throat> ना कोई करंट जनरेट होगी ना कोई ईएमएफ जनरेट होगा इस केस में। क्लियर है दोस्त? नेक्स्ट सवाल, A magnet is brought near a coil in two ways. First, rapidly. Second, slowly. The induced charge will be. ठीक है, question क्या है? इंड्यूस्ड चार्ज क्या होगा इन दोनों केसेस में। इस question को अभी थोड़ा सा छोड़ दो, ये पता नहीं यहाँ पे क्यों आ गया, इसको मैं Induced Parameters के बाद रखना था इसको। नीचे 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 नीचे, हाँ Induced Parameters के बाद, ये ठीक, ये स्लाइड हो गई थी। हाँ, induced EMF in the coil does not depend upon, अभी बताया उस कॉइल में कितना ईएमएफ जनरेट होगा ये उसकी नेचर पे, उसकी प्रॉपर्टी पे, कंडक्टिंग है, नॉन कंडक्टिंग है, टूटा है फूटा है, कैसा, इस बात पे डिपेंड नहीं करता। Number of turns in the coil पे डिपेंड करेगा, rate of change of magnetic flux पे डिपेंड करेगा, rate of change of magnetic field पे डिपेंड करेगा, the resistance of the circuit पे डिपेंड नहीं। ईएमएफ को इस बात से कोई मतलब नहीं कि कॉइल कैसा है, ठीक है, कॉपर का कॉइल है, एल्युमिनियम की कॉइल है, नॉन कंडक्टिंग कॉइल है, प्लास्टिक है, वुड है, क्या है, उससे कोई मतलब नहीं है।
अगर फ्लक्स चेंज हो रहा है, अगर फ्लक्स चेंज हो रहा है तो ईएमएफ जनरेट होगा, और वो इंडिपेंडेंट होता है कि उसमें रेजिस्टेंस पे क्या डिपेंड करेगी, करंट। करंट को लिखते हो ईएमएफ अपॉन रेजिस्टेंस, तो करंट जरूर डिपेंड करेगी रेजिस्टेंस पे, लेकिन अगर ईएमएफ की बात करते हैं तो ईएमएफ को रेजिस्टेंस से कद्दू कोई फर्क नहीं पड़ता। मटेरियल जो भी कॉइल है उसका <clears throat> मटेरियल कैसा है, कॉपर है, एल्युमिनियम है, वुडन है, उससे कोई फर्क नहीं पड़ता। इंड्यूस ईएमएफ किस सिर्फ एक बात पे डिपेंड करता है, rate of change of flux. Flux change हो रहा है या नहीं हो रहा है। अगर फ्लक्स के चेंज होने चेंज हो रहा है तो इंड्यूस ईएमएफ जनरेट होगा, और किसके प्रोपोर्शनल होगा, rate of change of flux. ज्यादा तेजी से अगर फ्लक्स चेंज हुआ तो ईएमएफ ज्यादा जनरेट होगा, अगर थोड़ा धीमे धीमे करके फ्लक्स चेंज हुआ तो इंड्यूस ईएमएफ कम होगा मैग्नीट्यूड वाइज। ये बात क्लियर है? तो ये तो कुछ बातें हो गई, मोटी मोटी बातें हो गई आपकी फैराडे को लेके। अब आते हैं लेंज पे लेके। तो फैराडे ने जो अपना नियम दिया था ना बच्चा, 1831 में दिया था। ध्यान से सुनो बच्चा पार्टी, बड़ा इंटरेस्टिंग सी कहानी है। 1820 के आसपास बायट एंड सेवर्ट काम कर रहे थे, जो उन्होंने बताया कि करंट कैरिंग वायर से मैग्नेटिक फील्ड प्रोड्यूस की जा सकती है। सेम जैसे ही ये डिस्कवरी दुनिया में लोगों को पता चली, फैराडे का सोचना था कि यार यूनिवर्स सिमेट्रिक होगी, धरती माता जो प्रकृति है, नेचर है, वो सिमेट्रिक होना चाहिए। तो अगर करंट से मैग्नेटिक फील्ड बना रहे हैं तो मैग्नेटिक फील्ड से करंट भी बना सकते हैं, उन्हें चाहिए। तो ये अपने एक्सपेरिमेंट लेके लग गए। सेम समय पे एक और साइंटिस्ट थे लेंज, ठीक है, लेंज भी इसी पे काम कर रहे थे, बट वो कुछ फिगर आउट नहीं कर पा रहे थे कि ये होगा कैसे। तो जब फैराडे ने अपना नियम दिया 1831 में, ठीक है, अबाउट ElectromagneticInduction, उन्होंने बताया कि जब कभी भी किसी भी लूप से अगर फ्लक्स चेंज हुआ तो उसके थ्रू एक उस लूप में एक ईएमएफ जनरेट होगा, and that will be proportional to rate of change of flux through it. Lenz ने फैराडे की बात को पकड़ी और थोड़े और एक्सपेरिमेंट करके देखा कि भाई किस तरीके से चेंज हो रहा है, और फिर लेंज ने अपना लॉ दे दिया। लेंज ने क्या कहा, <clears throat> व्हेनेवर, देखना शुरू की जो दो लाइनें हैं वो पूरी फैराडे वाली टीप दी है। Whenever there is a change in magnetic flux linked with coil oblique imaginary loop, then there will be induced EMF, then there will be induced EMF in the loop. ये बातें तो पूरी की पूरी फेरेडे की लिखी हुई है। फेरेडे वाली बात दोबारा से चिपका दी, कब कट कॉपी पेस्ट किया है, हाँ या ना। इसके बाद लेंज की बात होती है। Then there will be induced EMF in the loop such that it will such that it will oppose the oppose the cause by which it is generated. जिस किसी भी वजह से वो इंड्यूस ईएमएफ जनरेट हुआ है उस वजह का ही अपोज करेगा, ठीक है। Such that it will oppose the cause, oppose the cause, उस वजह का ही अपोजिशन करेगा, oppose the cause by which it is generated. या फिर लिख लो, और इसको ऐसे भी लिख सकते हो सिंपल शब्दों में, it will oppose the change in flux. भाई ईएमएफ कब कब जनरेट होता है? जब फ्लक्स चेंज होता है। तो या तो इसको इस तरीके से कह दो such that it will oppose the cause by which is it is generated. Cause क्या है? फ्लक्स, ईएमएफ के जनरेट होने का कॉज, रीजन क्या है? फ्लक्स का चेंज होना। तो उस वजह का अपोज करेगा जिस वजह से वो फ्लक्स में चेंज आया है। या फिर ऐसा ही सिंपल सी भाषा में लिख दो और करके, और करके लिख दो, it will oppose, it will oppose the change in flux. Flux में चेंज का विरोध करेगा, मतलब इंड्यूस ईएमएफ आएगा तो वो हमेशा इस तरीके से आएगा कि वो चाहेगा कि कोई भी फ्लक्स में चेंज ना हो। इंड्यूस ईएमएफ पैदा कैसे हुआ? क्योंकि फ्लक्स में फ्लक्स में चेंज आया, लिंक्ड फ्लक्स, उस लूप के थ्रू जो लिंक्ड फ्लक्स है उसमें चेंज हुआ तो ईएमएफ जनरेट हुआ। और वो चाहता क्या है कि कोई भी फ्लक्स चेंज ना हो, मतलब जिस वजह से इंड्यूस ईएमएफ जनरेट हो रहा है उस वजह का ही अपोजिशन करता है इंड्यूस ईएमएफ। ठीक है, इंड्यूस ईएमएफ हमेशा क्या चाहता है कि फ्लक्स में किसी भी प्रकार का चेंज ना हो। इंड्यूस हमें ईएमएफ हमेशा अपोज करेगा चेंज इन फ्लक्स का। इंड्यूस ईएमएफ का काम क्या है? फ्लक्स, चेंज इन फ्लक्स का अपोज करना। जल्दी बोलो सारे मेरे साथ, इंड्यूस ईएमएफ का काम क्या है? चेंज इन फ्लक्स का अपोज करना। इंड्यूस ईएमएफ का काम क्या है? चेंज इन फ्लक्स का अपोज करना। इंड्यूस ईएमएफ नहीं चाहता कि किसी भी प्रकार का फ्लक्स में कोई भी चेंज हो। फ्लक्स में चेंज, अगर फ्लक्स में चेंज हो रहा होगा तो उस चेंज का अपोज करेगा। इंड्यूस ईएमएफ कहेगा कि मत इंड्यूस फ्लक्स में कोई भी चेंज ना होने दिया जाए। तो यहां से Lenz Law से आ जाता है induce EMF is equal to minus times d phi by d t. इस कंबाइंड को कहते हैं फैराडे Lenz Law. इस कंबाइंड लॉ को कहते हैं फैराडे Lenz Law. फैराडे और लेंज का कंबाइंड लॉ है, जिसमें आप देखेंगे ये जो माइनस वाला साइन है ये किसने दिया? लेंज ने। बाकी सारा काम किसने किया है? फैराडे ने। तो ये जो माइनस का साइन है ये किसने दिया है? लेंज ने दिया है। ये माइनस का साइन क्या इंडिकेट करता है? ये माइनस का साइन इंडिकेट करता है कि जो ईएमएफ जनरेट होगा वो अपोज करेगा चेंज इन फ्लक्स का। यहां तक कंफर्टेबल है दोस्त, क्लियर है? बढ़िया से एक नंबर जल्दी बताइए, पक्का बताइए, सच्चा बताइए, सारे बताइए। तो लिख लीजिए। <clears throat> जो finally induce EMF is equal to minus का d phi by d t आ गया, इसमें इस माइनस साइन का मतलब किसने दिया था? लेंज ने दिया था। और ये क्या शो करता है? It shows that induced EMF will oppose change in flux. Minus sign क्या शो करता है कि ये जो इंड्यूस ईएमएफ जनरेट हुआ है वो फ्लक्स में चेंज का अपोजिशन करे। ये जो Lenz Law है ये किसके अकॉर्डेंस में होता है? Lenz law is in accordance with Energy conservation. कुल मिला के लेंज को ये माइनस साइन देने की प्रेरणा कहाँ से मिली? एनर्जी कंजर्वेशन से मिली। तो उन्होंने एनर्जी कंजर्वेशन के पॉइंट को जब चेक किया ये इंड्यूस ईएमएफ के साथ, तो उन्हें पता चला कि यार इंड्यूस ईएमएफ जनरेट तो होगा, लेकिन हमेशा इस तरीके से अपोज जनरेट होगा ताकि वो चेंज इन फ्लक्स का अपोज कर सके, तभी जाके तभी जाके एनर्जी कंजर्वेशन होल्ड गुड करेगी, ठीक है, तभी एनर्जी कंजर्वेशन वैलिड रह पाएगी, अन्यथा एनर्जी कंजर्वेशन ही वैलिड नहीं रह जाती। और आप सबको पता है कि यार एनर्जी कंजर्वेशन तो इस दुनिया का, ब्रह्मांड का one of the most fundamental law है। तो इतना फंडामेंटल लॉ एनर्जी कंजर्वेशन तो वायलेट हो ही नहीं सकता ना। तो वहां से लेंज ने सोचा, तो लेंज को पता चला यहाँ पे माइनस साइन आना ही चाहिए, वरना एनर्जी कंजर्वेशन वायलेट हो जाएगा। तो Lenz Law किसके अकॉर्डेंस में है? According to in is in accordance with the energy conservation. Lenz law में ये जो माइनस साइन आता है ये किस लिए आता है? एनर्जी कंजर्वेशन को सही रखने के लिए। अगर माइनस साइन नहीं आएगा तो कुछ केसेस आपको दिखेंगे जहां पे आपको <clears throat> दिख जाते, जहां पे आपको दिखता कि यार यहाँ पे तो एनर्जी कंजर्व रही नहीं रही। तो एनर्जी को कंजर्व रखने के लिए एनर्जी कंजर्वेशन के पॉइंट को या फंडामेंटल जो लॉ है एनर्जी कंजर्वेशन का उसे होल्ड गुड रखने के लिए जब लेंज ने उसके अकॉर्डेंस में सीख सोचा तो समझ में आया कि ये माइनस का d phi by d t, यहाँ पे माइनस का साइन आना चाहिए। तो ये मैं induce EMF is equal to minus का d phi by d t, और इस लॉ को क्या कहते हैं? फैराडे Lenz Law कहते हैं। D phi by d t Faraday ने दिया और जो माइनस का साइन है वो लेंज ने दिया, तो इन दोनों के कंबाइंड लॉ से न के नाम से ये जाना जाता। I hope यहां तक सभी बच्चे कंफर्टेबल होंगे एंड क्लियर। यहां तक की बातें क्लियर है। अब अगर यहां तक की बातें क्लियर हैं तो असली चैप्टर का कलेश अब शुरू होगा लेंज के नियम के साथ। लेंज के नियम के साथ असली कलेश शुरू होगा, because इस माइनस साइन से तुम्हें इंड्यूस ईएमएफ की डायरेक्शन और इंड्यूस करंट की डायरेक्शन ऑफ करंट पे बेस सवाल आते हैं कई सारे, और डायरेक्शन ऑफ करंट के बेस पे जो डायरेक्शन ऑफ करंट के बेस पे जो सवाल आते हैं उस पे Lenz Law तुम्हें हाथ से लगाना पड़ेगा। और इस आइडिया को यूज करते हुए कि माइनस का साइन क्या इंडिकेट करता है, show that induce EMF will oppose the change in flux, change in flux का अपोजिशन करेगा इंड्यूस ईएमएफ या इंड्यूस करंट। इसको यूज करते हुए, इस कंसेप्ट को यूज करते हुए हैंड रूल यूज करके आपको इंड्यूस करंट की डायरेक्शन या इंड्यूस ईएमएफ की डायरेक्शन आपको प्रिडिक्ट करनी होगी। प्रिडिक्ट क्या तरीके से बिल्कुल सही सही बतानी होगी, और इस पे बेस्ड बिल्कुल बहुत सारे सवाल एग्जाम में पूछे जाते हैं।
तो रेडी हो, तैयार हो इंड्यूस ईएमएफ की या इंड्यूस करंट की डायरेक्शन निकालना सीखने के लिए, हाँ या ना? तो बेसिक फंडामेंटल प्रिंसिपल यही है कि इंड्यूस ईएमएफ या इंड्यूस करंट क्या करेगी, अपोज करेगी चेंज इन फ्लक्स का। मतलब अगर फ्लक्स बढ़ रहा होगा तो बढ़ने नहीं देगी, घटाएगी। अगर फ्लक्स घट रहा होगा तो फ्लक्स को घटने नहीं देगी, फ्लक्स को बढ़ाएगी। मतलब फ्लक्स के चेंज का हमेशा अपोज करेगी। कुछ question से समझते हैं इंड्यूस करंट की डायरेक्शन। जैसे कि पहली सिचुएशन ये है, मैग्नेटिक फील्ड है यहाँ पे इनटू द प्लेन, ये मैग्नेटिक फील्ड है यहाँ पे into the plane of paper, आपको मैग्नेटिक फील्ड दे रखी है। पहले question को सिर्फ आप देखेंगे इस बार, <clears throat> अगर मैग्नेटिक फील्ड अंदर की तरफ है और बढ़ने लगे तो इंड्यूस करंट जो आई है उसकी डायरेक्शन कैसी होगी, क्लॉकवाइज एंटी क्लॉकवाइज इस कॉइल में आपको बतानी है। तो देखो बच्चों पार्टी कैसे करेंगे, हमेशा सीधा हाथ लेंगे, सीधा हाथ, अंगूठा, उंगलियां 90 डिग्री पे। अगर मैग्नेटिक फील्ड अंदर के लिए बढ़ रही है, अगर मैग्नेटिक फील्ड अंदर के लिए है, देखो क्रॉस में है, मैग्नेटिक फील्ड क्रॉस में है, ये तो question में दे रखा है, और बढ़ रही है, इंक्रीज कर रही है, तो क्या अंदर की तरफ फ्लक्स बढ़ रहा है? अंदर की तरफ वाला फ्लक्स बढ़ रहा है, तो इंड्यूस ईएमएफ या करंट क्या चाहेगा कि ये मैग्नेटिक फील्ड ना बढ़े। इस मैग्नेटिक जो अंदर की तरफ मैग्नेटिक फील्ड बढ़ रही है उसका क्या करना चाहेगा, इंड्यूस करंट या ईएमएफ अपोज करेगा। अपोज कैसे करेगा, एक एक्स्ट्रा मैग्नेटिक फील्ड प्रोड्यूस करेगा जो उसके अपोजिट डायरेक्शन में हो। अगर अंदर की मैग्नेटिक फील्ड बढ़ रही है तो फ्लक्स चेंज ना होने के लिए वो क्या चाहेगा कि ये मैग्नेटिक फील्ड ना बढ़ पाए। ना बढ़ने के लिए क्या करेगा, उसका अपोजिशन करेगा। अपोजिशन करने के लिए क्या उसके अपोजिट डायरेक्शन की एक मैग्नेटिक फील्ड प्रोड्यूस करेगा ताकि नेट मैग्नेटिक फील्ड ना बढ़ पाए। अगर अंदर के लिए मैग्नेटिक फील्ड है और question में दे रखा है इंक्रीज कर रही है, तो इसको अपोज करने के लिए क्या बाहर की तरफ मैग्नेटिक फील्ड प्रोड्यूस करेगा। तो जिस डायरेक्शन में मैग्नेटिक फील्ड प्रोड्यूस करेगा उस डायरेक्शन में सीधे हाथ का अंगूठा रखें। किधर करेगा, इस अंदर की मैग्नेटिक फील्ड अगर बढ़ रही है तो यहां पे मैग्ने फ्लक्स के चेंज होने की वजह क्या है, मैग्नेटिक फील्ड का बढ़ना। तो मैग्नेटिक फील्ड को घटाने के लिए उसके अपोजिट डायरेक्शन में एक मैग्नेटिक फील्ड प्रोड्यूस करेगा, तो अंगूठा बाहर, और जिस सेंस में उंगलियां कर्ल हो रही हैं, देखो इस सेंस में कर्ल हो रही हैं, तो ये हो जाएगा डायरेक्शन ऑफ इंड्यूस्ड करंट। इस सेंस में उंगलियां कर्ल हो रही हैं तो इस केस में अगर मैं बात करूं तो इंड्यूस करंट कुछ इस डायरेक्शन। ये कौन सा सेंस है, एंटी क्लॉकवाइज।
तो सबसे पहले तुम्हें इंड्यूस करंट की डायरेक्शन देखना आना चाहिए कि इंड्यूस करंट कैसे आए। सिंपल सी बात है कि अगर मैग्नेटिक फ्लक्स के चेंज का अपोज करना है, अगर मैग्नेटिक फील्ड लाइंस बढ़ रही होंगी तो उसको घटाना है। घटाएंगे कैसे? अपोजिट डायरेक्शन की एक मैग्नेटिक फील्ड प्रोड्यूस कर दो। और जब कभी भी किसी रीजन में मैग्नेटिक फील्ड लाइंस घट रही हो, मैग्नेटिक फील्ड लाइंस घट रही हो तो मैग्नेटिक फील्ड लाइंस बढ़ा दो। बढ़ा दोगे तो क्या होगा? मैग्नेटिक फ्लक्स चेंज नहीं होगा। तो यहां पे देखो सेकंड केस में, इसी question में अगर मान लो मैग्नेटिक फील्ड लाइंस का magnitude of magnetic field lines घटने लगा, तो मैग्नेटिक फील्ड लाइंस अंदर की तरफ थी, घटने लगी, तो अब जो मैग्नेटिक फ्लक्स में चेंज आने की वजह क्या है? मैग्नेटिक फील्ड लाइंस का बढ़ना, घटना, सॉरी। सेकंड केस में अगर मैग्नेटिक फील्ड लाइंस घटने लगी तो अब फ्लक्स क्यों चेंज होगा? क्योंकि फील्ड लाइंस घट रही है। तो इंड्यूस ईएमएफ क्या चाहेगा कि फ्लक्स में चेंज ना हो। फ्लक्स चेंज क्यों हो रहा था? मैग्नेटिक फील्ड लाइंस के घटने की वजह से। तो अब क्या करेगा? मैग्नेटिक फील्ड लाइंस को बढ़ाएगा ताकि फ्लक्स चेंज ना हो। बढ़ाने के लिए क्या करेगा? जिस डायरेक्शन की मैग्नेटिक फील्ड लाइंस है उसी डायरेक्शन की एक extra magnetic field lines produce कर दो। भाई अंदर की तरफ मैग्नेटिक फील्ड लाइंस थी जिनका मैग्नीट्यूड कम हो रहा है तो उनको सपोर्ट करेगा। अब फ्लक्स के चेंज होने की वजह क्या है यहाँ पे? मैग्नेटिक फील्ड लाइंस का घटना। तो इंड्यूस करंट क्या चाहेगा कि मैग्नेटिक फील्ड लाइंस ना घटे। ना घटे तो क्या करेगा बच्चा पार्टी? जिस डायरेक्शन में मैग्नेटिक फील्ड लाइंस उस डायरेक्शन में एक एक्स्ट्रा मैग्नेटिक फील्ड लाइंस और क्रिएट कर दे। तो ये अपना अंगूठा लो, ब्लैक बोर्ड के अंदर की तरफ जिधर मैग्नेटिक फील्ड लाइंस थी उधर की तरफ अंगूठा कर दो। उंगलियां देखो अपने आप किस सेंस में कर्ल हो रही है, ऐसे सेंस में कर्ल हो रही हैं। तो क्या बच्चा पार्टी क्लॉकवाइज इंड्यूस करंट इस केस में कैसी आएगी? क्लॉकवाइज। थर्ड केस की बात करते हैं, अगर बी कांस्टेंट है तो करंट कितनी आएगी? अगर बच्चा पार्टी मैग्नेटिक फील्ड कांस्टेंट है तो क्या मैग्नेटिक फ्लक्स भी कांस्टेंट है? और अगर मैग्नेटिक फ्लक्स कांस्टेंट है तो क्या कोई इंड्यूस ईएमएफ या इंड्यूस करंट आएगा? कद्दू नहीं आएगा। इंड्यूस करंट कितना होगा? जीरो होगा। सिंपल सी बात है, इंड्यूस एयर करंट या इंड्यूस ईएमएफ हमेशा इस तरीके से आएगा कि फील्ड लाइंस बढ़ रही होंगी तो उन्हें घटाएगा, अगर फील्ड लाइंस घट रही होंगी तो उन्हें बढ़ाएगा। अब बढ़ रही हैं उनको घटाने के लिए क्या करेगा? अपोजिट सेंस की मैग्नेटिक फील्ड लाइंस प्रोड्यूस होगी। और अगर कोई मैग्नेटिक फील्ड लाइंस घट रही हैं तो उनको बढ़ाने के लिए जिस डायरेक्शन में मैग्नेटिक फील्ड लाइंस थी उसी डायरेक्शन की मैग्नेटिक फील्ड लाइंस extra produce करेगा इंड्यूस करंट। तो जैसे सेकंड केस में मैग्नेटिक फील्ड लाइंस घट रही थी, अंदर की तरफ मैग्नेटिक फील्ड लाइंस है और घट रही है, तो सेम सेंस की मैग्नेटिक फील्ड लाइंस प्रोड्यूस करने के लिए अंगूठा अंदर किया, उंगलियां देखो कैसे कर्ल हो रही है इस सेंस में, इस सेंस में तुमने एरो पुट किया इस पर कॉइल पे, तो तुम्हें समझ में आया क्लॉकवाइज सेंस में। जब यही मैग्नेटिक फील्ड लाइंस बढ़ रही थी तो उन्हें घटाना चाहेगा, घटाने के लिए क्या करेगा? अपोजिट सेंस की मैग्नेटिक फील्ड चाहिए, तो अंगूठा बाहर की तरफ, उंगलियां देखो कैसे कर्ल हो रही है इस सेंस में, उस सेंस में एरो लगाया तो समझ में आया एंटी क्लॉकवाइज सेंस में।
चलो इस केस में बताओ, मैग्नेटिक फील्ड लाइंस इस डायरेक्शन में है, ये कॉइल और magnetic field lines same plane में है, तो अब अगर मैग्नेटिक फील्ड लाइंस बढ़ेंगी तो इंड्यूस करंट बढ़ेगा या घटेगा? मैग्नेटिक फील्ड लाइंस घटेंगी तो इंड्यूस इंड्यूस करंट की डायरेक्शन बतानी होगी। जब मैग्नेटिक फील्ड लाइंस बढ़ रही होंगी तब इंड्यूस करंट की डायरेक्शन बतानी पड़ेगी, और जब मैग्नेटिक फील्ड लाइंस कांस्टेंट होगी तब भी इंड्यूस करंट की डायरेक्शन बतानी होगी। तो समझो बच्चा पार्टी, अगर कॉइल और फील्ड लाइंस सेम ही प्लेन में है, मतलब यही फील्ड लाइंस है और इसी प्लेन में आपका कॉइल रखा है, तो भाई कोई भी फील्ड लाइंस कॉइल को कट करके तो निकल नहीं रही, इस वजह से मैग्नेटिक फ्लक्स कितना हो गया बच्चा पार्टी, जीरो। हमने पढ़ रखा है जब भी फील्ड लाइंस और कॉइल दोनों सेम प्लेन में होती है उस केस में लिंक्ड फ्लक्स क्या होता है, जीरो। अगर फ्लक्स लिंक ही नहीं है तो मैग्नेटिक फील्ड बढ़ाने घटाने से क्या कोई भी फ्लक्स चेंज होगा? अब जब फ्लक्स लिंक ही जीरो है तो जीरो में क्या चेंज ले आओगे? तो अगर फ्लक्स लिंक जीरो है तो मैग्नेटिक फील्ड बढ़ाओ घटाओ कोई भी चेंज इन फ्लक्स नहीं आ रहा, इस वजह से इंड्यूस करंट इस सारे केसेस में क्या आएंगे, जीरो आएंगे, बिकॉज कोई फ्लक्स ही लिंक नहीं है। क्या ये दोनों question आप सभी लोग को बढ़िया से एक नंबर जहर लेवल कंफर्टेबली क्लियर है, हाँ या ना? और सवाल करें। <clears throat> चलो, ये कोई करंट कैरिंग वायर है जिसमें करंट बढ़ रही है, ये दो लूप है ए और बी, इन दोनों में तुम्हें करंट की सेंस बतानी है कैसी होगी, क्लॉकवाइज या एंटी क्लॉक। <clears throat> देखो कैसे करेंगे। सबसे पहले ये करंट कैरिंग वायर है, तो करंट कैरिंग वायर की वजह से मैग्नेटिक फील्ड की डायरेक्शन कैसे निकालते हैं? पहले ए वाले कॉइल पे मैग्नेटिक फील्ड की डायरेक्शन क्या होगी और बी वाले पे क्या होगी, ये करंट की डायरेक्शन निकाल लेते हैं मैग्नेटिक फील्ड की। कैसे निकालते हैं मैग्नेटिक फील्ड की डायरेक्शन करंट कैरिंग वायर से? आपने मैग्नेटिक इफेक्ट्स ऑफ करंट वाले चैप्टर में पढ़ लिया होगा। करंट की डायरेक्शन में क्या करते हैं दोस्त, अंगूठा रखते हैं। हमेशा क्या करना है बच्चा पार्टी, पूरा चैप्टर मैग्नेटिज्म हो, ईएमआई हो, पूरे इलेक्ट्रोमैग्नेटिज्म में सिर्फ एक ही रूल है अपना, राइट हैंड झापड़ रूल, चाटा मारने वाला रूल। सीधा हाथ, उंगलियां और अंगूठा 90 डिग्री। मैग्नेटिक फील्ड डायरेक्शन की डायरेक्शन निकालने के लिए कैसे निकालते हैं? करंट कैरिंग वायर की डायरेक्शन में अंगूठा, हम किस में कर देंगे, वायर के करंट की डायरेक्शन में। उंगलियां किधर होंगी, पॉइंट की तरफ होंगी, तो पाम क्या दे देता है, direction of magnetic field. Simply direction of magnetic field निकालने के लिए करंट कैरिंग वायर के डायरेक्शन में अंगूठा, उंगलियां पॉइंट, जैसे ए पॉइंट पे हमें मैग्नेटिक फील्ड चाहिए तो उंगलियां ए की तरफ, पाम क्या दे देगा, डायरेक्शन ऑफ मैग्नेटिक फील्ड। तो इस रीजन में जो मैग्नेटिक फील्ड की डायरेक्शन होगी वो इनटू द प्लेन आया।
देखो बच्चा पार्टी, अंगूठा करंट की डायरेक्शन में, उंगलियाँ पॉइंट की तरफ, palm into the plane, palm अंदर की तरफ है तो मैग्नेटिक फील्ड लाइंस अंदर की तरफ। सिमिलरली जहाँ पे ये लूप बी है उसके रीजन में अगर बच्चा पार्टी में मैग्नेटिक फील्ड की डायरेक्शन देखूँ तो अंगूठे की डायरेक्शन, करंट की डायरेक्शन में अंगूठा, उंगलियाँ पॉइंट की तरफ, बी पॉइंट की तरफ अगर तुम्हें मैग्नेटिक फील्ड चाहिए, पाम देखो किधर आ रहा है, बाहर, तो इस रीजन में जो मैग्नेटिक फील्ड लाइंस होंगी <clears throat> बाहर। लूप का नाम मैं चेंज कर दे रहा, ए और बी की जगह पी और क्यू कर दे रहा। <clears throat> ये लूप पी है, ये क्यू है। तो लूप पी और क्यू में अगर इस वायर में करंट बढ़ रही है तो इस पी और क्यू लूप में जो इंड्यूस करंट आएगी उसकी डायरेक्शन बतानी है। ये question ये था। तो अब देखो बच्चा पार्टी, अगर करंट बढ़ा रहे हो, करंट मैग्नेटिक फील्ड की डायरेक्शन तुम्हें पता चल गई। क्या एक इनफाइनाइट करंट कैरिंग वायर की वजह से मैग्नेटिक फील्ड का formula mu naught I upon two pi R होता है? ये मैग्नेटिक इफेक्ट्स ऑफ करंट वाले चैप्टर में पढ़ चुके हैं ऑलरेडी। तो तुम्हें समझ में आ रहा है क्या magnetic field directly proportional to current है? मतलब दोस्त अगर आप करंट बढ़ा रहे हो, मतलब करंट बढ़ाने से ये जो मैग्नेटिक फील्ड प्रोड्यूस कर रहा था वो भी बढ़ेगी। मतलब यहाँ पे जो मैग्नेटिक फील्ड है ये भी बढ़ रही है और यहाँ पे भी जो मैग्नेटिक फील्ड है ये बढ़ रही होंगी मैग्नीट्यूड वाइज। अब देखो मैग्नेटिक फील्ड किधर है, अंदर की तरफ है, और कैसी है, बढ़ रही है। हमें समझ में आ गया करंट बढ़ाएँगे तो मैग्नेटिक फील्ड बढ़ेगी, मतलब मैग्नेटिक फील्ड यहाँ पे क्या हो रही है, बढ़ रही है। तो फ्लक्स चेंज हो रहा है क्या? हाँ, फ्लक्स के चेंज होने की वजह क्या है, अंदर की डायरेक्शन में मैग्नेटिक फील्ड का बढ़ना। तो इंड्यूस्ड ईएमएफ या इंड्यूस्ड करंट क्या चाहेगा कि मैग्नेटिक फील्ड ना बढ़े। कैसे अपोज करेगी इसका? अपोजिट डायरेक्शन में एक मैग्नेटिक फील्ड प्रोड्यूस करके। तो अपना सीधा हाथ ले लो, उंगलियाँ अंगूठे 90 डिग्री पे। हमें क्या मालूम है इसके अपोजिट डायरेक्शन में मैग्नेटिक फील्ड प्रोड्यूस करनी है। तो जिस डायरेक्शन में मैग्नेटिक फील्ड प्रोड्यूस करनी होती है उस डायरेक्शन में सीधे हाथ का अंगूठा, उंगलियाँ आप क्या करोगे बच्चा पार्टी, कर्ल करोगे। उंगलियाँ क्या करोगे, कर्ल करोगे। तो सेंस ऑफ कर्ल देखो कैसा आ रहा है बच्चा पार्टी, एंटी क्लॉकवाइज सेंस में आ रहा है। इस <clears throat> मैग्नेट फिर से मैं बता रहा हूँ कैसे किया। ये करंट कैरिंग वायर था, इसकी वजह से यहाँ पे मैग्नेटिक फील्ड देखी तो क्रॉस में थी, यहाँ पे देखी तो डॉट में थी। अब क्रॉस में मैग्नेटिक फील्ड, करंट बढ़ा रहे हो तो मैग्नेटिक फील्ड बढ़ेगी। तो क्रॉस में अगर मैग्नेटिक फील्ड अंदर की तरफ है और वो बढ़ रही है तो इंड्यूस ईएमएफ या इंड्यूस करंट क्या चाहेगी कि इस मैग्नेटिक फील्ड को बढ़ने ना दिया जाए। ना बढ़ने दिया जाए के लिए क्या करेगी बच्चा, इसके अपोजिट डायरेक्शन के एक मैग्नेटिक फील्ड प्रोड्यूस करना चाहेगी इंड्यूस करंट।
तो जिस डायरेक्शन में induce current magnetic field produce करना चाहती है उस डायरेक्शन में सीधे हाथ का अंगूठा रखते हैं और अपनी उंगलियां जिस सेंस में रोटेट कर रही होती है उस सेंस में करंट आ जाता है उस कॉइल में। तो किस सेंस में रोटेट कर रही थी अपनी उंगलियां? एंटी क्लॉकवाइज। तो यहाँ पे इस लूप पी में जो करंट आएगा वो कैसा आएगा? एंटी क्लॉकवाइज आएगा। अब बात आती है क्यू में। भाई अगेन वही करंट बढ़ रहा है, करंट बढ़ रहा है तो मैग्नेटिक फील्ड बढ़ रही होगी, तो यहाँ पे भी जो मैग्नेटिक फील्ड का मैग्नीट्यूड होगा वो बढ़ ही रहा होगा। अब मैग्नेटिक फील्ड कैसी है? डॉट है, बाहर की तरफ है और बढ़ रही है। तो यहाँ पे ईएमएफ, इंड्यूस ईएमएफ या इंड्यूस करंट क्या चाहेगा कि मैग्नेटिक फील्ड ना बढ़े। यहाँ पे फ्लक्स में चेंज होने की वजह क्या है? मैग्नेटिक फील्ड बाहर की तरफ जो है उसका बढ़ना। तो इंड्यूस ईएमएफ या इंड्यूस करंट क्या चाहेगा कि ये ना बढ़े। तो क्या करेगा, अगर ये मैग्नेटिक फील्ड बाहर की तरफ है तो इंड्यूस करंट एक ऐसी मैग्नेटिक फील्ड प्रोड्यूस करेगा जो इसके अपोजिट डायरेक्शन मतलब अंदर हो। कुछ नहीं करना है, सीधा हाथ लेना है, अंगूठा मैग्नेटिक फील्ड की डायरेक्शन में, मतलब जिस डायरेक्शन में मैग्नेटिक फील्ड चाहिए ताकि ये ना बढ़े, किस डायरेक्शन में चाहिए? अंदर। उंगलियां कैसे घूम रही हैं देखो बच्चा पार्टी, कुछ इस सेंस में घूम रही हैं। उंगलियां देखो किस सेंस में घूम रही हैं, जिस सेंस में उंगलियां घूम रही हैं उस सेंस में एरो लगा दो यहाँ पे। <clears throat> तो लूप क्यू में जो होगा करंट, जो इंड्यूस करंट आएगी वो क्लॉकवाइज सेंस में आएगी, एंड लूप पी में जो करंट आएगी, इंड्यूस करंट आएगी, वो कैसी आएगी? कुछ एंटी क्लॉकवाइज सेंस में इंड्यूस करंट जनरेट होगी। आई होप यहाँ तक सभी बच्चे कंफर्टेबल होंगे, क्लियर होंगे बढ़िया से, ठीक है। तो समझ में आया रूल कैसे करना है, रूल निकालना कैसे है। देखो बच्चा पार्टी, इसके लिए फंडामेंटली मैं तुम्हें बताऊं, मैग्नेटिक इफेक्ट्स ऑफ करंट में करंट कैरिंग वायर की वजह से या करंट कैरिंग कॉइल की वजह से मैग्नेटिक फील्ड की डायरेक्शन निकालने वाला रूल है वो तुम्हें बहुत अच्छे से आना चाहिए। अगर वो मैग्नेटिक इफेक्ट्स ऑफ करंट अच्छे से पढ़ रखा है तो ये बहुत ईजी है। तो मैग्नेटिक इफेक्ट्स ऑफ करंट में स्पेशली डायरेक्शन के सेंसेस को समझने वाले जो कंसेप्ट थे उनको आपको रिवाइज करके आना था। आए हैं तो बहुत बढ़िया है, नहीं तो एक बार रिवाइज करके वापस इस लेक्चर को देखेंगे, आपको बहुत मस्त मजा आए। लेकिन मैंने पूरी कोशिश करी है कि मैंने आपको तुम्हें दोबारा रिवाइज करा दूँ रूल को भी कि करंट की डायरेक्शन कैसे देखते हैं, मैग्नेटिक फील्ड की डायरेक्शन कैसे कर देखते हैं, ये सारी चीज़ मैंने रिवाइज करा दी है, तभी मैं ये करा रहा हूँ। अब आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट question की तरफ। क्लियर है दोस्त? चलो देखो भाई, पूरा चैप्टर तो नहीं, लेकिन हाँ magnetic effect current of current में मैं फिर भी एक बार और रिवाइज करा देता हूँ मैग्नेटिक इफेक्ट्स ऑफ करंट में डायरेक्शन ऑफ करंट निकालने वाली बात, ठीक है, जितने यहाँ पे यूज़ है एक बार और रिवाइज करा देता हूँ। तो ये ईएमआई चैप्टर का पार्ट नहीं बता रहा हूँ मैं, किसका बता रहा हूँ? मैग्नेटिक इफेक्ट्स ऑफ करंट।
एक करंट कैरिंग वायर की वजह से डायरेक्शन ऑफ मैग्नेटिक फील्ड कैसे निकालते हैं, ठीक है। तो देखो दो तरीके के कॉइल वायर दिखेंगे, एक तो स्ट्रेट वायर दिखेगा या कोई कॉइल या लूप दिखेगा। स्ट्रेट वायर के पहले लिए बात कर लेते हैं। <clears throat> स्ट्रेट वायर के लिए डायरेक्शन ऑफ मैग्नेटिक फील्ड कैसे निकालोगे? सिंपल सी बात है, पूरी physics में, पूरी इलेक्ट्रोमैग्नेटिज्म में राइट हैंड थप्पड़ रूल ही लगेगा, कोई दूसरा रूल नहीं। हमेशा अंगूठा उंगलियां 90 डिग्री रखनी है, सीधा हाथ यूज करना है। सीधा हाथ समझते हो जिसमें ये लाल कलर का धागा बांधते हो तुम, ठीक है। तो उंगलियां अंगूठा 90 डिग्री पे, सीधा हाथ ऐसे रखना है। आपको रूल लगाने के लिए, मैग्नेटिक फील्ड की डायरेक्शन निकालने के लिए क्या करोगे बच्चा पार्टी? रूल क्या है? सिंपल सी बात है, राइट हैंड झापड़ रूल। ये किसने दिया है? द ग्रेट अमन सर ने दिया है आपके, राइट हैंड झापड़ रूल। क्या करना है? सीधा हाथ, अंगूठा उंगलियां 90 डिग्री पे रखना है। थंब जो होगा, अंगूठा जिसे कहते हो, किसकी डायरेक्शन में होगा? करंट की डायरेक्शन में होगा। फिंगर्स किधर पॉइंट करेंगे? Point where magnetic field is to be found. और जो ये आपका पाम होगा जिससे झापड़ लगाते हो, पाम, ये क्या दे देगा? डायरेक्शन ऑफ मैग्नेटिक फील्ड की डायरेक्शन बता देगा। ये क्या बता देगा? Direction of magnetic. जैसे कि मान लो बच्चा पार्टी, ये कोई आड़ा तिरछा वायर है, ये ये करंट ऐसे जा रही है, मैंने पूछ दिया इस पॉइंट पी पे मैग्नेटिक फील्ड की डायरेक्शन बताओ और क्यू पे बताओ, कैसे बताओगे? सिंपली ये करंट कैरिंग वायर है, सीधा हाथ लेना है, अंगूठा उंगलियां 90 डिग्री पे, करंट की डायरेक्शन में उंगली अंगूठा रख देना है अपना, ये करंट इधर है, अंगूठा उस डायरेक्शन रख दिया, उंगलियों पॉइंट पी ऊपर है तो उंगलियां अपनी जो है पॉइंट पी की तरफ डायरेक्टेड करो। देखो पाम किधर आ रहा है? बाहर आ रहा है। बाहर की डायरेक्शन को सभ्य समाज में डॉट से रिप्रेजेंट किया है, तो यहाँ पे मैग्नेटिक फील्ड कैसी है? बाहर की तरफ। सिमिलरली अगर मेरे को पॉइंट क्यू पे मैग्नेटिक फील्ड चाहिए थी तो सीधा हाथ लेना है, करंट की डायरेक्शन में अंगूठा, उंगलियां देखो नीचे की तरफ, पाम किधर जा रहा है, अंदर। एक सभ्य समाज में अंदर वाली डायरेक्शन को किससे रिप्रेजेंट करते हैं, क्रॉस से रिप्रेजेंट। तो स्ट्रेट करंट कैरिंग वायर से मैग्नेटिक फील्ड की डायरेक्शन कैसे निकालते हैं, बच्चों का खेल है, सीधा राइट हैंड झापड़ rule by the great Aman sir use कर देना है। सीधा हाथ लेना है, जैसे झापड़ मारेंगे सीधे हाथ का, बिल्कुल उल्टे हाथ की नहीं देनी, ज़्यादा जोर लग जाएगी। अंगूठा उंगलियां 90 डिग्री पे रखना है, थंब क्या देखा होगा, डायरेक्शन ऑफ करंट पे रखना है। फिंगर्स को जिस पॉइंट पे मैग्नेटिक फील्ड चाहिए उस तरफ फिंगर्स को अपने पॉइंट करना है। पाम क्या देगा, डायरेक्शन ऑफ मैग्नेटिक फील्ड। ये तो हो गया किसके लिए, स्ट्रेट वायर। दूसरी मैं बात करता हूँ लूप्स के लिए, क्लोज लूप, वो स्क्वायर लूप हो या सर्कुलर लूप हो, कोई फर्क नहीं पड़ता। अगेन जो रूल लगेगा वो क्या लगेगा बच्चा पार्टी, राइट हैंड झापड़ रूल ही लगेगा, बस थोड़ा सा ट्विस्ट है यहाँ पे। जो फिंगर्स होंगी वो कर्ल करोगे, क्योंकि भाई ये कर्व हो रहा है, ये भी घूम रहा है ये करंट यहाँ पे, तो फिंगर्स को in the sense of current curl करोगे। अब अंगूठा क्या दे देगा, डायरेक्शन ऑफ मैग्नेटिक फील्ड। जब क्लोज लूप हो उस केस में बस तुम्हें ध्यान रख देना है कि थंब क्या दे देगा, direction of magnetic field, B vector की डायरेक्शन दे देगा। Curl finger sense of current, जो आप फिंगर अपने सीधे हाथ की कर्ल कर रहे होंगे वो क्या दे देगा, सेंस ऑफ करंट की करंट कैसे घूम रही है। कंफर्टेबल है, क्लियर है। जैसे इस केस में अगर मैं कह दूं कि करंट कुछ इस डायरेक्शन में है तो जरा मैग्नेटिक फील्ड की डायरेक्शन बताना, या इस केस में मैं कह दूं कि यहाँ पे जो मैग्नेटिक फील्ड है वो क्रॉस में है तो इसमें करंट का सेंस बताना, दोनों ही चीज बता सकते। देखो करंट जिस सेंस में घूम रही है उस सेंस में उंगलियां, सीधे हाथ की उंगलियां कर्ल करो, अपने आप देखो अंगूठा किधर आ रहा है, बाहर आ रहा है, तो तुम अपने आप बता सकते हो कि मैग्नेटिक फील्ड यहाँ पे बाहर की तरफ हो। यहाँ पे अगर तुम्हारे बच्चा पार्टी मैग्नेटिक फील्ड अंदर की तरफ दे रखी है और पूछा कि करंट का सेंस बताओ कैसे करोगे, अंगूठा अंदर की तरफ कर दोगे, अब उंगलियां कर्ल करोगे अपनी, सीधे हाथ, हाथ सीधा ही यूज करना है, उंगली अंगूठा 90 डिग्री पे रखना है, मैग्नेटिक फील्ड अंदर की तरफ, अंगूठा अंदर की तरफ करो, उंगलियां देखो अपने आप कर्ल करने की कोशिश करो, देखो किस सेंस में जा रही है, इस सेंस में जा रही है।
तो क्या क्या क्लॉकवाइज सेंस की करंट आ गई। तो मैग्नेटिक फील्ड से करंट की सेंस या करंट से मैग्नेटिक फील्ड की सेंस, ये मैग्नेटिक इफेक्ट्स ऑफ करंट वाले चैप्टर का रिवीजन कराया मैंने, बता दिया। अब आई होप तुम्हें ये चैप्टर question ज़्यादा और अच्छे से समझ में आया होगा। कुछ और क्वेश्चंस भी प्रैक्टिस करते हैं दोस्त। ये कोई रीज़न है जहाँ पे मैग्नेटिक फील्ड है, मैग्नेटिक फील्ड कैसी है, डॉट है, out of the plane of paper है। ये आपका एक स्क्वायर फ्रेम रखा है यहाँ पे। अगर मैं बोल दूं ये मैग्नेटिक फील्ड फर्स्ट पार्ट में बी बढ़ रही है तो इसमें करंट की सेंस बतानी है, सेकंड केस में बी घट रही है तो करंट की सेंस बतानी है, थर्ड केस में बी कांस्टेंट है तो इस लूप में तुम्हें करंट की सेंस बतानी है कैसी आएगी। तो शुरू करते हैं। तो उस मैग्नेटिक फील्ड कहाँ है, बाहर की तरफ है। question के मुताबिक फर्स्ट पार्ट में क्या कह रहे हैं बच्चा पार्टी, <clears throat> मैग्नेटिक फील्ड क्या है, बढ़ रही है। अगर मैग्नेटिक फील्ड अगर फर्स्ट केस में अगर बच्चा पार्टी बढ़ रही है तो बाहर की तरफ मैग्नेटिक फील्ड लाइंस बढ़ रही है, तो इंड्यूस ईएमएफ या करंट क्या चाहेगी, इसका अपोज करना। अपोज करने के लिए जो खुद मैग्नेटिक फील्ड प्रोड्यूस करेगी वो इसके अपोजिट करेगी, बिकॉज मैग्नेटिक फील्ड बढ़ रही है तो उसे घटाना चाहेगी, घटाने के लिए उसके अपोजिट डायरेक्शन में मैग्नेटिक फील्ड प्रोड्यूस करेगी, मतलब किधर प्रोड्यूस करेगी, अंदर। अब सीधा हाथ ले लेना है, मैंने डायरेक्शन ऑफ करंट बताना है, डायरेक्शन ऑफ करंट बताने के लिए बताया है। हम ये समझ चुके हैं बी बाहर के लिए बढ़ रही है, तो इंड्यूस ईएमएफ या करंट क्या चाहेगी कि इसको घटाया जाए। घटाने के लिए क्या अपोजिट डायरेक्शन की मैग्नेटिक फील्ड प्रोड्यूस करेगी, मतलब अंदर की तरफ अंगूठा प्रोड्यूस करेगी। अंदर अंगूठा करते ही अपनी उंगलियों को कर्ल करो, देखो किस सेंस में करंट आ रही है, क्या कुछ इस सेंस में करंट आ रही है। अगर आप बाहर की तरफ मैग्नेटिक फील्ड लाइंस थी, बाहर की तरफ मैग्नेटिक फील्ड लाइंस थी और बढ़ रही थी, तो इंड्यूस ईएमएफ या करंट क्या चाहेगी कि ये ना बढ़े, बिकॉज इंड्यूस ईएमएफ या करंट आने की वजह क्या है, मैग्नेटिक फील्ड लाइंस का बढ़ना। तो इंड्यूस ईएमएफ या करंट इसका अपोज करने के लिए इसको घटाना चाहेंगी, घटाने के लिए अपोजिट सेंस का मैग्नेटिक फील्ड प्रोड्यूस करना चाहेंगी। तो अंगूठा अंदर की तरफ करो, उंगलियां देखो किस सेंस में कर्ल हो रही हैं। इस केस में जो आंसर आएगा इंड्यूस करंट का वो क्या आएगा, एंटी क्लॉकवाइज। कंफर्टेबल है?
अब मैं ये हटा दे रहा। फर्स्ट केस क्लियर है। सेकंड केस में बी डिक्रीज कर रही है तो करंट का सेंस कैसा जनरेट हो, कैसे इंड्यूस करंट आएगी ये बताना है। तो देखो बच्चा पार्टी, बी घट रही है तो अब मैग्नेटिक फ्लक्स के चेंज होने का वजह क्या है, बी का घटना। तो इंड्यूस ईएमएफ या करंट क्या चाहिए कि बी ना घटे। ना घटाने के लिए क्या चाहिए, जिस सेंस की मैग्नेटिक फील्ड थी उसी डायरेक्शन में एक और एक्स्ट्रा मैग्नेटिक फील्ड प्रोड्यूस करेगी ताकि ये ना घटे। ये घट रही है, डिक्रीज कर रही है तो इसे बढ़ाएगी। बढ़ाएगी कैसे बढ़ाएगी, सेम सेंस की सेम डायरेक्शन में मैग्नेटिक फील्ड प्रोड्यूस करेगी। सेम मतलब बाहर, तो अंगूठा अपना सीधा हाथ का बाहर कर दो, अपने आप उंगलियां देखो किस सेंस में कर्ल हो रही है, क्या एंटी क्लॉकवाइज सेंस में कर्ल हो रही है, जिसको नहीं दिख रहा है एंटी क्लॉकवाइज सेंस में कैसे कर्ल हो रही है, तो देखो अंगूठा बाहर, सेंस ऑफ उंगलियां जिस डायरेक्शन में कर्ल हो रही है उस डायरेक्शन में मैंने यहाँ पे एक एरो लगा दिया। तो क्या यहाँ पे करंट जो होगी सबको दिख रही है, एंटी क्लॉकवाइज, पिछले केस में क्लॉकवाइज थी। हे भगवान माफ कर दो मुझे, पिछले केस में क्लॉकवाइज थी, जब अंदर किया था तो उस सेंस में थी, वो क्लॉकवाइज सेंस था पिछले केस में, इस केस में एंटी क्लॉक। बी अगर कांस्टेंट रहेगी, अगर बी कांस्टेंट रहेगा तो क्या फ्लक्स चेंज होगा, नहीं होगा। फ्लक्स चेंज होगा नहीं होगा तो क्या कोई इंड्यूस ईएमएफ आएगी, नहीं आएगी तो इंड्यूस करंट आएगी, नहीं आएगी तो इंड्यूस करंट इस केस में क्या होगी, जीरो। तो इंड्यूस करंट की डायरेक्शन देखना सीख गए। एक केस और कराते हैं। ये कोई करंट कैरिंग वायर है जिसमें करंट क्या है, कांस्टेंट है। ये एक लूप है जिसको इससे दूर लेके जा रहे हैं, तो तुम्हें बताना है इस लूप में जो इंड्यूस ईएमएफ या इंड्यूस करंट आएगी उसकी डायरेक्शन क्या होगी। ये बात क्लियर है? तो समझना बच्चा पार्टी, सिंपल सी, बहुत सिंपल सा लॉजिक है। यहाँ पे लूप अगर दूर जा रहा है तो फ्लक्स के चेंज होने की वजह क्या है, लूप का दूर जाना। भाई समझो ना, मैग्नेटिक फील्ड का फॉर्मूला करंट कैरिंग वायर की वजह से क्या होता है, mu naught I upon two pi R. आप टेक्निकली कर क्या रहे हो, डिस्टेंस बढ़ा के करंट कैरिंग वायर से जो डिस्टेंस ऑफ पॉइंट है वही तो बढ़ा रहे हो, आर ही तो बढ़ा रहे हो। आर बढ़ाओगे तो मैग्नेटिक फील्ड क्या होगी, कम होगी।
टेक्निकली समझो, इस लूप का इस करंट कैरिंग वायर से दूर जाना, वजह क्या है मैग्नेटिक फ्लक्स में चेंज आने का, इस लूप का दूर जाना। तो इंड्यूस करंट क्या चाहेगा कि ये लूप दूर ना जाए। दूर ना जाए, कब ये दूर नहीं जाएगा? जब ये करंट कैरिंग वायर इसे अट्रैक्ट करे। अट्रैक्ट कैसे करेगा? मैग्नेटिक इफेक्ट्स ऑफ करंट वाले चैप्टर में पढ़ा था, दो parallel current carrying wire attract each other. तो जो इसके पास वाला वायर है, अगर उन दोनों में सेम डायरेक्शन की करंट आ गई तो अट्रैक्शन करेंगे, अट्रैक्ट करेगा इसको। तो जो लूप दूर जा रहा था उसको अट्रैक्ट करके पास लाने लगेगा इंड्यूस करंट। हाँ या ना? हाँ या ना? यहाँ पे इस लूप में मैग्नेटिक फ्लक्स चेंज होने की वजह क्या है? लूप दूर मूव कर रहा है, तो इंड्यूस करंट चाहेगा कि ये दूर ना जाए, और दूर ना जाए इसके लिए वो क्या करेगा बच्चा पार्टी, इस आर्म में जो इसके पास है सेम सेंस की करंट प्रोड्यूस कर देगा, क्योंकि हमने पढ़ रखा है कि सेम डायरेक्शन में जब भी दो वायर करंट करते हैं, फ्लो करते हैं, तो वो अट्रैक्ट करते हैं एक दूसरे को। तो ये करंट कैरिंग वायर इस लूप को अट्रैक्ट करने लगेगा, तो दूर जाने की जगह पास आना जाने लगेगा। इंड्यूस करंट की डायरेक्शन हमें पता चल गई। एक बार एक एरो पता चल गया तो हमें पता चल गया बाकी भी तो ऐसा ही होगा। तो अगर ये लूप दूर जा रहा होगा तो जो इंड्यूस करंट आएगा वो कुछ इस सेंस में आएगा। कैसा सेंस में आएगा? क्लॉकवाइज सेंस में आएगा, सी डब्ल्यू। कैसे पता किया? क्योंकि हमें बहुत बेसिक सी बात पता है इंड्यूस ईएमएफ या करंट के लिए। जिस किसी भी वजह से इंड्यूस ईएमएफ या इंड्यूस करंट जनरेट होंगे उस वजह का अपोजिशन होगा। ये लूप दूर जा रहा है, यहाँ पे इंड्यूस ईएमएफ जनरेट होने की लॉजिक या रीजन क्या है? लूप का दूर जाना। तो इंड्यूस ईएमएफ या करंट चाहेगा कि चाहेगा कि ये दूर ना जा पाए। ना कब ये दूर नहीं जा पाए जा पाएगा? जब ये वायर इसे अट्रैक्ट करने लगे। अट्रैक्ट कब करेगा? हमें पता है दो पैरेलल करंट कैरिंग वायर जिसमें सेम डायरेक्शन में करंट जाती है तभी अट्रैक्ट करते हैं। तो जो उसके नियरेस्ट वाला वायर है उसमें सेम डायरेक्शन की अगर करंट मैंने फ्लो करा दी तो ये दो पैरेलल वायर हो गए और सेम डायरेक्शन की करंट होगी तभी अट्रैक्ट कर पाएंगे। मतलब इंड्यूस करंट हंड्रेड परसेंट वाली बात है कि इस वायर में ऊपर की तरफ होगी। इस वायर में एक बार एरो ड्रॉ कर दिया, अकॉर्डिंगली बाकी सारे वायर्स में ड्रॉ कर लोगे तो समझ में आ जाएगी क्लॉकवाइज सेंस। फिफ्थ question, इस केस में भी करंट कांस्टेंट दे रखी है। ये लूप है जो मूव करके करंट कैरिंग वायर के पास आना चाह रहा है। आपकी आपकी ये मूव करके पास आना चाह रहा है, तो बताओ इंड्यूस ईएमएफ की डायरेक्शन, इंड्यूस ईएमएफ या इंड्यूस करंट की डायरेक्शन क्या होगी? तो अब की बार देखो बच्चा पार्टी, फ्लक्स में चेंज होने की वजह क्या है? लूप का पास आना।
तो इंड्यूस ईएमएफ या करंट क्या चाहेगी कि ये पास ना जाए। कब ये पास इसके पास नहीं जा पाएगा? जब ये वायर इसे रिपेल करेगा। रिपेल कब करेगा? जब इसके बिल्कुल क्लोजेस्ट जो वायर है उसमें अपोजिट, अगर ये ऊपर की तरफ करंट है तो इसमें एग्जैक्टली अपोजिट डायरेक्शन में करंट होगी, तभी रिपेल करेगा। Magnetic effects of current chapter में पढ़ा था। तो दो and two anti parallel wires repel each other, two parallel current carrying wire attract each other. तो चूंकि यहाँ पे लूप दूर जाना चाह रहा था, लूप दूर जा रहा था, इसकी वजह से फ्लक्स में चेंज हो रहा था, तो इंड्यूस ईएमएफ चाहेगा कि ये दूर ना जाए, तो इस वायर से कहा कि भाई इसे अट्रैक्ट कर दो। तो अट्रैक्ट कराने के लिए दोनों में सेम सेंस, जो क्लोजेस्ट वायर था उसमें सेम सेंस की करंट फ्लो करा दी, तो अट्रैक्शन हो गया नेट। यहाँ पे ये वायर, ये लूप इसके पास आ रहा है, तो ये फ्लक्स चेंज होने की वजह क्या है आपकी बार, इस लूप का इसके पास जाना। तो ये चाहेगा, इंड्यूस करंट चाहेगा यार कैसे भी करके ये पास ना जा पाए। पास कब नहीं जा पाएगा? जब ये वायर इसको रिपेल कर दे। कब रिपेल करेगा? जब इसमें जो इंड्यूस करंट की डायरेक्शन, इसमें जो करंट की डायरेक्शन, जो नियरेस्ट वायर है, जो इसके पैरेलल है और नियरेस्ट है, उसमें अपोजिट डायरेक्शन की अगर करंट होगी तो opposite current carrying wire repel करते हैं। ये मैग्नेटिक इफेक्ट्स में देख ही रखा था। अगर इसमें अपोजिट डायरेक्शन में करंट आ गई तभी रिपेल करेगा, और अगर इस एरो में इसमें नीचे की तरफ होगी तो इसमें ऐसे होगी, इसमें ऐसे होगी, इसमें ऐसी होगी। तो ये सेंस कैसी है बच्चा पार्टी? <clears throat> इस केस में भी करंट की वायर, इंड्यूस करंट की डायरेक्शन कैसी आ रही है? एंड क्लॉकवाइज ही आ रही है। इस केस में भी इंड्यूस करंट की डायरेक्शन कैसी आ रही है? क्लॉकवाइज। तो सिंपल सी बात है कि क्लॉकवाइज आएगी या एंटी क्लॉकवाइज, ये डिपेंड करेगा किस बात पे, इंड्यूस ईएमएफ या इंड्यूस करंट की चाहत पे। चाहत क्या है कि जिस किसी भी वजह से ईएमएफ चेंज हो रहा है, सॉरी, जिस किसी भी वजह से फ्लक्स चेंज हो रहा है, उस वजह का अपोजिशन किया जाए। जैसे यहाँ पे लूप का पास फ्लक्स के चेंज होने की वजह से कहते हैं इस लूप का पास जाना, तो ये चाहेगा यार ये कैसे भी करके पास ना जा पाए। कब नहीं जा पाएगा? जब ये वायर इसको रिपेल करने लगे। रिपेल कब करेगा? जब बिल्कुल क्लोजेस्ट वायर में अपोजिट डायरेक्शन में करंट हो। तो इंड्यूस करंट इस तरीके से आएगी कि ये करंट इसके अपोजिट हो, अपोजिट होने से ये रिपेल करेगा, रिपेल करेगा तो क्या होगा? चेंज इन, जो रिपेल करेगा, रिपेल करेगा तो वही जो इंड्यूस करंट की चाहत थी कि क्या थी कि फ्लक्स में चेंज का अपोज करे। तो फ्लक्स में चेंज किस वजह से हो रहा था? लूप के पास जाने की वजह से। इंड्यूस ईएमएफ आया, उससे करंट आई, करंट की वजह से रिपल्शन आया, तो दूर जाना चाहेगा तो उस वजह का अपोजिशन हो गया। तो इस तरीके से इंड्यूस ईएमएफ या इंड्यूस करंट की डायरेक्शन आप देख सकते। अब ये NEET में दो बार पूछा जा चुका है, NEET का पीवाईक्यू है, इसका आंसर बताना जरा। <clears throat> देखो बड़ा इंटरेस्टिंग सवाल है।
ये मैग्नेट है, ये कॉइल है, ये गैल्वेनोमीटर है जिसमें करंट आप देख रहे हो। समझो बच्चा पार्टी, जब इस मैग्नेट को जब इसके पास में लेके जाओगे, question में कह क्या रहा है, short bar magnet passes at a steady speed right through a long solenoid, a galvanometer is connected across the solenoid, which graphs better represent the। ये कह रहे हैं एक मैग्नेट को इस कॉइल के थ्रू पास करा दिया, तो इनमें कौन सा ग्राफ है इन चारों में से जो बेस्ट रिप्रेजेंट कर सकता है करंट को। तो देखो बच्चा पार्टी, मान लो जब मैंने मैग्नेट को इसको पास में लेके जा रहा हूँ तो क्या फ्लक्स इंक्रीज हो रहा होगा? मान लो मैग्नेट पहले दूर थी, जैसे तो मैं सिमुलेशन से भी दिखा सकता हूँ, ये मैग्नेट दूर है। देखना बच्चा पार्टी, जब मैं इसको इसके पास लेके जाऊंगा, समझना, जब मैं इस मैग्नेट को इसके पास लेके जा रहा हूं तो देखना वोल्ट मीटर में जो करंट आ रहा है वो इस डायरेक्शन में आ रहा है। तो जब मैं इसको पास में लेके जा रहा हूं तो देखो वो उसमें करंट इधर आया, लेकिन अब मैं जब इसको बाहर निकालूंगा तुम देखना ये वोल्ट मीटर में जो डिफ्लेक्शन होगा इस साइड होगा। आई बात समझ में? फिर से देखो बच्चा पार्टी, जब मैं इसको इसकी तरफ लेके आऊंगा तो डिफ्लेक्शन इधर होगा, और जब इससे मैं बाहर, जब इससे मैं दूर ले जा रहा हूँ तो डिफ्लेक्शन इस डायरेक्शन में होगा। देखो अब मैं जब बाहर निकाल रहा हूं तो इधर हो रहा है। तो वही बात है बच्चा पार्टी, वही बात है, हो क्या रहा है, जब मैं मैग्नेट को पास लेके जा रहा हूं तो इसके थ्रू जो लिंक्ड फ्लक्स है, नंबर ऑफ फील्ड लाइंस जो इस कॉइल के थ्रू लिंक्ड है वो बढ़ती चली जा रही है, बढ़ती चली जा रही है, तो जो डिफ्लेक्शन है वो बढ़ता चला जाएगा करंट में। एक टाइम ऐसा आएगा जब पूरी की पूरी मैग्नेट अंदर घुस जाएगी, ठीक है। जब ये अंदर पूरी की पूरी मैग्नेट बिल्कुल इन बिटवीन मिडिल में होगी तो, तो पूरा का पूरा लिंक्ड फ्लक्स जो है इस कॉइल के थ्रू लिंक ही है, कोई चेंज ही नहीं हो रहा, बिकॉज पूरी की पूरी मैग्नेट अंदर ही है, जिस ड्यूरेशन में कॉइल के अंदर ही अंदर है। तो जब तक ये कॉइल यहाँ से यहाँ नहीं पहुंच जाती उस पूरे ड्यूरेशन में डिफ्लेक्शन क्या आएगा, जीरो आएगा। क्यों? क्योंकि अब जो मैग्नेट है वो पूरी की पूरी अंदर है, कोई भी फ्लक्स का चेंज नहीं हो रहा, ना नंबर ऑफ फील्ड लाइंस बढ़ पा रही है ना घट पा रही है। अब जब अपोजिट एंड से घटेंगी, जब ये अपोजिट एंड से मैग्नेट, मैग्नेट जब बाहर निकलेगी तो क्या होगा दोस्त, जब ये मैग्नेट बाहर निकलेगी तो नंबर ऑफ फील्ड लाइंस घटना शुरू होंगी। देखो पहले जब ये इसकी तरफ आ रही थी तो नंबर ऑफ फील्ड लाइंस बढ़ रही थी, बढ़ रही थी तो उसका अपोज करने के लिए कुछ इंड्यूस करंट आ रही होगी घटाने के लिए, लॉजिक से समझना। जब ये मैग्नेट पास आ रही है तो मैग्नेटिक फील्ड लाइंस बढ़ रही हैं, तो इंड्यूस ईएमएफ क्या चाहेगा या इंड्यूस करंट क्या चाहेगा, इसका अपोज करना। तो जो करंट आएगी वो कुछ इस सेंस में आएगी ना कि मैग्नेटिक फील्ड लाइंस को कम किया जा सके। लेकिन जब ये मैग्नेट बाहर निकलने लगेगी तो मैग्नेटिक फील्ड लाइंस कम हो रही हैं। अब इंड्यूस ईएमएफ या करंट आएगी वो किस तरीके से आएगी, इस तरीके से आएगी मैग्नेटिक फील्ड लाइंस को बढ़ाया जा सके।
तो दोनों बार जो करंट का सेंस होगा वो कैसा होगा, अपोजिट नेचर का होगा। तो वही जब ये मैग्नेट किसकी तरफ आ रहा था तो अगर पॉजिटिव डिफ्लेक्शन मैं ले लूं, तब जब ये मैग्नेट इससे बाहर निकलेगी उस सिचुएशन में जो करंट आएगी वो अपोजिट डायरेक्शन की आएगी, इसलिए डिफ्लेक्शन भी अपोजिट डायरेक्शन का होगा, इसलिए option number one is the correct. बहुत प्यारा सवाल है, दो से तीन बार NEET में पूछा जाता है। अगेन एक्सप्लेन कर दे रहा, मैग्नेट जब पास में आ रही है तो मैग्नेटिक फ्लक्स बढ़ रहा है, बढ़ रहा है तो इंड्यूस करंट उसका कुछ अपोज करेगी। अपोज करने के लिए लेट से किसी भी एक डायरेक्शन में करंट आई, मान लो मैंने ऊपर की डायरेक्शन मान, अब जब मैग्नेट बीच में उस दौरान कोई भी मैग्नेटिक फ्लक्स का कोई चेंज नहीं तो कोई डिफ्लेक्शन नहीं। जब मैग्नेट बाहर निकलेगी, मैग्नेट के बाहर निकलने की वजह से क्या होगा, अब लिंक्ड फ्लक्स कम हो रहा है तो इंड्यूस करंट क्या चाहेगी कि कम ना हो तो बढ़ाना चाहेगी। तो जो पहले जिस सेंस में करंट प्रोड्यूस किया था घटाने के लिए, अब उसके अपोजिट डायरेक्शन में करंट फ्लो करेगी तभी तो बढ़ा पाएगी। तो घुसते वक्त अगर मैग्नेटिक डिफ्लेक्शन पॉजिटिव है तो निकलते वक्त निगेटिव होगा, घुसते वक्त निगेटिव मान लेते तो निकलते वक्त पॉजिटिव। मतलब एंट्री के समय जो करंट की डायरेक्शन होगी और एग्जिट के डायरेक्ट के समय जो करंट की डायरेक्शन होगी अपोजिट होगी, बस ये बात ध्यान रखना। क्यों? क्योंकि जब मैग्नेट घुस रही है तो फील्ड लाइंस बढ़ रही हैं, तो इंड्यूस करंट उसको घटाना चाह रही है, और जब मैग्नेट बाहर निकल रही है तो फील्ड लाइंस कम हो रही हैं, अब इंड्यूस करंट उसे बढ़ाना चाह रही है, इसलिए दोनों ही केस में इंड्यूस करंट हो या डिफ्लेक्शन हो, दोनों की डायरेक्शन क्या होगी, अपोजिट आएगी। एंटर करते वक्त अलग होगी, एग्जिट करते वक्त अलग होगी। जब मैग्नेट इन बिटवीन मिड में होगी तो कोई फ्लक्स का चेंज नहीं होगा, तो उतने दौरान के लिए, उतने पीरियड के लिए इंड्यूस करंट क्या होगी, जीरो। आई होप यहाँ तक सभी बच्चे कंफर्टेबल होंगे, क्लियर होंगे। That is option number one is the correct choice for the given. Next question, the physical quantity which is conserved on the basis of Lenz law. Lenz law किसके बेसिस पे है, किसके कंजर्वेशन के बेसिस पे काम करता है? On the basis of energy conservation. Lenz law किसके कंजर्वेशन के प्रिंसिपल पे काम करता है? एनर्जी कंजर्वेशन के प्रिंसिपल पे काम करता है। आई होप यहाँ तक सभी बच्चे कंफर्टेबल होंगे, क्लियर होंगे। चलिए बच्चों अब आगे बढ़ते हैं, ये सवाल हो गया। अब Lenz law, Faraday law की थ्योरी तो पढ़ ली, अब इस पे बेस्ड question प्रैक्टिस करते हैं भर भर के। जितना अपन question प्रैक्टिस करेंगे उतना ज़्यादा अपनी अंडरस्टैंडिंग बेटर डेवलप होती है। सबसे पहले बात करते हैं कि भाई question प्रैक्टिस में question में पूछा क्या क्या जाता है। तो बेसिक फंडामेंटली तीन Induced Parameter के बारे में पूछा जाता है, जिसमें नंबर वन पे है Induced EMF, induced EMF. तो इंड्यूस ईएमएफ दो तरीके से निकाल सकते हो, माइनस का d phi by d t, या फिर एवरेज इंड्यूस ईएमएफ की बात करेगा, average induce EMF minus times delta phi, delta phi is change in flux upon time, delta phi upon delta t बोलो या d phi by d t. D phi by d t instantaneous rate of change होता है और डेल्टा एक बड़े इंटरवल पे आपने जब चेंज को तो पहली चीज आपसे क्या पूछी जाती है, इंड्यूस ईएमएफ के बारे में पूछा जाएगा। दूसरा क्या पूछा जा सकता है, इंड्यूस्ड करंट पूछी जा सकती है, इंड्यूस्ड करंट। तो बच्चा पार्टी अपनी भारतीय संस्कृति में या करंट को हमेशा ईएमएफ अपॉन रेजिस्टेंस बताया गया है, हाँ या ना? ईएमएफ फर्स्ट स्टेप से निकाल दोगे, उसे रेजिस्टेंस से डिवाइड कर दोगे, इंड्यूस करंट आ जाएगी, इसमें कोई भी देखने सोचने वाली बात ही नहीं है। तो ये आ जाएगा माइनस का one by R into d phi by d t, या फिर डेल्टा फाई के टर्म में बात करेंगे तो माइनस का one by R into delta phi upon delta t. तो ये तो हो गई कहानी किसकी, इंड्यूस करंट की। ईएमएफ Lenz Law से, फैराडे Lenz Law से आ जाएगा माइनस का d phi by d t. Current क्या होती है, ईएमएफ को रेजिस्टेंस से डिवाइड कर देंगे, करंट आ जाती है। और लास्ट आता है बहुत ही इंपॉर्टेंट NEET का फेवरेट, इंड्यूस्ड चार्ज पूछा जाता है, या फिर ऐसा पूछा जाता है चार्ज फ्लोन। आपको याद होगा थोड़ी देर पहले मैं एक सवाल करा रहा था, मैंने कहा था ये अभी थ्योरी नहीं पढ़ी है, पहले इसके बारे में थ्योरी पढ़ लेते हैं फिर करेंगे। तो चार्ज फ्लोन पूछा जाता है कि भाई अगर कहीं भी फ्लक्स चेंज हो रहा है तो during the process of flux change कितना चार्ज फ्लो किया होगा। तो जो चार्ज फ्लोन की बात करूं मैं डेल्टा क्यू, वो हमेशा किसके बराबर आता है, change in flux del phi upon resistance के बराबर आता है, and it is independent of time. ये क्या है बच्चा party, independent of independent of time for flux कितनी देर में चेंज हो रहा है, कितनी स्पीड से चेंज हो रहा है, इस बात पे कोई डिपेंड नहीं करता। इंडिपेंडेंट ऑफ टाइम होता है, टाइम का कोई पैरामीटर नहीं होता। कहीं पे बहुत देखो, अगर rate of change of flux ज्यादा होगा फ्लक्स का चेंज कम समय में हुआ या d phi by d t rate of change flux ज्यादा है तो ईएमएफ ज्यादा प्रोड्यूस होगी, करंट ज्यादा प्रोड्यूस होगी, लेकिन चार्ज पे कद्दू कोई फर्क नहीं होगा। किस रेट से फ्लक्स चेंज हो रहा है उससे चार्ज फ्लोन को फर्क नहीं पड़ता। चार्ज जो फ्लोन होता है डेल्टा क्यू, उसको किस बात पर डिपेंड करता है? सिर्फ एक बात पर डिपेंड करता है, चेंज इन फ्लक्स पे। चेंज इन फ्लक्स को total resistance of the circuit से डिवाइड कर दोगे तो टोटल चार्ज फ्लोन की वैल्यू आ जाएगी, जिसमें टाइम का कोई पैरामीटर नहीं होता। ये लाइन बहुत इंपॉर्टेंट है कि ये टाइम पे इंडिपेंडेंट होता है, और टाइम के इंडिपेंडेंट वाले इसी प्रॉपर्टी का यूज करके कई बार बहुत मस्त मस्त सवाल आपसे पूछे जाते हैं। तो ये तीनों Induced Parameters जो आपसे एग्जाम से पूछे जा सकते हैं, क्लियर है सभी को? Induce EMF, induce current and charge flown. यहां तक सभी बच्चे कंफर्टेबल है, क्लियर है? जल्दी बताइए, पक्का बताइए, सच्चा बताइए, सर बताइए। अब आगे बढ़ते हैं। <clears throat> पहला, अब यहां पे मैं एक शॉर्ट ट्रिक तुम्हें दे रहा हूं, नोट दे रहा हूं, किस चीज के लिए बच्चा पार्टी चेंज इन फ्लक्स। तुम देखो बच्चा पार्टी, चाहे इंड्यूस ईएमएफ निकालना हो तब भी तुम्हें change in flux delta phi चाहिए ही चाहिए, करंट चाहिए तब भी डेल्टा फाई चाहिए, और चार्ज फ्लो निकालना है तो भी डेल्टा फाई चाहिए कि फ्लक्स, चेंज इन फ्लक्स कितना आ रहा है। तो इन जनरल जो NEET में सवाल आते हैं उसमें दो तरीके से चेंज इन फ्लक्स की बातें की जाती हैं। पहला, फर्स्ट, कोई रीजन है मैग्नेटिक फील्ड का, if loop is removed from a certain field region, किसी रीजन में मैग्नेटिक फील्ड थी, उसमें कोई लूप रखा था, लूप, उस लूप को उस मैग्नेटिक फील्ड वाले रीजन से खींच के हटा दिया गया, उस केस में जो चेंज इन फ्लक्स आता है वो कितना आता है, B into A, magnetic field into area of the loop के बराबर आता है। कितना आता है, B इंटू ए के बराबर। तो पहला केस हो गया कि किसी मैग्नेटिक फील्ड वाले रीजन में कोई लूप रखा था, उसको वहां से खींच के रिमूव कर दिया। सेकंड केस आता है if loop is turn around in the in time, ठीक है, लूप इज टर्न अराउंड, ठीक है, किसी लूप को क्या करेंगे बच्चा पार्टी, किसी मैग्नेटिक फील्ड में पलट देंगे। मान लो ये लूप है, मान लो, ठीक है, ये कोई लूप है जो इस मैग्नेटिक फील्ड है ऊपर की तरफ यहाँ पे रखा हुआ है ये लूप, इसको हटा नहीं रहे हैं, बस इसको पलट के रख दे रहे हैं, खटाक से पलट के रख दे रहे हैं, ठीक है। तो लूप को मैग्नेटिक फील्ड से रिमूव नहीं कर रहे। एक तो हो गया कि भाई यहाँ पे मैग्नेटिक फील्ड है, यहाँ पे लूप रखा है, इसे खींच के बाहर निकाल दिया, तो उस केस में change in flux magnetic field into area of this loop आएगा, magnetic field into area of loop आएगा। और इसमें अगर एन नंबर ऑफ टर्न्स हुए तो नंबर ऑफ टर्न्स से और मल्टीप्लाई कर देते हैं।
N B A. यहाँ पे एन क्या है? नंबर ऑफ टर्न्स। ये जो कॉइल है जिसको आप हटा रहे हो उसमें कितने नंबर ऑफ टर्न्स है, तो ये क्या दे देगा? चेंज इन फ्लक्स की वैल्यू दे देगा। क्लियर है? लेकिन वहीं अगर किसी लूप को, सेकंड केस क्या है, टर्न अराउंड का, कोई लूप ऐसा रखा है इसे पलट दिया, बस उसी सेम फील्ड रीजन में पलट के रख दिया, तो टर्न अराउंड अगर करोगे तो जो फ्लक्स का चेंज आता है वो टू टाइम्स आता है, टू इंटू एन बी ए। ठीक है, तो किसी फील्ड रीजन से किसी लूप को खींच के बाहर निकाल दोगे तो चेंज इन फ्लक्स कितना आएगा? एन बी ए आएगा। सिंपली एन क्या है? नंबर ऑफ टर्न्स है। और उसी फील्ड रीजन में किसी लूप को तुम पलट के रख दोगे, जस्ट जस्ट पलट के रख दोगे तो जो चेंज इन फ्लक्स आएगा वो डबल आएगा, टू टाइम्स एन बी ए का आएगा। आई होप यहाँ तक कंफर्टेबल होंगे, क्लियर होंगे। अब रेडी हो, मैंने सारी चीज़ें बता दी कि क्या क्या Induced Parameters पूछे जाते हैं, इंड्यूस ईएमएफ, करंट और चार्ज फ्लो के बारे में पूछा जाता है। तीनों में आप देखोगे चेंज इन फ्लक्स की डेल्टा फाई की बातें हो रही हैं, जो बहुत कॉमन फेस, मैं ऐसा नहीं कह रहा चेंज इन फ्लक्स सिर्फ दो केसेस में पूछा जाएगा, जो बहुत कॉमन केसेस हैं जिसमें पहला केस है कि किसी मैग्नेटिक फील्ड के रीजन से किसी लूप को खींच के हटा दे रहे हो, रिमूव कर दे रहे हो, उस केस में चेंज इन फ्लक्स एनबीए का आता है। और दूसरा केस आता है जिसमें सेम मैग्नेटिक फील्ड में बस लूप को पलट के रख देते हैं, तो पलट के रखने के केस में क्या होगा, change in flux two times NBA का आएगा। कंफर्टेबल हो, रेडी हो, सवाल देखे जाए। चलो पहला सवाल, A magnet is brought near to coil in two ways. First, rapidly. Second, slowly. The induced charge will be. Charges के बारे में पूछा गया है। तो क्या मैंने बताया है कि भाई जो चार्ज फ्लो होता है या इंड्यूस्ड चार्जेस जो आते हैं वो rate of change of flux पे डिपेंड नहीं करते। इंड्यूस्ड चार्जेस जो आते हैं डेल्टा क्यू, उसकी वैल्यू क्या होती है, डेल्टा फाई अपॉन आर. इसमें कोई भी टाइम का पैरामीटर नहीं होता, तो तुम चाहे रैपिडली बहुत स्पीड में ले आओ या आराम से लाओ, दोनों ही केस में जो चार्ज फ्लोन होगा वो टाइम के इंडिपेंडेंट है, तो चार्ज फ्लोन क्या होगा, सेम होगा, equal in both the cases answer आएगा। क्यों? क्योंकि जो Induced Parameters में इंड्यूस चार्ज वाला जो पैरामीटर होता है वो इंडिपेंडेंट ऑफ टाइम होता है। तो किसी भी फ्लक्स का चेंज तुमने बहुत तेजी में किया या आराम से किया, दोनों ही केस में कोई फर्क नहीं पड़ता चार्ज फ्लोन को। चार्ज फ्लोन या इंड्यूस चार्ज की बात करें तो वो डेल फाई बाय आर ही रहेगा, क्योंकि क्योंकि चेंज इन फ्लक्स सेम ही आ रहा है, resistance of the coil same ही है, तो जो चार्ज फ्लोन होगा वो भी सेम ही रहेगा, उसमें कोई फर्क कोई अंतर नहीं पड़ेगा। आई होप यहाँ तक सभी बच्चे कंफर्टेबल होंगे, क्लियर होंगे। जल्दी बताइए, पक्का बताइए, सच्चा बताइए, सर बताइए।
अगला सवाल करिए। कोई लूप है जिसका एरिया तुम्हें दे रखा है 4 metre square, placed in a magnetic field, magnetic field की वैल्यू दे रखी है 2 tesla. If the resistance of the loop is 5 ohm, find then find if it is turned around in 2 second. If it is turned around in 2 second. किसी फील्ड रीजन में क्या कर रहे हो, किसी लूप को पलट के रख दे रहे हो, पलटने में समय कितना लग रहा है, 2 सेकंड लग रहा है। तो तीन पैरामीटर पूछे हैं, ईएमएफ इंड्यूस, इंड्यूस ईएमएफ के बारे में पूछ रहे हैं, करंट कितना फ्लो होगा और चार्ज कितना फ्लो होगा। तो बच्चा पार्टी शुरू करते हैं फर्स्ट पार्ट से। या इंड्यूस ईएमएफ की अगर मैं बात करूं तो माइनस का delta phi upon delta T लिख देंगे। अगर लूप को पलट के रख रहे हो तो चेंज इन फ्लक्स की वैल्यू माइनस तो चलो डायरेक्शन ऑफ ईएमएफ बताएगा, delta phi change in flux की वैल्यू टू इंटू बी, एक ही लूप है तो two into B into A लिख दोगे upon delta T minus two. B कितना है बच्चा पार्टी, 2, एरिया कितना है 4, और कितने टाइम में ये चेंजेस हुए, 2 सेकंड में, तो आंसर आ जाएगा माइनस का 8 वोल्ट्स। तो बेसिकली फर्स्ट पार्ट का अगर मैं मैग्नीट्यूड ऑफ ईएमएफ की बात करूं तो 8 वोल्ट्स आएगा। कंफर्टेबल है। सेकेंड पार्ट में क्या पूछा है, करंट। या इंड्यूस करंट की बात करें तो वो सिंपली ईएमएफ अपॉन रेजिस्टेंस होता है। रेजिस्टेंस कितनी है, 5 ओम, तो आठ बटा पांच that is equal to one point six ampere आ जाएगा। थर्ड पार्ट ऑफ question देखते हैं, चार्ज फ्लोन पूछा है, तो चार्ज फ्लोन डेल्टा क्यू की वैल्यू क्या delta change in flux upon resistance होगा, del phi by R. Change in flux कितना आएगा अगर बच्चा पार्टी किसी लूप को टर्न अराउंड कर रहे हो, पलट के रख दे रहे हो, तो उसके इसमें चेंज इन फ्लक्स क्या two into B into A आता है, अपॉन रेजिस्टेंस आर कर देंगे। 2, बी कितना है 2 है, एरिया कितना है 4 है और रेजिस्टेंस कितनी है 5 है, तो <clears throat> ये आ जाएगा सोलह बटा पाँच कूलॉम, सिक्सटीन बाय फाइव कूलॉम्स इतना चार्ज फ्लो हुआ होगा इस सर्किट में इस पूरे प्रोसेस के दौरान। आई होप यहाँ तक सभी बच्चे कंफर्टेबल होंगे, क्लियर होंगे, मस्त होंगे और वो काफ़ी बेटर सिचुएशन में होंगे और न्यूमेरिकल सॉल्व करके ज़्यादा कंफर्टेबल फील करें। अगला सवाल करते हैं बच्चा पार्टी। <clears throat> ये question दे रखा है कि स्क्वायर लूप दे रखा है जिसका एरिया तुम्हें दे रखा है फोर मीटर स्क्वायर, उस रीजन में मैग्नेटिक फील्ड दे रखी है और रेजिस्टेंस दे रखी है। इंड्यूस ईएमएफ बताना है t is equal to two second पे, इंड्यूस करंट बताना है t is equal to one second. तो बच्चा पार्टी कितने प्रतिशत भारतीय ऐसे हैं जो फ्लक्स की value magnetic field into area मानते हैं, जिस बात में बिलीफ रखते हैं कि फ्लक्स की value magnetic field into area होता है। बी की वैल्यू दे रखी है, एरिया की वैल्यू दे रखी है, तो फ्लक्स पहले निकाल दो। मैग्नेटिक फील्ड कितना है, two T square minus three T plus eight. इसे एरिया ऑफ द लूप से मल्टीप्लाई कर दे, दैट इज फोर। तो जो फ्लक्स आ जाएगा फोर टू जा eight T square minus four three जा ट्वेल्व टी प्लस आठ चौके बत्तीस, ये आपका फ्लक्स आ जाएगा। अब इंड्यूस ईएमएफ की अगर बच्चा पार्टी में बात करूं तो क्या भारतीय संस्कृति में D phi by D T बताया गया है, माइनस का वो भी। <clears throat> डिफ्रेंशिएट करो, एट टी स्क्वायर का डिफ्रेंशिएशन क्या टू टी होता है, माइनस ट्वेल्व टी का डिफ्रेंशिएशन वन प्लस बत्तीस का डिफ्रेंशिएशन एक कांस्टेंट है तो जीरो हो जाएगा। तो इंड्यूस ईएमएफ की वैल्यू आ गई माइनस, अंदर मल्टीप्लाई कर दो sixteen T, minus minus plus हो जाएगा प्लस ट्वेल्व। अब आपसे question में कितने सेकंड पे पूछा है, t is equal to two second पे आपसे ईएमएफ की वैल्यू पूछी गई है। तो EMF at t is equal to two की मैं बात करूं तो इस फंक्शन में t की जगह टू पुट कर दीजिए, sixteen into two plus twelve, तो ये हो जाएगा माइनस का बत्तीस प्लस का बारह, तो ईएमएफ की वैल्यू आ जाएगी माइनस ट्वेंटी वोल्ट्स। अब आता है induce current at t is equal to one second, कैसे निकालेंगे? तो इंड्यूस ईएमएफ का तो फॉर्मूला आ गया माइनस का सिक्सटीन टी प्लस ट्वेल्व, तो जो करंट होगी इंड्यूस करंट, यहाँ पे मैं सेकंड पार्ट कर देता हूँ येलो कलर के पेन से। इंड्यूस करंट जो होगी t is equal to ten second पे, क्या वो induce EMF at t t is equal to one second पे, तो वो induce EMF at t is equal to one second upon resistance के बराबर होगी। तो इस फंक्शन में t की जगह वन पुट कर दीजिए। रेजिस्टेंस ऑफ लूप कितना दे रखा है, दो ओम दे रखा है, तो current at t is equal to one कितनी हो जाएगी, माइनस सोलह प्लस बारह कितना हो जाएगा, माइनस का चार बटा दो, that is minus two ampere हो जाएगी। क्लियर है? तो t is equal to one पे करंट कितनी आएगी, दो एम्पियर आएगी। और t is equal to two second पे ईएमएफ कितना आ रहा होगा, माइनस का ट्वेंटी वोल्ट। आई होप यहाँ तक सभी बच्चे कंफर्टेबल होंगे, क्लियर होंगे। सिंपल सुशील से सवाल आते हैं इंड्यूस ईएमएफ करंट पे लेके, जो मैंने आपको करा दिए। और question प्रैक्टिस करते हैं। In a coil of area, coil का एरिया दे रखा है सेंटीमीटर स्क्वायर में, ध्यान देना। नंबर ऑफ टर्न्स दे रखे, ये एन दे रखा है, ये ए दे रखा है। With magnetic field directed perpendicular to the plane and is changing at the rate of 10 to the power 8 Gauss per second. Gauss क्या है? CGS unit of magnetic field होती है। तो बेसिकली आपको dB by dt दे रखा है question में। Magnetic field changing at the rate, मतलब rate of change of magnetic field dB by dt दे रखा है, और कितना दे रखा है, 10 to the power 8 gauss per second. तो सबसे पहला टास्क क्या होता है अपने पास कि कोई भी चीज़ अगर एसआई यूनिट्स में ना हो तो पहले हम उसे एसआई यूनिट में बदले। जिनको नहीं पता, मैग्नेटिज्म में ध्यान नहीं है, फिर भी मैं बता देता हूँ, one gauss ten to the power minus four tesla के बराबर होता है। वन गॉस किसके बराबर होता है, ten to the power minus four tesla के बराबर होता है। तो dB by dt की वैल्यू अगर मैं टेस्ला में निकालना चाहूँ तो ten to the power eight को ten to the power minus four से मल्टीप्लाई कर देंगे तो ten to the power four tesla per second आ जाएगा dB by dt। Comfortable है। द रेजिस्टेंस ऑफ कॉइल दे रखा है, करंट इन द कॉइल पूछा गया है। तो करंट अगर जो पूछी गई है तो करंट की वैल्यू भारतीय संस्कृति में क्या ईएमएफ अपॉन रेजिस्टेंस बताई गई है, तो इसके लिए हमें ईएमएफ निकालना पड़ेगा। ईएमएफ क्या बच्चा पार्टी, माइनस का d phi by D T लिखते हैं। फ्लक्स को बी इंटू एरिया लिखते हैं, magnetic field into area. Area अगर कांस्टेंट है तो d phi by D T को माइनस का area into d B by D T लिख सकते हैं। फ्लक्स अगर magnetic field into area, area constant है, मैग्नेटिक फील्ड चेंज हो रही है तो एरिया कांस्टेंट ले लिया तो d phi by D T minus का area into d B by D T के बराबर हो जाएगा।
एरिया कितना है? 10 सेंटीमीटर स्क्वायर। सेंटीमीटर स्क्वायर को मीटर स्क्वायर में बदलने के लिए क्या 10 टू दी पावर माइनस फोर से मल्टीप्लाई किया जाएगा? भाई एक मीटर में कितने सेंटीमीटर होते हैं? 1 centimetre is equal to 10 to the power minus two metre. Centimetre का स्क्वायर है तो 10 टू दी पावर माइनस टू का स्क्वायर करोगे तो 10 टू दी पावर माइनस फोर होता है। और D B by D T की वैल्यू क्या है? प्लस का 10 टू दी पावर फोर है। तो यहाँ से पर्टिकुलरली ईएमएफ की वैल्यू आ गई माइनस टेन वोल्ट्स। ईएमएफ कितना आ गया? माइनस टेन वोल्ट्स। ये बात अगर आप सभी लोग को कंफर्टेबल हो चुके हैं और क्लियर हो चुके हैं, एक बार ईएमएफ आ गया तो करंट क्या बच्चा पार्टी ईएमएफ अपॉन रेजिस्टेंस होता है। ईएमएफ कितना है? माइनस का 10। रेजिस्टेंस ऑफ द लूप कितना है बच्चा पार्टी? हम्म, हम्म। अच्छा 10 टर्न्स भी थे तो यहाँ पे 10 और मल्टीप्लाई होगा, एन बी ए में एन आएगा, यहाँ पे तो एक 10 और आएगा तो ये कितना हो जाएगा? Area 10 to the power 10 centimetre था तो 10 into 10 to the power minus four. Number of turns कितने हैं बच्चा पार्टी? एन की वैल्यू भी 10 है और D B by D T ten की, 10 की पावर प्लस का 4 है, तो ये आंसर आ जाएगा माइनस का 100 वोल्ट्स। एन छूट गया था एक, तो ईएमएफ आ गया माइनस का 100 वोल्ट। माइनस तो सिर्फ डायरेक्शन बता रहा है, तो ये ज़ीरो यहाँ पे भी टिका दो दोस्त। रेजिस्टेंस ऑफ कॉइल कितना है? 20 ओम दे रखा है, तो करंट कितना आ जाएगा? माइनस का 5 एम्पियर। माइनस मैग्नीट्यूड है, sorry minus direction sense of current बताएगा। अमाउंट मैग्नीट्यूड ऑफ करंट कितना है? 5 एम्पियर। कौन सा ऑप्शन सही होगा? Option number 2 is the correct choice for the given question. I hope यहाँ तक सभी बच्चे कंफर्टेबल होंगे एंड क्लियर होंगे। सिंपल सवाल होते हैं। अगला सवाल करो। मैग्नेटिक फ्लक्स ऑफ 500 माइक्रोवेबर, तो फ्लक्स की वैल्यू दे रखी है 500 वेबर, माइक्रो है तो 10 to the power minus six weber. Passing through a 200 turns of coil, number of turns कितना दे रखा है?
Is reverse in, field की डायरेक्शन को बदल देते हैं, फील्ड की डायरेक्शन को बदल दो या लूप को ही पलट दो, एक ही बात है, ठीक है। टाइम दे एवरेज ईएमएफ इंड्यूस, तो जब किसी भी चीज को फील्ड को पलट दो या लूप को पलट के रख दो, एक ही बात है। उस केस में जो चेंज इन फ्लक्स आता है, क्या वो टू टाइम्स एन बी ए आता है? मतलब जो टोटल चेंज इन फ्लक्स आएगा वो two times N into B into area को ही क्या फ्लक्स कह रहे थे। तो ये जो फ्लक्स दे रखा है किसी भी एरिया से, वो 500 हंड्रेड इंटू एक लूप का एयर फ्लक्स दे रखा है। तो जो चेंज इन फ्लक्स आएगा टोटल रिवर्स करने की वजह से टू, नंबर ऑफ टर्न्स कितने हैं 200, और जो टोटल फ्लक्स था वो कितना था 500 hundred into ten to the power minus six था। तो <clears throat> net change in flux two two जा फोर, फोर फाइव जा ट्वेंटी, और दो एक तीन एक चार zero into ten to the power minus six. तो यहाँ से टोटल चेंज इन फ्लक्स जो आ जाएगा <clears throat> वो कितना आ जाएगा, जीरो पॉइंट टू आ जाएगा। चेंज इन फ्लक्स आ गया। ईएमएफ क्या होता है बच्चा पार्टी, अगर मैग्नीट्यूड ऑफ ईएमएफ की बात करें तो delta phi upon delta T होता है, change in flux upon time. Change in flux की अगर मैं बात करूं तो सॉल्व करके 0.2 आया है। कितने टाइम में होगा ये चेंज, 20 into ten to the power minus three. इसको ऊपर भेज दो ten to the power minus three को, तो ये ऊपर कितना आ जाएगा, दो सौ बटा बीस आ जाएगा, आंसर आ जाएगा टेन। तो ईएमएफ कितना इंड्यूस होगा, टेन वोल्ट्स का ईएमएफ इंड्यूस होगा। आई होप ये बात क्लियर होगी। टोटल फ्लक्स एक लूप के थ्रू जो फ्लक्स होगा वो question में दे रखा था 500 माइक्रो वेबर, माइक्रो मतलब ten to the power minus six. और ऐसे कितने टर्न्स थे, 200 टर्न थे। और इस उस रीजन की मैग्नेटिक फील्ड तुमने पलट दी, मतलब एक तरीके से लूप पलट दो या मैग्नेटिक फील्ड पलट दो, एक ही बात है। तो उस केस में जो net total change in flux आता है टू टाइम्स एन बी ए आता है। बी इंटू ए की वैल्यू हमें 500 hundred into ten to the power minus six दे रखी थी, तो two into N into five, B into A को फाइव लिख दिया, तो टू इंटू एन फाइव की वैल्यू दे रखी थी, सॉल्व कर लिया, यहाँ से flux, total flux, total change in flux आ गया। टोटल चेंज इन फ्लक्स को time in change delta T से डिवाइड कर दोगे तो नेट इंड्यूस ईएमएफ का मैग्नीट्यूड आ जाएगा। क्लियर है दोस्त?
एक सवाल और करो। Magnetic field in a certain region is given by, किसी रीजन में मैग्नेटिक फील्ड दे रखी है जिसका एक आई कंपोनेंट है और एक के में कंपोनेंट है जेड एक्सिस के। The magnetic flux passes through a loop of area, इतना एरिया दे रखा है, placed in X Y plane. ये बहुत ही खूबसूरत सवाल है दोस्त, समझना बच्चा पार्टी। मान लो कोई एरिया है, ये स्क्वायर है, ये किसी एक्स वाई प्लेन में पड़ा हुआ है। स्क्वायर की जगह मान लो ये जाली है जो एक्स वाई प्लेन में पड़ी हुई है, ये लूप है। तो कोई भी मैग्नेटिक फील्ड जो अलोंग एक्स एक्सिस होगी, क्या वो इसको कट कर पाएगी? इस लूप को नहीं कर पाएगी। क्यों? क्योंकि in the plane of loop आ जाएगी। या कोई लूप जो magnetic field along Y axis ऊपर की तरफ जो फील्ड होगी, क्या वो इसको कट कर पाएगी? नहीं कर पाएगी। तो उसके थ्रू भी फ्लक्स लिंक क्या होगा? जीरो। लेकिन कोई मैग्नेटिक फील्ड जो perpendicular to the Z Y axis हो, क्या वो इसको छेदते हुए बाहर आएगी? मैं छेद नहीं सकता क्योंकि मम्मी मारेगी, अदरवाइज तुम देखो, अगर जो जेड एक्सिस के अलोंग की मैग्नेटिक फील्ड होगी, क्या वो इस जाली को तोड़ता हुआ छेदता हुआ क्या बाहर निकल के आएगी मैग्नेटिक फील्ड? हाँ या ना? हाँ या ना? बात आ रही समझ में? जो इसके प्लेन में होगी अलोंग वाई एक्सिस, वो इसके पैरेलल होगी, इसको कट नहीं करेगी। जो along X axis magnetic field lines होंगी वो भी कट नहीं करेगी, लेकिन जो अलोंग जेड एक्सिस होगी वो इसको छेदते हुए, इसको क्रॉस करते हुए बाहर निकल के आएंगी फील्ड लाइंस। और हमें पता है फ्लक्स किसकी वजह से होता है, जो फील्ड लाइंस कट करके बाहर आए। तो इस एरिया को, इस लूप को कट करके बाहर कौन सी मैग्नेटिक फील्ड आ पाएगी? सिर्फ और सिर्फ क्या बच्चा पार्टी, अलोंग जेड एक्सिस वाली फील्ड लाइंस आ पाएंगी, मतलब के कैप वाली, क्योंकि प्लेन किस में है, ये एरिया किस में, एक्स वाई प्लेन में रखा है। तो इससे जो एसोसिएटेड फ्लक्स होगा दोस्त, क्या वो magnetic field along Z axis into area के बराबर होगा? मैग्नेटिक फील्ड जेड एक्सिस के अलोंग कितनी है बच्चा पार्टी? 15 into ten to the power minus four है। <clears throat> तो मैग्नेटिक फ्लक्स माइनस का 15 के कैप था, तो माइनस फिफ्टीन, और आगे क्या मल्टीप्लाई है, ten to the power minus four. तो मैग्नेटिक फील्ड की वैल्यू माइनस का 15 into ten to power minus four है। एरिया ऑफ लूप कितना है, 5 सेंटीमीटर स्क्वायर है, तो 5 सेंटीमीटर स्क्वायर की अगर मैं बात करूं तो क्या ten to the power minus four से मल्टीप्लाई कर दूंगा मीटर स्क्वायर में बदलने के लिए। तो <clears throat> नेट चेंज इन फ्लक्स कितना आ जाएगा, माइनस फिफ्टीन फाइव से seventy five into ten to the power minus eight weber. ठीक है, इसे माइनस का seven fifty into ten to the power minus seven weber लिख दो। ठीक है, अब जो ten to the power minus seven है उसे आपने किस में टर्म में लिख दिया है। क्लियर है दोस्तों? तो इसे सात सौ पचास into ten to power minus seven नहीं आएगा, ये ten to the power minus nine आएगा। ठीक है, तो ten to the power minus nine को नैनो वेबर लिख सकते हो, तो वही एन नैनो वेबर लिखा है, तो माइनस सेवन फिफ्टी नैनो वेबर लिखा है। ठीक है, ten to the power minus nine को क्या लिखते हैं, रिप्रेजेंट करते हैं अल्फ़ाबेट एन से, बोलते क्या है, नैनो। ठीक है, <clears throat> तो सिंपल सवाल था, समझ में आया। ये बात समझ में आई कि सिर्फ जेड एक्सिस के अलोंग की मैग्नेटिक फील्ड कट करेगी, इसका कोई काम नहीं रह जाएगा। क्यों? क्योंकि ये वाली field lines in the plane of loop आ रही है, तो जो भी लूप के पैरेलल आती है मैग्नेटिक फील्ड लाइंस उसका फ्लक्स में कोई काउंट नहीं आता, सिर्फ वही फील्ड लाइंस लेते हैं जो परपेंडिकुलर टू द प्लेन होती है। क्लियर है? नेक्स्ट question की बात करते हैं। A coil having an area A naught is placed in a magnetic field which changes from B naught to 4B naught in a time interval. तो अगर मेरे को चेंज इन फ्लक्स निकालना है तो final flux minus initial flux लिख दूंगा। एरिया ए नॉट था, final magnetic field four B naught है, तो फाइनल फ्लक्स जो होगा वो four B naught into A होगा। Initial magnetic field B naught थी तो बी नॉट इंटू एरिया कितना था, ए नॉट ही था, तो क्या ये चेंज इन फ्लक्स आ जाएगा? तो चेंज इन फ्लक्स की वैल्यू आ गई three B naught into A आ गई। कंफर्टेबल है। एक बार चेंज इन फ्लक्स की वैल्यू आ गई, टाइम इंटरवल दे रखा है, इंड्यूस ईएमएफ पूछा है, क्या इंड्यूस ईएमएफ माइनस का del phi upon del T लिखते हैं, वैल्यूज पुट कर दे। <clears throat> डेल फाई की वैल्यू कितनी है, three B naught A naught upon delta T कितना है, टी। तो इतने वोल्ट्स का ईएमएफ जनरेट होगा, माइनस सिर्फ सेंस ऑफ ईएमएफ बता रहा है, magnitude wise three B naught A naught upon T, तो three times B naught A naught upon T, that is option number one is the correct choice for the given.
कंफर्टेबल है, कर लेंगे इस तरीके के सवाल मोहब्बत के साथ, खुशी खुशी। और सवाल करते हैं, सवालों पे सवाल करते हैं। Magnetic flux link with a coil in an is given by equation. तो जो फ्लक्स फाई जो है लिंक्ड, उसकी इक्वेशन दे रखी है। क्या दे रखा है? Eight T square plus three T plus five. Induce EMF in a coil at T is equal to four second दे रखा, पूछा है। तो ये तो बहुत सिंपल सवाल हो गया। इंड्यूस ईएमएफ क्या होता है? माइनस का D phi by D T होता है। डिफ्रेंशिएट कर दो D phi by D T, मतलब इसका डिफ्रेंशिएशन एट कांस्टेंट है, टी स्क्वायर का डिफ्रेंशिएशन भारतीय संस्कृति के अनुसार two T plus three T, three तो कांस्टेंट है, टी का डिफ्रेंशिएशन वन और फाइव का डिफ्रेंशिएशन जीरो। तो इंड्यूस ईएमएफ की वैल्यू आ जाएगी माइनस टाइम्स एट टू जा सिक्सटीन टी प्लस थ्री। कितने सेकंड पे बोला है? T is equal to four second पे इंड्यूस ईएमएफ पूछा गया है। टी की वैल्यू फोर पुट कर दीजिए, माइनस का सिक्सटी सेवन, इंड्यूस ईएमएफ की वैल्यू कितनी आ गई? माइनस का सिक्सटी सेवन वोल्ट्स आ गई, या माइनस का सिक्सटी सेवन यूनिट्स कह दीजिए। मैग्नीट्यूड की बात करेंगे तो सिक्सटी सेवन आएगा। Option number three is the correct choice for the given question है। आई होप यहाँ तक क्लियर है सभी लोग। बड़ा अच्छा सवाल है, Lenz Law की डायरेक्शन को सोच। A bar magnet is released from the vertical axis of the conducting coil. The acceleration of bar magnet is. ये कोई कॉइल है, यहाँ से मैग्नेट को गिरा रहे हो, तो पूछ रहा है इसका एक्सेलरेशन क्या होगा। देखो दोस्त, जैसे ही बार मैग्नेट नीचे गिरना शुरू होगी तो जैसे जैसे ये इसके पास आएगी क्या फ्लक्स चेंज होगा? फ्लक्स चेंज होगा तो इंड्यूस ईएमएफ जनरेट होगा, और वो इंड्यूस ईएमएफ क्या चाहेगा कि फ्लक्स के चेंज होने का अपोज करेगा। वो इंड्यूस ईएमएफ चाहेगा कि किसी भी प्रकार का कोई भी फ्लक्स चेंज ना हो। ठीक है, तो अब वो कैसे करेगा? जैसे हो पाए वैसे करेगा। तो सबसे पहले Lenz Law में हमने क्या सीखा था, जिस किसी भी वजह से, जिस किसी भी वजह से फ्लक्स में चेंज होगा उस वजह का अपोजिशन होगा। यहाँ पे वजह क्या है बच्चा पार्टी, इस मैग्नेट का नीचे गिरना। तो इंड्यूस ईएमएफ क्या चाहेगा कि ये नीचे ना गिरे, तो इस वजह से ये कॉइल क्या करेगी, अपना यहाँ पे करंट इस तरीके से फ्लो कराएगी ताकि इसके यहाँ पे नॉर्थ और यहाँ पे साउथ जनरेट हो, ताकि ये कॉइल क्या करे, इस मैग्नेट को रिपेल करे। तो कॉइल जो मैग्नेट पे फोर्स लगाएगी वो कुछ इस तरीके लगाएगी, फोर्स ड्यू टू कॉइल। और बाकी धरती माता तो है ही है, तो वो तो एमजी लगा ही रही होंगी। तो नेट एक्सेलरेशन देखो, धरती माता तो एमजी से नीचे खींचने की कोशिश कर ही रही है, लेकिन यहाँ पे जब ये नीचे आ रहा है तो इसके नीचे आने के वजह से कॉइल से लिंक्ड फ्लक्स चेंज हो रहा है। इंड्यूस ईएमएफ की चाहत क्या है या Lenz Law ने क्या कहा, इंड्यूस ईएमएफ हमेशा इस तरीके से आएगा ताकि जिस किसी भी वजह से फ्लक्स में चेंज हो रहा है उस वजह का अपोजिशन कर सके। तो यहाँ पे फ्लक्स के चेंज होने की वजह क्या है, मैग्नेट का नीचे गिरना। तो ये कॉइल कहेगा कि नहीं नीचे ना गिरो, तो कॉइल क्या करेगा, इसको रिपेल करेगा इस मैग्नेट को ऊपर की तरफ। तो अगर ये कॉइल मैग्नेट नीचे गिरना चाह रहा है तो इसे क्या करेगा बच्चा पार्टी, इसको ऊपर की तरफ रिपेल करेगा। अगर ऊपर अपोजिट टू ग्रेविटी अगर ये इसको फोर्स लगा रहा है तो नेट एक्सेलरेशन जो मिलेगा वो क्या मिलेगा बच्चा पार्टी, लेस देन। तो ये मैग्नेट किसी ए एक्सेलरेशन से गिरेगी जो जी से थोड़ी सी कम होगी। क्यों? क्योंकि ग्रेविटी का एमजी फोर्स तो लग ही रहा है, लेकिन कॉइल में जो इंड्यूस ईएमएफ आया उसकी वजह से जो इंड्यूस करंट आई उसकी वजह से जो पोलैरिटी डेवलप हुई वो कुछ इस तरीके से हुई कि वो मैग्नेट पे रिपल्सिव फोर्स लगा रही हैं। क्यों? क्योंकि फ्लक्स चेंज होने की वजह क्या है, मैग्नेट का पास आना। तो कॉइल चाहेगी कि मैग्नेट पास ना आए तो उसे रिपेल करेगी, तो एमजी के अपोजिट डायरेक्शन में फोर्स एक लगा देगी, उसकी वजह से जो नेट एक्सेलरेशन मिलेगा कॉइल का वो जी से कम मिलेगा। बहुत ही प्यारा सवाल, less than G is the correct choice for the given question. Clear है दोस्त? आगे बढ़ा जाए, एक और सवाल करो, Lenz Law पे बेस पे ही है। A long straight conductor carrying current I, ये long straight current carrying conductor है, इसमें करंट कितनी जा रही है, आई जा रही है। Is fixed on a smooth plane. A circular loop is placed on the same plane as shown in the figure. The current I through the wire is increasing, then the loop will move to. Question में कह रहे हैं कि अगर ये करंट बढ़ेगा तो ये लूप किधर जाएगा। तो देखते हैं बच्चा पार्टी Lenz Law लगा के। करंट को बढ़ा रहे हो आप, करंट को बढ़ा रहे हो आप, तो अगर इस वायर में करंट बढ़ रहा है तो इस लूप की जगह पे जो मैग्नेटिक फील्ड होगी वो किधर होगी, पहले तो ये देखो। इसके लिए मैंने क्या हैंड रूल बताया है, सीधा हाथ, अंगूठा, उंगलियां 90 डिग्री पे, करंट की डायरेक्शन में अंगूठा कर दो, उंगलियां पॉइंट की तरफ, पाम देखो किधर आ रहा है, अंदर आ रहा है। तो इस पूरे रीजन में जहां पे ये लूप रखा है, इस पूरे रीजन में जो मैग्नेटिक फील्ड होगी वो कैसी होगी, अंदर की तरफ होगी।
क्लियर है? अगर ये करंट बढ़ रही है तो मैग्नेटिक फील्ड का फॉर्मूला करंट कैरिंग वायर की वजह से mu naught I upon two pi R लिखते थे। क्योंकि करंट बढ़ा रहे हो तो क्या मैग्नेटिक फील्ड भी बढ़ रही होगी? मतलब इस पूरे रीजन में मैग्नेटिक फील्ड बढ़ रही है। अगर मैग्नेटिक फील्ड बढ़ रही है तो अंदर की तरफ फ्लक्स बढ़ रहा है, सीधा हाथ लो, अंदर की तरफ फ्लक्स बढ़ रहा है तो इंड्यूस ईएमएफ या करंट जो इस लूप में आएगी वो क्या चाहेगी कि फ्लक्स ना बढ़े। क्यों? इंड्यूस ईएमएफ या करंट का क्या लॉजिक होता है? उनकी चाहत होती है कि फ्लक्स में किसी भी प्रकार का चेंज ना जनरेट हो। चेंज कैसे आ रहा है? मैग्नेटिक फील्ड के बढ़ने की वजह से आ रहा है। तो क्या चाहेगी बच्चा पार्टी इंड्यूस करंट? उसे घटाना चाहेगी। अब कैसे घटा पाएगी? इस तरीके से घटा पाएगी, अगर अंदर की मैग्नेटिक फील्ड बढ़ रही है तो बाहर एक अगर मैग्नेटिक फील्ड प्रोड्यूस कर देगी तो नेट जो अंदर बढ़ रहा है वो कम बढ़ पाएगा। अगर अंदर की मैग्नेटिक फील्ड बढ़ रही है तो बाहर की डायरेक्शन में एक एक्स्ट्रा मैग्नेटिक फील्ड प्रोड्यूस करके ये नेट मैग्नेटिक फील्ड को बढ़ने से रोक सकती है, बिल्कुल रोक सकती है। तो नेट मैग्नेटिक फील्ड, सीधा हाथ ले लो, अंगूठा बाहर की तरफ कर दो, उंगलियां कर्ल करो, मैग्नेटिक फील्ड जो इंड्यूस इंड्यूस ईएमएफ या इंड्यूस करंट जो मैग्नेटिक फील्ड प्रोड्यूस करेगी वो इसके अपोजिट डायरेक्शन में करेगी। क्यों? क्योंकि यहाँ पे फ्लक्स के चेंज होने की वजह क्या है? मैग्नेटिक फील्ड का बढ़ना। तो इसे घटाना चाहेगी। घटाने के लिए जो ओरिजिनल मैग्नेटिक फील्ड की डायरेक्शन थी उसके अपोजिट डायरेक्शन में एक नई मैग्नेटिक फील्ड प्रोड्यूस करना चाहेगी इंड्यूस करंट। इंड्यूस करंट किस डायरेक्शन में करना चाहेगी? बाहर की तरफ मैग्नेटिक फील्ड। अंगूठा बाहर कर दो, उंगलियां कर्ल करो, देखो इस सेंस में कर्ल हो रही है, जिस सेंस में उंगलियां घूम रही हैं उसी सेंस में करंट की डायरेक्शन होगी। तो अगर उंगलियां मेरी ऐसे घूम रही थी तो इंड्यूस करंट कुछ इस डायरेक्शन में आएगी। एक बार इंड्यूस करंट आ गई, कैसी आई बच्चा पार्टी? <clears throat> एंटी क्लॉकवाइज आए। हमसे question में ये नहीं पूछा है कि ये लूप में करंट किस सेंस में आ रही है, क्लॉकवाइज या एंटी क्लॉकवाइज। हमसे पूछा जा रहा है कि ये लूप किधर मूव करेगा। तो एक बात समझो बच्चा पार्टी, जो नियरेस्ट वायर है इस स्ट्रेट कंडक्टिंग वायर के लूप का वो पार्ट जो इसके क्लोजेस्ट है उसमें करंट कैसी है, अपोजिट है या सेम सेंस की? अपोजिट सेंस की है। अपोजिट दो वायर में अगर अपोजिट सेंस में करंट होती है तो दोनों वायर क्या करते हैं, रिपेल करते हैं। और वहीं अगर दो वायर में करंट सेम सेंस की आती तो अट्रैक्ट करते हैं। तो हमने जब करंट का सेंस निकाला तो हमें पता चला कि इसमें जो करंट का सेंस है और इसमें जो करंट का सेंस है अपोजिट है, मतलब ये दोनों एक दूसरे को रिपेल करेंगे। रिपेल करेंगे मतलब इस पे किधर फोर्स लगेगा, इधर फोर्स लगेगा, मतलब ये लूप किधर जाएगा, इस साइड पे जाएगा। ये साइड कौन सी है, राइट साइड है। <clears throat> लेफ्ट इधर होगा, राइट इधर होगा। कंफर्टेबल है, क्लियर है? तो ये लूप टुवर्ड्स राइट मूव करेगा। आई होप यहाँ तक सभी बच्चे कंफर्टेबल होंगे, क्लियर होंगे। जल्दी बताइए, पक्का बताइए, सच्चा बताइए, सर बताइए। और सवाल करे जाए।
एक और सवाल है Lenz Law पे base. Circular loop is placed near a current carrying conductor as shown. If the current in the straight conductor is decreasing, यहाँ पे बोल रखा है कि इस करंट में, इसमें करंट एक तो नीचे की तरफ है और करंट डिक्रीज कर रही है, तो पूछा है इसमें लूप में करंट कैसी प्रोड्यूस होगी। तो पहले देखो कि करंट अगर नीचे की तरफ है तो इस लूप की लोकेशन पे मैग्नेटिक फील्ड की डायरेक्शन क्या होगी। सीधा हाथ लेना है, अंगूठा उंगलियां 90 डिग्री पे, अंगूठा करंट की डायरेक्शन में, उंगलियां पॉइंट की तरफ जिस डायरेक्ट जहां पे तुम्हें मैग्नेटिक फील्ड चाहिए। पाम देखो किधर जा रहा है, अंदर जा रहा है, मतलब इस करंट की वजह से इस पूरे रीजन में जो मैग्नेटिक फील्ड होगी वो अंदर की तरफ होगी। ये बात समझ में आई? क्योंकि करंट कम हो रही है तो क्या मैग्नेटिक फील्ड भी कम होगी? करंट और मैग्नेटिक फील्ड प्रोपोर्शनल होती है। अब देखो यहाँ पे फ्लक्स में चेंज आने की वजह क्या है? मैग्नेटिक फील्ड का घटना। तो इंड्यूस ईएमएफ या करंट क्या चाहेगी कि मैग्नेटिक फील्ड ना घटे, फ्लक्स ना घटे। तो अगर ये घट रही है तो इंड्यूस ईएमएफ क्या चाहेगी? ये ना घटे। और अगर ये ना घटना चाहेगी तो क्या करेगी इंड्यूस ईएमएफ? जिस डायरेक्शन में ये मैग्नेटिक फील्ड है उसी डायरेक्शन में खुद इंड्यूस करंट भी उसी सेम डायरेक्शन में मैग्नेटिक फील्ड प्रोड्यूस करेगी, तभी तो इसके घटने के इफेक्ट को नलीफाई कर पाएगी। ये मैग्नेटिक फील्ड अगर कम हो रही है तो इंड्यूस ईएमएफ या करंट क्या चाहेगी कि मैग्नेटिक फील्ड कम ना हो, ना हो तो जो जिस डायरेक्शन में मैग्नेटिक फील्ड है उसी डायरेक्शन में एक एक्स्ट्रा मैग्नेटिक फील्ड प्रोड्यूस करेगी, तभी तो इसके घटने के इफेक्ट को नलीफाई कर पाएगी। मतलब जो इंड्यूस ईएमएफ या करंट आना है की वजह से मैग्नेटिक फील्ड आनी है, अब की बार सेम डायरेक्शन में आ रही है, मतलब इनटू द प्लेन आ रही है। मतलब अंगूठा ले लो सीधे हाथ का, इनटू द प्लेन घुसा दो। अब उंगलियां देखो कैसे सेंस में कर्ल हो रही हैं, उंगलियां कर्ल हो रही हैं ऐसे सेंस में, जिस सेंस में उंगलियां कर्ल हो रही है वही डायरेक्शन ऑफ करंट होगी। <clears throat> तो कुछ ऐसे सेंस में देखो उंगलियां कर्ल हो रही हैं, क्या ये क्लॉकवाइज सेंस है सी डब्ल्यू? तो इसमें जो इंड्यूस ईएमएफ या इंड्यूस करंट जो आएगी, इंड्यूस करंट का सेंस कैसा होगा? क्लॉकवाइज सेंस में करंट आएगी। That is option number one is the correct choice for the given. I hope यहाँ तक भी सभी लोग कंफर्टेबल हो चुके होंगे, क्लियर हो चुके होंगे और एक एक बात आपको अच्छे से कायदे से समझ में आ चुकी। <clears throat> नेक्स्ट सवाल की बात करते हैं। A field of 0.2 tesla acted perpendicular to the coil of area इतना दे रखा है विद 50 नंबर ऑफ टर्न्स दे रखा है, ये एरिया दे रखा है, ये मैग्नेटिक फील्ड दे रखा है। कॉइल इज रिमूव्ड, देखो कॉइल को अगर किसी मैग्नेटिक फील्ड से रिमूव कर लेते हो, एक होता है पलट देना टर्न अराउंड, और दूसरा होता है रिमूव। तो जब कॉइल को रिमूव करते हो उस केस में जो चेंज इन फ्लक्स आता है, क्या वो एन बी ए का आता है सिर्फ? अगर पलट देते तो टू एन बी ए का आता, अगर रिमूव करते हो खींच के बाहर निकाल लेते हो तो एन बी ए का आता है। ये मैंने लिखा रखा है। अब वैल्यूज पुट कर दो, नंबर ऑफ टर्न्स कितने हैं 50, मैग्नेटिक फील्ड कितनी है 0.2, एरिया कितना है 100 सेंटीमीटर स्क्वायर। सेंटीमीटर स्क्वायर के साथ ten to the power minus four दहेज में आएगा क्या? हाँ या ना? एन बी ए। तो जो चेंज इन फ्लक्स आ गया वो कितना आ गया, फाइव इंटू टू टेन आ जाएगा, इंटू हंड्रेड था तो ये तीन जीरो और आ जाएंगे, ten to the power minus four आ जाएगा। तो चेंज इन फ्लक्स यहाँ से सॉल्व करके जीरो पॉइंट वन आ गया वेबर। एक बार चेंज इन फ्लक्स आ गया, आपको क्या चाहिए, इंड्यूस ईएमएफ चाहिए, माइनस का delta phi upon delta time. EMF कितना हो जाएगा, डेल फाई का मैग्नीट्यूड 0.1 है, टाइम भी कितना लगा 0.1 लगा, तो एक वोल्ट का ईएमएफ जनरेट होगा magnitude wise. Magnitude wise one volt का ईएमएफ जनरेट होगा बेयर मिनिमम। यहाँ तक सभी बच्चे कंफर्टेबल है, क्लियर है? जल्दी बताइए, पक्का बताइए, सच्चा बताइए, सारे बताइए। एक एक बात समझ में आई, question समझ में आया कि फैराडे और लेंज पे Induced Parameters पे क्या क्या पूछ सकते हैं भाई। इंड्यूस ईएमएफ पूछ सकते हैं, करंट पूछ सकते हैं और चार्ज पूछ सकते हैं, बता दिया। दूसरे वो डायरेक्शन ऑफ करंट की क्वेश्चंस पूछ सकते हैं Lenz Law पे, वो मैंने बता दी। सारी बातें क्लियर हो गई। अब इसके बाहर कोई स्कोप ही नहीं है सवाल बनने का कि पूछे जा सकें या बन पाए। जब बन ही नहीं सकते तो पूछ क्या सकते, ठीक है। तो एवरीथिंग इज क्लियर. आप सभी लोग को यहाँ तक सारी बातें समझ में आई, हाँ या ना? यहाँ तक क्लियर है दोस्त? चलिए अब आगे बढ़ते हैं और नेक्स्ट टॉपिक पढ़ते हैं, दैट इज Motional EMF. किसकी बात करेंगे? Motional EMF की बात करते हैं, ठीक है। तो किसी मैग्नेटिक फील्ड में अगर किसी करंट कैरिंग, सॉरी, किसी भी कंडक्टर को जब आप मूव कराएंगे, क्या चीज, किसी भी मैग्नेटिक फील्ड में अगर किसी भी कंडक्टर को आप मूव कराएंगे तो उसके एंड्स के अक्रॉस क्या है, एक ईएमएफ जनरेट होता है। इसी ईएमएफ को क्या कहते हैं, Motional EMF कहते हैं। तो Motional EMF कैसे डिफाइन करते हैं?
EMF is equal to B vector dot dl vector cross velocity vector का integral. Integral B dot dl cross V define होता है motional EMF. This is how it is defined. क्या चीज? इंटीग्रल बी वेक्टर का डॉट प्रोडक्ट ले लो डीएल क्रॉस। अब घबराओ मत, मैं इस चीज को बहुत सिंप्लीफाई तुम्हारे लिए कर देने वाला। यूनिफॉर्म फील्ड के लिए बात करते हैं, यही ईएमएफ का जो फॉर्मूला हो जाता है वो हो जाता है B vector dot L cross V. L क्या है बच्चा पार्टी? कंडक्टर की लेंथ वेक्टर, वी क्या है वेलोसिटी वेक्टर, और बी क्या है मैग्नेटिक फील्ड। अब अगर बच्चा पार्टी इस फॉर्मूले को मैं खोल दूं तो इंड्यूस ईएमएफ की फॉर्मूला आ जाएगी B L V sine theta. क्या आ जाएगी? B L into V sine theta. इसे प्यार मोहब्बत में तुम ईएमएफ को B into L into V perpendicular. तो ईएमएफ का फाइनली जो आप फॉर्मूला ध्यान रखने वाले हैं वो क्या डिफाइन करने वाले हैं? B into L into V perpendicular. सारे शब्दों का मैं मतलब एक बार अलग से लिख देता हूँ, फिर इसको बहुत प्यार मोहब्बत के साथ एक एक टर्म को, एक एक कंसेप्ट को अच्छे से सीखेंगे, समझेंगे। रेडी हो? तो यहाँ पे बी क्या है बच्चा पार्टी? मैग्नेटिक फील्ड है, मैग्नेटिक फील्ड है। एल क्या है बच्चा पार्टी? <clears throat> इफेक्टिव लेंथ है। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट कंसेप्ट है बच्चा party. L total length of wire ना होके इफेक्टिव लेंथ होती है, मतलब आप सिर्फ इनिशियल और फाइनल पॉइंट को कनेक्ट करने वाली जो स्ट्रेट लाइन है, क्या चीज? इनिशियल और फाइनल पॉइंट को कनेक्ट करने वाली जो स्ट्रेट लाइन है उसकी लेंथ को स्मॉल एल कहेंगे। और वी परपेंडिकुलर क्या है? Component of velocity perpendicular to लेंथ। जो एल इफेक्टिव आई है या स्मॉल एल आया है, इसके परपेंडिकुलर जो वेलोसिटी का कंपोनेंट होगा वहां पे ये वाला वी परपेंडिकुलर लेते हैं। तो ईएमएफ का फॉर्मूला आ गया B into V, B into L into V perpendicular. क्या आ गया दोस्त? B into L into V perpendicular. अब समझना बच्चा पार्टी, ईएमएफ की जब मैं बात करता हूं, ये टर्म जो है ये नाम पहले भी सुन रखा है। ईएमएफ मतलब बैटरी, बैटरी का क्रॉस टर्मिनल्स के क्रॉस जो पोटेंशियल डिफरेंस आ रहा है वही चीज है। तो ईएमएफ मतलब टेक्निकली समझो बैटरी के अंदर जो पोटेंशियल डिफरेंस जनरेट हो रहा है, हाँ या ना। तो जब भी मैं ईएमएफ की बात करता हूं तो क्या अपने दिमाग में एक बैटरी का सेंस आता है कि भाई बैटरी बनेगी, इस बैटरी का कुछ पोटेंशियल टर्मिनल्स के अक्रॉस पोटेंशियल डिफरेंस होगा, अगर इंटरनल रेजिस्टेंस जीरो है तो वही ईएमएफ ऑफ द बैटरी होगा। तो देखो बच्चा पार्टी, बैटरी के लिए दो चीज इंपॉर्टेंट होती है जानना। एक मैग्नीट्यूड ऑफ पोटेंशियल डिफरेंस जो यहाँ पे लिख देते हैं, और कौन सा लोअर पोटेंशियल टर्मिनल है और कौन सा हायर पोटेंशियल टर्मिनल है। सबको पता है ये जो छोटी वाली जो डंडी होती है जिस साइड, वो लोअर पोटेंशियल पे होता है वो वाला एंड, और जिधर बड़ी डंडी होती है उधर हायर पोटेंशियल पे होता है। हाँ या ना? हाँ या ना? वैसे ही जैसे मान लो बच्चा पार्टी, मैंने यहाँ पे ये एक बैटरी बना दी और यहाँ पे लिख दिया फाइव वोल्ट्स। इसका मतलब क्या हुआ? फाइव, इसका मतलब हुआ इन दोनों टर्मिनल के बीच में पोटेंशियल डिफरेंस कितना है? फाइव। अगर बच्चा पार्टी मैंने बोला कि यहां का पोटेंशियल लेट से एक्स है, तो यहां का पोटेंशियल छोटे से बड़े टर्मिनल पे जब भी जाओगे तो पोटेंशियल ऐड होगा, तो यहां का पोटेंशियल एक्स प्लस फाइव। हाँ या ना? तो बेसिकली बैटरी या फिर कोई भी ईएमएफ सोर्स या बैटरी होती है उसके लिए दो चीजें जानना बहुत जरूरी है। एक कि कितना potential difference, magnitude of potential difference कितना है, और कौन सा टर्मिनल छोटा है कौन सा बड़ा है। अब बैटरी में तो बड़े इजीली तुम देख के बता दोगे कौन लोअर पोटेंशियल है कौन हायर। जिधर छोटी डंडी वो लोअर पोटेंशियल, जिधर बड़ी डंडी वो हायर पोटेंशियल। छोटी सी बड़ी डंडी की तरफ जाओगे तो पोटेंशियल ऐड होता है। ये बेसिक सी बात है। अगर बच्चा पार्टी मैंने बैटरी ऐसी बना दी, यहाँ पे मैंने लिख दिया 8 वोल्ट। इसका मतलब क्या हुआ, इस बैटरी का ईएमएफ 8 वोल्ट है, मतलब ये बैटरी 8 वोल्ट का पोटेंशियल डिफरेंस क्रिएट कर रही है, जिसमें जिधर ये छोटी डंडी है ये वाली साइड जो है लोअर पोटेंशियल एंड है और ये वाली साइड हायर पोटेंशियल एंड है। क्या यही सीख रहे हैं, हाँ या ना? तो जो Motional EMF से किसी कंडक्टर को मैग्नेटिक फील्ड में मूव कराने की वजह से जो Motional EMF जनरेट होगा, उसका तो एक तो मैग्नीट्यूड होगा और साथ में डायरेक्शन भी होगी। क्या क्या उसमें भी तुम्हें बताना पड़ेगा कि कौन सा लोअर पोटेंशियल टर्मिनल है और कौन सा हायर पोटेंशियल टर्मिनल है? लोअर और हायर पोटेंशियल टर्मिनल आइडेंटिफाई करने होंगे, हाँ या ना? तो यहाँ पे Motional EMF में एक तो मैग्नीट्यूड सीखेंगे इस वाले फॉर्मूले से, और दूसरा ये बताना सीखेंगे कि कौन सा टर्मिनल हायर पोटेंशियल पे है और कौन सा टर्मिनल लोअर पोटेंशियल पे है। पहले मैग्नीट्यूड की पूरी पीएचडी कर लेते हैं कि इसका मैग्नीट्यूड कैसे निकालें। तो पहले हेडिंग लगा लेते हैं Motional EMF में magnitude of EMF. Magnitude of EMF. तो मैग्नीट्यूड ऑफ ईएमएफ निकालने के लिए अभी एक फॉर्मूला देखा था, क्या होता है, B into V perpendicular into L। ध्यान रखना बच्चा पार्टी, इस फॉर्मूले में B into V perpendicular into L में ऑल थ्री, ये तीनों क्या होने चाहिए बच्चा party, all three must be perpendicular to each other. B perpendicular to V, magnetic field perpendicular होनी चाहिए V परपेंडिकुलर के, और वो परपेंडिकुलर होनी चाहिए। ये तीनों कंपोनेंट जो हैं बच्चा पार्टी, ये तीनों कंपोनेंट जो हैं वो एक दूसरे के परपेंडिकुलर होना मस्ट है। अगर ये तीनों कंपोनेंट एक दूसरे के परपेंडिकुलर नहीं हुए, दोनों में कोई भी दो अगर पैरेलल हो गए, कोई भी दो अगर पैरेलल हो गए आपस में एक दूसरे के, तो वो Motional EMF जो जनरेट होगा कितना होगा, जीरो होगा। <clears throat> If any two becomes parallel to each other, then EMF induce कितना होगा? जीरो। उस केस में ईएमएफ इंड्यूस क्या कितना होगा? जीरो। अब मैं कुछ केसेस तुम्हें दे बना के देता हूं, तुम्हें बताना होगा कि क्या वहां पे Motional EMF जीरो है या नॉन जीरो। ठीक है, रेडी है? <clears throat> ये कोई रीजन है जहां पे ये कुछ इस तरीके की यूनिफॉर्म मैग्नेटिक फील्ड दे रखी है दोस्त, ये बी वेक्टर है, ये अपन ने यहाँ पे एक रॉड ले ली, येलो कलर की ये रॉड है, और इस रॉड को अपन यहाँ पे मूव करा रहे हैं किसी वेलोसिटी से। रॉड की लेंथ कितनी है दोस्त? एल है, और मैग्नेटिक फील्ड बी है। क्या इस केस में ईएमएफ आएगा या नहीं आएगा, ये जल्दी बताओ। इस केस में ईएमएफ जनरेट होगा रॉड के अक्रॉस, रॉड के जो दो एंड है, ये एंड ए और ये एंड बी, क्या अक्रॉस एंड ए और B, and A and B, क्या एक ईएमएफ जनरेट होगा? नहीं होगा। ईएमएफ की वैल्यू क्या होगी इस केस में? जीरो होगी। क्यों होगी जीरो, पहले ये बताओ। कितने प्रतिशत भारतीयों को दिख रहा है कि सर मैग्नेटिक फील्ड भी इधर है और ये वेलोसिटी वेक्टर भी इधर है, क्या मैग्नेटिक फील्ड और वेलोसिटी वेक्टर पैरेलल दिख रहे हैं? हाँ या ना? क्या सभी बच्चों को वेलोसिटी वेक्टर और magnetic field vector parallel to each other दिख रहे हैं? हाँ या ना? बिल्कुल। तो ईएमएफ जीरो है, इसका रीजन क्या है बच्चा पार्टी? लॉजिक क्या है? वेलोसिटी पैरेलल और मैग्नेटिक फील्ड वेक्टर पैरेलल हो गए यहाँ पे। <clears throat> कंफर्टेबल है दोस्त, क्लियर है? अगला question करते हैं। ये कोई रीजन है जहां पे मैग्नेटिक फील्ड इस तरह से कुछ लाई कर रही है? यहां पे बच्चा पार्टी मैंने ये एक रॉड रख दी, पी क्यू, ये एंड पी, ये एंड क्यू, और इसको वेलोसिटी दे दी लेट से ये।
ये परपेंडिकुलर है इसके। क्या यहाँ पे ईएमएफ जनरेट होगा, हाँ या ना? जल्दी बताओ। इस केस में ईएमएफ जनरेट होगा या नहीं होगा, ये बच्चा पार्टी आपको सोच के बताना है। तो सिंपल सा बच्चा पार्टी बात है, अपने दिमाग पे थोड़ा सा जोर डालेंगे तो आपको समझ में आएगा कि इस केस में भी इंड्यूस ईएमएफ कितना होगा, जीरो होगा। इंड्यूस ईएमएफ कितना होगा, जीरो होगा। क्यों? लॉजिक यहाँ पे ये है बच्चा पार्टी, इंड्यूस ईएमएफ के जीरो होने का लॉजिक ये है कि यहाँ पे आप देखेंगे मैग्नेटिक फील्ड वेक्टर इधर थी हॉरिजॉन्टल डायरेक्शन में, और क्या सेम डायरेक्शन में लेंथ वेक्टर, ये जो रॉड पड़ी है रॉड की लेंथ भी ऐसी है, तो क्या लेंथ वेक्टर और मैग्नेटिक फील्ड वेक्टर अब की पैरेलल हो गए? अब की बार कौन पैरेलल हो गए? मैग्नेटिक फील्ड वेक्टर और एल वेक्टर क्या हो गए, पैरेलल हो गए। कोई भी दो कंपोनेंट अगर पैरेलल हुए आपस में, वी वेलोसिटी में, मैग्नेटिक फील्ड में या लेंथ में, तीनों में से कोई भी दो अगर, कोई भी दो, एनी दो अगर पैरेलल हुए तो कोई भी दो पैरेलल होते हैं, इंड्यूस ईएमएफ कितना आएगा बच्चा पार्टी, जीरो। Motional EMF की वैल्यू क्या आएगी बच्चा पार्टी, जीरो। तीनों का एक दूसरे के परपेंडिकुलर होना मस्ट हैव है, मस्ट कंडीशन है, एसेंशियल कंडीशन है। यहां तक सभी बच्चे कंफर्टेबल हैं, क्लियर है? जल्दी बताइए, पक्का बताइए, सच्चा बताइए सर, कंफर्टेबल है? <clears throat> तो मैग्नीट्यूड के लिए ये बात समझ में आ गई कि कोई भी दो पैरेलल नहीं हो सकते। मैग्नीट्यूड निकालने के लिए आपको समझ में आया तीनों का एक दूसरे के परपेंडिकुलर होना जरूरी है। किसका? बी का, वी परपेंडिकुलर का और एल का। अब इस केस पे बेसिस पे अपन कुछ सवाल करते हैं और मजे के साथ उनके आंसर बताते हैं। <clears throat> question सॉल्व करने से पहले डायरेक्शन का ही बता ही दें एक इकट्ठे। डायरेक्शन ऑफ ईएमएफ मतलब आपको हाई पोटेंशियल टर्मिनल और लो पोटेंशियल टर्मिनल कैसे पहचानोगे। डायरेक्शन ऑफ ईएमएफ निकालना कि कौन सा टर्मिनल बैटरी, अगर कोई रॉड मूव कर रही है तो उस रॉड को अगर मैग्नेटिक फील्ड में मूव करा रहे हैं तो ईएमएफ जनरेट हो रहा है। ईएमएफ जनरेट हो रहा है तो कौन सा एंड हाई पोटेंशियल एंड होगा, कौन सा लो पोटेंशियल एंड होगा, ये भी पहचानना आना चाहिए। तो इसके लिए क्या करेंगे, पूरी मैग्नेटिज्म में मैंने बताया है क्या करना है, सीधा हाथ लेना है। सीधा हाथ, उंगलियां और अंगूठे कैसे रहेंगे, 90 डिग्री पे रहेंगे। अंगूठा और उंगलियां क्या करेंगे, 90 डिग्री पे रहेंगे। तो अब तुम्हें क्या करना है बच्चा पार्टी, कौन सा रूल यूज करोगे इसके लिए, राइट हैंड झापड़ रूल, राइट हैंड <clears throat> पूरी मैग्नेटिज्म में एक ही रूल है, राइट हैंड झापड़ रूल है, बाय अमन सर। तो राइट हैंड झापड़ रूल क्या कहता है बच्चा पार्टी? सिंपल सी बात कहता है, फिंगर्स, फिंगर्स को आपको अलाइन करना है मैग्नेटिक फील्ड की डायरेक्शन में। ये उंगलियां हैं, जिधर मैग्नेटिक फील्ड जिस डायरेक्शन में होंगे उस डायरेक्शन में उंगलियां पॉइंट करा दो। <clears throat> थंब को वेलोसिटी की डायरेक्शन में, पाम जिससे झापड़ लगाते हो, तो चांटा मारते हो किसी में, तो पाम क्या देगा? Direction of high potential. Palm क्या देगा? Direction of high potential. तो ये जो पाम होगा ये आपको दे देगा हाई पोटेंशियल टर्मिनल के बारे में इंफॉर्मेशन दे देगा। तो ये तो हो गई राइट हैंड झापड़ रूल की बात डायरेक्शन निकालने के लिए। डायरेक्शन ऑफ ईएमएफ की कौन सा टर्मिनल हाई पोटेंशियल टर्मिनल होगा, कौन सा लो पोटेंशियल टर्मिनल होगा, ये राइट हैंड झापड़ रूल से निकाल सकते हैं। अब मैं कुछ क्वेश्चंस तुम्हें प्रैक्टिस कराता हूं जिसमें तुम्हें आपको <clears throat> बताना होगा कि ईएमएफ जनरेट हो रहा है तो कैसा जनरेट हो रहा है, कितना जनरेट हो रहा है, ईएमएफ की वैल्यू क्या है और कौन सा पोटेंशियल टर्मिनल हाई पोटेंशियल है और कौन सा लो पोटेंशियल टर्मिनल है। तो उसके लिए आपको पहले समझना पड़ेगा Transverse Magnetic Field. ट्रांसवर्स का मतलब होता है परपेंडिकुलर टू द प्लेन। तो कोई ऐसी प्लेन मैग्नेटिक फील्ड जो ट्रांसवर्स हो, परपेंडिकुलर टू द प्लेन हो, तो क्रॉस में मैग्नेटिक फील्ड बना दी। ये कैसी फील्ड है? Transverse Magnetic Field है, perpendicular to the plane of board कह लो या पर तुम्हारी कॉपी के हिसाब से बात करें, पर, perpendicular to the plane of copy. तो एक परपेंडिकुलर मैग्नेटिक फील्ड बना दी। इस मैग्नेटिक फील्ड में मान लो कोई रॉड है, मान लो कोई वायर है, कोई आड़े से तिरछे से शेप का वायर है, ठीक है। इस वायर को आप उठा के लेके जा रहे हो इस परपेंडिकुलर मैग्नेटिक फील्ड में, लेट से वर्टिकल से थीटा एंगल पे किसी वी वेलोसिटी से लेके मूव करा। तो इस पूरे वायर में कितना ईएमएफ जनरेट होगा ये कैसे निकालेंगे, तो समझना बच्चा पार्टी। इस वायर की टोटल लेंथ एल है, हमें इससे कद्दू कोई फर्क नहीं पड़ता कितनी लेंथ है। हमें क्या चाहिए, सिर्फ और सिर्फ इफेक्टिव लेंथ चाहिए। इफेक्टिव लेंथ क्या है, मान लो ये टर्मिनल P है और ये Q है, इन दोनों एंड को ज्वाइन करने वाली जो ये लाइन आई ये इसकी इफेक्टिव लेंथ है और लेट से ये स्मॉल एल है।
तो Motional EMF जब अपन कैलकुलेट कर रहे होते हैं कितना पोटेंशियल डिफरेंस क्रिएट हुआ, तो हमें एक्चुअल लेंथ ऑफ वायर से कोई मतलब नहीं होता, हमें किससे मतलब होता है, सिर्फ और सिर्फ इफेक्टिव लेंथ। पी और क्यू स्टार्टिंग और एंड पॉइंट को ज्वाइन करने वाली जो स्ट्रेट लाइन है उस स्ट्रेट लाइन की लेंथ। ये वेलोसिटी वेक्टर परपेंडिकुलर से थीटा एंगल पे था, यहाँ ड्रॉ कर दो जरा। अब इस वेलोसिटी वेक्टर के कंपोनेंट करेंगे तो क्या एक कंपोनेंट इधर आएगा दोस्त, जिसे अपन v परपेंडिकुलर कह देंगे, जिसकी value v cos of theta होगी। और एक कंपोनेंट की अगर बच्चा पार्टी अपन बात करें तो वो v पैरेलल हो जाएगा, जिसकी v value v sin theta आएगी। वेलोसिटी के दो कंपोनेंट, एक perpendicular to the field v perpendicular और एक parallel to the rod, parallel to the rod that is v sin. हमें मालूम है Motional EMF में जो ईएमएफ जनरेट होता है वो किसके बराबर होता है, B into V perpendicular into effective length L। P और Q को लाइन ज्वाइनिंग करने वाली जो स्ट्रेट लाइन की लेंथ है वो कितनी है, स्मॉल एल। तो ईएमएफ की वैल्यू आ जाएगी B into V perpendicular into L। यहाँ पे V परपेंडिकुलर की वैल्यू कितनी है, V cos थीटा है, तो ईएमएफ की value B V L cos theta आप लिख देंगे। तो ये तो मैग्नीट्यूड ऑफ ईएमएफ जनरेटेड आ गया। अब तुम्हें ये भी बताना होगा P और Q में से कौन सा टर्मिनल हाई पोटेंशियल है, कौन सा लो। उसके लिए क्या करोगे, सीधा हाथ झापड़ लोगे, अंगूठा उंगलियां 90 डिग्री पे, मैग्नेटिक फील्ड किधर है बच्चा party, into the plane of paper, board के अंदर जाती हुई है, तो अपनी उंगलियां भी बोर्ड के अंदर घुसेड़ दो, बिल्कुल घुसेड़ दी। वी परपेंडिकुलर की डायरेक्शन देखो किधर है, ऊपर, तो वी परपेंडिकुलर की डायरेक्शन में अंगूठा डाल दो ऊपर। पाम देखो किधर आ रहा है, सीधा हाथ लिया, मैग्नेटिक फील्ड अंदर है बोर्ड के, तो बोर्ड के प्लेन की तरफ, बोर्ड के प्लेन के अंदर है तो जिधर अंदर की तरफ मैग्नेटिक फील्ड है तो उंगलियां भी अपने अंदर घुसेड़ दो बोर्ड में। वी परपेंडिकुलर देखो किधर है, ऊपर, तो वी परपेंडिकुलर अंगूठा ऊपर, पाम देखो किधर जा रहा है, पी की तरफ। तो ये पी वाला जो टर्मिनल हो गया ये आपका हाई पोटेंशियल टर्मिनल हो गया और ये लो पोटेंशियल। <clears throat> मतलब ये पूरा जो ताम झाम है इसको हटा के तुम एक सिंगल, इस पूरे को एक सिंगल बैटरी से रिप्लेस करना चाहो तो तुम यहाँ पे एक ऐसी बैटरी बना सकते हो। ये पॉइंट P, ये पॉइंट Q, इस बैटरी का ईएमएफ कितना है, B V L cos theta.
हमें कैसे पता चला इधर वाली बड़ी डंडी आएगी उधर वाली छोटी? हैंड रूल से। उंगलियां मैग्नेटिक फील्ड की डायरेक्शन में, वी परपेंडिकुलर की डायरेक्शन में अंगूठा, तो पाम किधर आ रहा है? पी की तरफ, तो पी वा की तरफ वाला टर्मिनल बड़ा होगा, क्यू की तरफ वाला छोटा होगा। तो Motional EMF है, तुम्हें सिर्फ इतनी बात सीखनी थी क्या, एक तो मैग्नीट्यूड बताना और किधर बड़ा टर्मिनल आएगा किधर छोटा। तो मैग्नीट्यूड के लिए B into V perpendicular into L होता है। एल आपको आई होप समझ में आ गया होगा, इफेक्टिव लेंथ होती है, इनिशियल और स्टार्टिंग, इनिशियल और फाइनल पॉइंट को ज्वाइन करने वाला जो डिस्प्लेसमेंट वेक्टर होगा उसकी लेंथ स्मॉल एल होती है। वी परपेंडिकुलर जो भी इफेक्टिव लेंथ आई उसके जो परपेंडिकुलर कंपोनेंट ऑफ वेलोसिटी आएगा हम सिर्फ वही लेंगे, और मैग्नेटिक फील्ड तो उस रीजन की है। आई होप यहाँ तक कंफर्टेबल होंगे, क्लियर होंगे। अब मैं कुछ सवाल तुम्हें देता हूँ, सवाल करो। डायरेक्शन ऑफ ईएमएफ निकालना सीख ही चुके हैं, पेज को डिलीट करते हैं, सवाल करते हैं। मान लो पहला सवाल अपने पास ये है, मैग्नेटिक फील्ड है बच्चा पार्टी इस रीजन में, ये कोई ये कोई वायर है आर्क के शेप में जिसकी रेडियस कितनी है बच्चा पार्टी? आर। इसको अगर आप वी वेलोसिटी से खींच के ले जा रहे हो तो आपको बताना है कितना Motional EMF जनरेट होगा और बैटरी बनेगी तो कैसी बनेगी। तो देखना बच्चा पार्टी, स्टार्ट पॉइंट ये है, एंड पॉइंट ये है। तो जो एल इफेक्टिव होगी क्या वो ये लेंथ होगी इन दोनों पॉइंट को कनेक्ट करने वाली लाइन? क्या ये डायमीटर ऑफ सेमी सर्किल हो गई, क्या ये लेंथ टू आर होगी? मैग्नीट्यूड ऑफ ईएमएफ का formula B into V perpendicular into L effective लिखते हैं। क्या ये जो वेलोसिटी है क्या सभी बच्चों को दिख रही है, क्या ये एक्चुअल में परपेंडिकुलर ही है एल इफेक्टिव के? बिल्कुल दिख रही है। तो v परपेंडिकुलर तो v हो गया, मैग्नेटिक फील्ड B दे रखी है, तो जो यहाँ पे ईएमएफ आएगा दोस्त B into V into L की वैल्यू कितनी आ जाएगी, टू आर आ जाएगी। तो ईएमएफ कितना जनरेट हो रहा है, टू बी वी आर का। अब तुम्हें बस ये पहचानना है कि ए और बी में ये तुम्हारा टर्मिनल ए है और ये एंड बी है। ए और बी में कौन सा हाई पोटेंशियल एंड होगा, कौन सा लो पोटेंशियल। तो magnetic field into the plane है, इनटू द प्लेन आपने उंगलियां कर दी अपनी सीधे हाथ की, अंगूठा ऊपर वेलोसिटी की डायरेक्शन में, पाम देखो किधर आ रहा है, ए की तरफ। तो ए तुम्हारा हाई पोटेंशियल एंड हो गया।
और ये तुम्हारा लो पोटेंशियल। मतलब इस पूरे ताम झाम को हटा के अगर एक मैं बैटरी बनाऊं तो ये बैटरी ऐसी बनेगी, ये टर्मिनल ए, ये टर्मिनल बी। जो टर्मिनल ए होगा, ए वाली साइड हायर पोटेंशियल पे, इसलिए इधर का डंडा बड़ा, इधर का डंडा छोटा। और मैग्नीट्यूड ऑफ ईएमएफ कितना आया है, टू बी वी आर के बराबर। आई होप यहाँ तक सभी बच्चे कंफर्टेबल होंगे, क्लियर होंगे। जल्दी बताइए, पक्का बताइए, सच्चा बताइए, सारे बताइए। <clears throat> ये कोई रॉड है जिसकी लेंथ एल है, इसको मैग्नेटिक फील्ड जो बी है क्रॉस में उसमें घुमा रहे हैं। वेलोसिटी वेक्टर कुछ इधर है, ठीक है। तो बच्चा पार्टी अगर इसमें इंड्यूस ईएमएफ की बात करूंगा तो वेलोसिटी के पहले कंपोनेंट करूंगा, ये v परपेंडिकुलर आएगा जिसकी वैल्यू v cos थीटा होगी। एक कंपोनेंट इधर जाएगा v पैरेलल कहेंगे जिसकी वैल्यू v sin थीटा होगी। <clears throat> देखो बच्चा पार्टी स्ट्रेट रॉड ही है तो L इफेक्टिव और L दोनों एक ही हो जाएंगे। तो इस केस में अगर मैं Motional EMF की बात करूं, ईएमएफ जो जनरेट होता है उसका formula B into V perpendicular into L लिखते हैं। B तो B है, V परपेंडिकुलर की वैल्यू कितनी है, V cos थीटा है, और L इफेक्टिव के actual length of rod L के बराबर ही है। तो ईएमएफ की वैल्यू जो जनरेट होगी वो B V L cos of theta के बराबर होगी। अब बस आपको ये पता लगाना रह गया है कौन सा हाई पोटेंशियल टर्मिनल है, कौन सा लो पोटेंशियल। तो लेट से मैंने इस एंड को बोल दिया कि ये एंड ए है और ये एंड आपका बी है। तो इन दोनों में अगर बच्चा पार्टी में बात करूं, मैग्नेटिक फील्ड की डायरेक्शन में उंगलियां, वी परपेंडिकुलर ऊपर है तो अंगूठा वी परपेंडिकुलर की डायरेक्शन में, पाम देखो अपने आप किधर जा रहा है, ए की तरफ। तो इस केस में जो वी परपेंडिकुलर आ रहा है, बैटरी बनेगी वो कुछ ऐसी बनेगी, ये पॉइंट ए, ये पॉइंट बी, और ईएमएफ की वैल्यू B V L. कंफर्टेबल है, क्लियर है, बढ़िया से एक नंबर जल्दी बताइए, पक्का बताइए, सच्चा बताइए, सारे बताइए Motional EMF के केसेस से। <clears throat> चलो ये सवाल करो। ये कोई एल शेप की रॉड है, ठीक है, ये लेंथ आपकी बी दे रखी है, ये लेंथ आपको ए दे रखी है।
ए बी सी, ये एंड सी है। तो ये रॉड ए बी सी जो है इसमें नेट टोटल कितना ईएमएफ जनरेट होगा ये आपको बताना है। अगर इस रॉड को, इस पूरे सिस्टम को आप किसी वी वेलोसिटी से आगे की तरफ ले जा रहे हैं तो देखो कैसे करोगे इस भाई इस सिस्टम को तुम दो पार्ट में तोड़ दो। ये रॉड जो A B C L shape की रॉड है इसको दो रॉड में घूम तोड़ दो। एक तो रॉड ए बी को अलग से स्टडी करो और दूसरा रॉड बी सी को अलग से स्टडी करो। इस रीजन में भी मैग्नेटिक फील्ड जो है डॉट में है, बाहर की तरफ है, और इसके लिए भी मैग्नेटिक फील्ड बी डॉट बाहर, मैग्नेटिक फील्ड डॉट में दिख रही है, बाहर की तरफ दिख रही है। तो इसको तोड़ दिया, दिस ए बी रॉड अलग और बी सी रॉड अलग, ठीक है। दोनों में इंडिविजुअली मैं ई एम एफ निकाल देता हूँ, फिर ऐड कर दूंगा, आंसर आ जाएगा विद साइन। तो समझना बच्चा पार्टी, अगर इसे वी वेलोसिटी से आगे ले जा रहे हो, मतलब ये वाला पोर्शन भी वी वेलोसिटी से आगे जा रहा है और ये वाला पोर्शन भी वी वेलोसिटी से ही आगे जा रहा है। अगर बच्चा पार्टी इस पोर्शन को देखोगे तो एल जो है, लेंथ ऑफ द रॉड, वो कितनी है बच्चा पार्टी, बी लेंथ है, और इस पोर्शन की जो लेंथ है वो कितनी है, स्मॉल ए है। लेकिन अगर तुम इस पोर्शन को देखो, लेंथ भी इस डायरेक्शन में और वेलोसिटी भी इसी डायरेक्शन में है, तो कितने बच्चों को ये चमक रहा है कि इस केस के लिए लेंथ वेक्टर और वेलोसिटी वेक्टर पैरेलल है, मतलब इस केस में ईएमएफ इंड्यूस क्या आएगा, जीरो। मतलब ए बी सेक्शन में ये जो लेंथ ए बी है, इस ए बी सेक्शन में ईएमएफ जनरेट कितना होगा, जीरो होगा। लेकिन वहीं जब बी सी को देखोगे तो लेंथ और वेलोसिटी वेक्टर क्या परपेंडिकुलर दिख रहे हैं, तो इस सेक्शन में जरूर ईएमएफ जनरेट होगा और कितना होगा, बी। मैग्नेटिक फील्ड कितनी है, बी, वेलोसिटी कितनी है, वी, और एल इफेक्टिव की वैल्यू क्या स्मॉल ए है। तो बी वी ए का ईएमएफ इसमें तो जनरेट होगा, लेकिन ये वाला जो सेक्शन है ए बी, इसमें कोई भी ईएमएफ जनरेट नहीं। तो जो भी ईएमएफ आएगा सिर्फ और सिर्फ रॉड बी सी के करस्पॉन्डिंग आएगा। तो इसी के करस्पॉन्डिंग हायर पोटेंशियल और लोअर पोटेंशियल भी डिफाइन कर लेते हैं। मैग्नेटिक फील्ड देखो किधर है, बाहर की तरफ है, तो सीधा हाथ, उंगलियां बाहर की तरफ, क्योंकि मैग्नेटिक फील्ड बाहर आ रही है। वेलोसिटी देखो इस डायरेक्शन में है, तो अपना अंगूठा इस डायरेक्शन में कर दिया, देखो मैग्नेटिक फील्ड बाहर, वेलो-, अंगूठा वेलोसिटी की डायरेक्शन में, पाम देखो किधर आ रहा है, नीचे आ रहा है। तो जिधर की तरफ पाम आएगा वो हाई पोटेंशियल टर्मिनल हो जाएगा।
और ये लो पोटेंशियल। मतलब इस पूरे को रिप्लेस करके आप एक ऐसी बैटरी बना सकते हो जिसका ईएमएफ की वैल्यू बी वी ए है। इस पूरे सिस्टम को हटा के आप एक बैटरी बना सकते हो ऐसी, जिसकी ईएमएफ कितनी है, बी वी ए। कंफर्टेबल है, क्लियर है? तो रॉड एसी के अक्रॉस जो नेट ईएमएफ आएगा वो इन दोनों का सम जीरो प्लस बी वी आएगा। तो potential difference across A and C की अगर मैं बात करूं तो कितना आएगा, B V A plus zero, that is equal to B V A आएगा। तो इस कंप्लीट रॉड के अक्रॉस कितना ईएमएफ जनरेट होगा, बी ए वी। तो समझ में आया, कभी इस तरीके के शेप्स दिख जाएं तो क्या करोगे, दो पार्ट में तोड़ दोगे, एक पार्ट का अलग से निकाल दोगे, दूसरे पार्ट का अलग से। कंफर्टेबल है, क्लियर है सभी लोग? एक सवाल और करते हैं दोस्त। <clears throat> ये कोई रीजन है जिसमें मैग्नेटिक फील्ड है, क्रॉस में है, into the plane of paper है, कंफर्टेबल है? ये एक एल लेंथ की रॉड है, ये भी एक एल लेंथ की रॉड है। ये एंगल आपको कितना दे रखा है, 60 डिग्री दे रखा है। ये टर्मिनल ए, ये टर्मिनल बी। पूरे सेक्शन को आप वी स्पीड से नीचे लेके आ रहे हो। कितनी स्पीड से, वी स्पीड से नीचे लेके आ रहे हो। आपको एंड ए और बी के अबाउट ईएमएफ इंड्यूस बताना है।
कौन हाई पोटेंशियल होगा, ए या बी, ये भी बताना, और इंड्यूस ईएमएफ की वैल्यू भी बताना। शुरू हो जाओ, कैसे करोगे? तो देखो कैसे करोगे बच्चा पार्टी, सिंपल सी बात है कि ईएमएफ इंड्यूस का फॉर्मूला जो अपन लिखते हैं वो क्या लिखते हैं, B into V perpendicular into L effective. ये एल क्या होती है, इफेक्टिव लेंथ होती है इनिशियल और एंड पॉइंट को जोड़ने वाली। तो इनिशियल स्टार्टिंग और एंड पॉइंट को जोड़ने वाली लाइन क्या है ये बच्चा पार्टी, ये लाइन हो जाएगी। जैसे ही ये आप लाइन कंप्लीट करोगे आपको समझ में आएगा यार ये लेंथ एल है, ये लेंथ एल है, ये एंगल 60 डिग्री है, तो ये दोनों एंगल भी बराबर होंगे और 60 डिग्री के ही होंगे। तो तुम्हें ये समझ में आ जाएगा कि यार ये पूरा एक इक्विलेटरल ट्रायंगल ही तो फॉर्म हो रहा है, और इक्विलेटरल ट्रायंगल की तीनों ही साइड क्या होती हैं, बराबर होती हैं। तो ये वाली जो साइड होगी इसकी भी लेंथ कितनी हो जाएगी, एल हो जाएगी। कंफर्टेबल है। <clears throat> तो जो एल इफेक्टिव है उसकी वैल्यू स्मॉल एल ही पता चल गई। तो ई वी परपेंडिकुलर, ये जो वेलोसिटी है क्या बच्चा पार्टी परपेंडिकुलर ही है एल इफेक्टिव के, बिल्कुल है। तो वी परपेंडिकुलर वी के बराबर हो जाएगा और एल इफेक्टिव एल के बराबर हो जाएगा। तो ईएमएफ का मैग्नीट्यूड तो ये आ गई। अब डायरेक्शन कौन सा ए और बी में कौन सा हायर पोटेंशियल टर्मिनल होगा, सीधा क्या करना है, उंगलियां जो होंगी अपनी मैग्नेटिक फील्ड के डायरेक्शन में। मैग्नेटिक फील्ड कैसी है, इनटू द प्लेन है, तो magnetic field into the plane, अपनी उंगलियां कॉपी के अंदर डाल दो। अंगूठा किधर करोगे, वेलोसिटी की डायरेक्शन में, वेलोसिटी नीचे तो अंगूठा नीचे। पाम देखो किधर आ रहा है, इस साइड आ रहा है, किसके साइड आ रहा है, बी। तो बी तुम्हारा हाई पोटेंशियल टर्मिनल हो गया और ए लो पोटेंशियल टर्मिनल हो गया। मतलब इस पूरे तामझाम को हटा के अगर एक मैं बैटरी बनाना चाहूँ तो बैटरी अब की बार ऐसी बनेगी, ये एंड बी, ये एंड ए, और ईएमएफ इंड्यूस कितना होगा, बी वी एल। कंफर्टेबल है, क्लियर है? चलो एक सवाल और करते हैं। मान लो सेम ही question है, बस एंगल थीटा की वैल्यू 60 ना दे रखे, कोई सिर्फ थीटा के टर्म में ही question दे। ये कोई रीजन है जिसमें ये कोई वी शेप का स्ट्रक्चर है जिसका ये टोटल एंगल आपको थीटा दे रखा है, ठीक है। ये लेंथ भी एल लेंथ की थी, ये भी एल लेंथ का पोर्शन है। इस एंड को मैंने पी बोल दिया, इस एंड को क्यू बोल दिया। तो पी और क्यू के बीच में कितना ईएमएफ जनरेट होगा ये बताना है, और आप लोग को बताना है पी और क्यू के बीच में कितना ईएमएफ जनरेट होगा ये बताना है, और कौन सा हाई पोटेंशियल टर्मिनल होगा कौन सा लो, ये बताना है आपको। देखा जाए कैसा करोगे तो समझना बच्चा पार्टी, इसको कनेक्ट करने के लिए हमें एल इफेक्टिव निकालनी पड़ेगी। एल इफेक्टिव का पी और क्यू जो स्टार्ट और एंड पॉइंट है इनको कनेक्ट करने वाली लाइन ज्वाइन कर दे, यही एल इफेक्टिव होगी। अब समझना बच्चा पार्टी, अगर ये बिल्कुल मिडिल पॉइंट से खींचा है तो अगर ये टोटल एंगल थीटा था दोस्त, तो कितने प्रतिशत भारतीय ये मानते हैं कि ये आधा एंगल थीटा बाय टू होगा और ये आधा एंगल भी थीटा बाय टू ही होगा। अगर ये टोटल एंगल थीटा था तो ये हाफ एंगल भी थीटा बाय टू और ये वाला हाफ एंगल भी थीटा बाय टू होगा। क्लियर है? अब अगर बच्चा पार्टी में सिर्फ इतनी सी लेंथ की बात करूं तो आप जरा इस ट्रायंगल पे फोकस करेंगे थोड़ा। क्या ये सामने वाली साइड परपेंडिकुलर और ये हाइपोटेन्यूज है और ये angle half angle theta by two दे रखा है। अगर मैं इतने से ट्रायंगल के लिए बात करूं, ये ट्रायंगल के लिए बात करूं, तो ये परपेंडिकुलर, ये हाइपोटेन्यूज और ये angle theta by two. Sine theta perpendicular upon hypotenuse लिखते हो, तो साइन ऑफ ये एंगल कितना है, half of angle theta by two है, sine of theta by two. इस लेंथ को लेट से मैंने x बोल दिया, परपेंडिकुलर की वैल्यू x और हाइपोटेन्यूज कितना है, l के बराबर है, तो x की वैल्यू ये L times sine of theta by two आ जाएगी। ये तो सिर्फ इतनी लेंथ आई है, क्या ये लेंथ x है तो ये लेंथ भी x ही होगी। बाय सिमेट्री हमें पता है कि नीचे वाला पोर्शन ऊपर वाला पोर्शन बराबर ही है। तो जो आपकी इफेक्टिव लेंथ L है, क्या बच्चा पार्टी वो टू एक्स के बराबर है? मतलब L की वैल्यू आपके पास समझ में आ गई two L sine, L effective लिखो इसे, two L sine of theta by two आ गई। एक बार एल इफेक्टिव आ गई, क्या Motional EMF निकालना बहुत ही इजी हो गया। ईएमएफ इंड्यूस क्या B into V into L effective लिखते हैं, B into V perpendicular into L effective लिख देंगे।
ये तो दिया ही नहीं कि किस डायरेक्शन में जा रहे हैं। इसको अपन, इस सिस्टम को अपन किसी वी वेलोसिटी से ऐसे लेके जा रहे थे, तो वी परपेंडिकुलर तो वी के बराबर ही हो गया। मैग्नेटिक फील्ड आपको इस रीजन में बी दे ही रखी है, तो जो ईएमएफ इंड्यूस होगा उसकी वैल्यू आ जाएगी B into V. L effective की जगह two L sine of theta by two लिख देंगे, तो इंड्यूस ईएमएफ की value two B V L sine of theta by two आ। इस केस में इंड्यूस ईएमएफ की मैग्नीट्यूड कितना हो जाएगा, two B V L into sine of theta. अब बात आती है पी और क्यू में से कौन सा हाई पोटेंशियल टर्मिनल कौन सा लो। कुछ नहीं करना है, मैग्नेटिक फील्ड सीधा हाथ लेना है, उंगली अंगूठा 90 डिग्री पे, मैग्नेटिक फील्ड की डायरेक्शन में उंगलियां, अंगूठा वेलोसिटी की डायरेक्शन, वेलोसिटी देखो इधर है, अंगूठा इधर कर दिया, पाम देखो किधर जा रहा है ऊपर, तो पॉइंट पी क्या हो जाएगा, हाई पोटेंशियल टर्मिनल हो जाएगा, ये एच पी हो जाएगा और ये लो पोटेंशियल। मतलब इस पूरे ताम झाम को हटा के अगर एक मैं सिंगल बैटरी बनाऊं तो कुछ ऐसी बैटरी बनेगी, ये पॉइंट पी रहेगा, ये पॉइंट क्यू रहेगा, और जो इसमें ईएमएफ जनरेट होगा उसकी value two B V L sine of theta by two के बराबर, two B V L sine of theta by two के बराबर। आई होप यहाँ तक सभी बच्चे कंफर्टेबल होंगे, क्लियर होंगे। जल्दी बताइए, पक्का बताइए, सच्चा बताइए, सारे बताइए। कंफर्टेबल है दोस्त सभी बच्चे, हंड्रेड परसेंट, एक नंबर, आगे बढ़ जाएं। <clears throat> अब Motional EMF को, रॉड को किसी रजिस्टर से कनेक्ट करके आपसे करंट वगैरह भी पूछी जा सकती है, उसकी भी बात कर लेते हैं। एक ही तरीके का question आएगा। ये समझना बच्चा पार्टी, कंडक्टिंग रेल रॉड्स हैं। कैसी हैं? कंडक्टिंग रेल रॉड्स हैं। इनके दोनों एंड्स को मैंने यहाँ पे कनेक्ट कर दिया एक रेजिस्टेंस आर से। यहाँ पे बच्चा पार्टी मैंने ये एक रॉड है, इसको बच्चा पार्टी मैं इस रीजन में मूव करा रहा हूँ। इस रीजन में कुछ मैग्नेटिक फील्ड है क्रॉस में, पूरे रीजन में मैग्नेटिक फील्ड है क्रॉस में into the plane of paper. ये रॉड जो है किसी वेलोसिटी v से मूव कर रही है और ये जो गैप है इसकी लेंथ कितनी है, L है। आपसे पूछा क्या क्या है question में, find first part EMF across rod, इस रॉड के अक्रॉस ईएमएफ कितना जनरेट होगा। Second, current in resistor, third part force required to pull the rod with constant velocity. Force कितना लगाना पड़ेगा इस रॉड को कांस्टेंट वेलोसिटी से चलाने के लिए। फोर्थ, पावर डेसिपिटेटेड, इस प्रोसेस में कितना पावर लॉस हो रहा। तो कैसे करेंगे इस सवाल को, पहले समझते हैं दोस्त। क्या होगा बच्चा पार्टी, इस रॉड को आप कुछ फोर्स F लगा के मान लो खींच रहे हो और उसकी वजह से ये v वेलोसिटी से चल रही है। अगर इसकी वेलोसिटी v है, magnetic field into the plane of paper है, तो क्या इसके अक्रॉस एक ईएमएफ जनरेट होगा फर्स्ट पार्ट में, जिसकी value B into V perpendicular into L effective लिखते हैं। <clears throat> यहाँ से मैग्नेटिक फील्ड का मैग्नीट्यूड B है, वेलोसिटी कितनी है V परपेंडिकुलर V ही और L इफेक्टिव L के बराबर है। तो ईएमएफ जो जनरेट हो रहा है वो BVL हो रहा है। फर्स्ट पार्ट क्लियर है। ईएमएफ अगर BVL का जनरेट हो रहा है तो तुम्हें अब ये देखना पड़ेगा कौन सा हाई पोटेंशियल टर्मिनल है, कौन सा लो पोटेंशियल। तो मैग्नेटिक फील्ड कैसी है इस पूरे रीजन में, इनटू द प्लेन क्रॉस में है। तो मैग्नेटिक फील्ड की डायरेक्शन में उंगलियां, अंगूठा वेलोसिटी की डायरेक्शन देखो, वेलोसिटी इधर, अंगूठा इधर, उंगलियां into the plane of paper, palm देखो किधर जा रहा है, ऊपर। तो ये बात समझ में आती है कि ये हाई पोटेंशियल टर्मिनल हो जाएगा और ये लो पोटेंशियल टर्मिनल। ऐसा होते ही या इस पूरे सर्किट को इफेक्टिवली अपन ऐसा ड्रॉ कर सकते हैं।
ये जो रॉड थी जो Motional EMF कर रही थी, इसको रिप्लेस करके एक बैटरी बना दी आपने, जिसमें ईएमएफ जो आ रहा है वो कितना आ रहा है, बी वी एल का ईएमएफ जनरेट हो रहा है, हाँ या ना। इस रॉड को हटा के क्या मैं एक बैटरी लगा सकता हूँ इक्विवेलेंट दिखाने के लिए? बिल्कुल दिखा सकते हैं। तो अगर ऐसी बैटरी है तो क्या इस सर्किट में कुछ करंट भी फ्लो होगी, कुछ आई करंट फ्लो होगी क्या बच्चा पार्टी? अगर मैं सेकंड पार्ट के आंसर की बात करूं तो करंट हमारी भारतीय संस्कृति में ईएमएफ अपॉन रेजिस्टेंस बताया गया है, वोल्टेज अपॉन रेजिस्टेंस। वोल्टेज कितना है, बीवीएल का है अपॉन रेजिस्टेंस। तो सेकंड पार्ट का आंसर आ गया, करंट इन द रेजिस्टेंस कितना आएगा, B V L upon R का, तो करंट फ्लो करेगा। EMF अक्रॉस द रॉड देख लिया, करंट इन द रेजिस्टर देख लिया। अब थर्ड पार्ट आता है force required to pull the rod with a constant velocity. क्यों ये एक्सटर्नल फोर्स लगाना पड़ेगा इसे कांस्टेंट वेलोसिटी से चलाने के लिए, पहले इस बात को समझ। बच्चा पार्टी, इस रॉड में जैसे ही करंट फ्लो होगा एक, तो नेक्स्ट पेज पे देखते हैं, इस पूरे रीजन में मैग्नेटिक फील्ड है, ये रॉड है जो कि किसी वी वेलोसिटी से मूव कर रही है और इसके मूव करने की वजह से एक Motional EMF हो रहा है, उस Motional EMF की वजह से एक करंट फ्लो हो रही है सर्किट में। तो ये करंट घूम के आएगी और इसमें भी जाएगी क्या? तो इस रॉड में भी देखो ये करंट इस तरीके से ही घूम रही होगी, तो इस रॉड में भी क्या करंट आई फ्लो हो रही है? और क्या मैग्नेटिज्म चैप्टर में हमने पढ़ा था, एक करंट कैरिंग वायर अगर मैग्नेटिक फील्ड में रखा हो तो उस पर फोर्स लगता है बी आई एल का। एक करंट कैरिंग वायर अगर मैग्नेटिक फील्ड में रखा हो तो उस पर एक फोर्स लगता है, magnetic force B I L का लगता है। मैग्नेटिक इफेक्ट्स ऑफ करंट, इससे पहले वाले चैप्टर में आपने पढ़ा होगा ये फॉर्मूला। तो एक मैग्नेटिक फोर्स लगेगा, उस मैग्नेटिक फोर्स की डायरेक्शन देखो कितनी आएगी। मैग्नेटिक फील्ड फोर्स की डायरेक्शन कैसे निकालते हैं? उंगलियां मैग्नेटिक फील्ड की डायरेक्शन में, अंगूठा करंट की डायरेक्शन में, पाम क्या दे देता है, डायरेक्शन ऑफ मैग्नेटिक फोर्स। तो जैसे ही इसमें करंट फ्लो करेगा बच्चा पार्टी, इस वायर रॉड पे एक फोर्स लगेगा, मैग्नेटिज, मैग्नेटिक फोर्स।
F B. क्या ये मैग्नेटिक फोर्स इसकी वेलोसिटी को कम करना, वेलोसिटी इधर है, मैग्नेटिक फोर्स इधर लग रहा है, क्या कम करना चाहेगा? बिल्कुल। तो हम चाहते हैं कि कांस्टेंट वेलोसिटी से मूव होता रहे, इसके लिए हम क्या करेंगे, एक एक्सटर्नल फोर्स लगा देंगे सेम डायरेक्शन, और उससे इतने ही मैग्नीट्यूड का लगाएंगे जितना मैग्नेटिक फोर्स लग रहा है। एक्सटर्नल फोर्स एफ इतने सेम मैग्नेटिक फील्ड जितने मैग्नेटिक फोर्स जितने मैग्नीट्यूड का लग रहा था उतना ही मैग्नीट्यूड का एक एक्सटर्नल फोर्स लगा देंगे। इससे क्या होगा, दोनों फोर्सेस बैलेंस हो जाएंगे। दोनों फोर्सेस अगर बैलेंस हो गए तो क्या कोई भी डी एक्सेलरेशन आएगा? नहीं आएगा। ये रॉड एक कांस्टेंट स्पीड से चल पाएगा। तो चूंकि हमसे ये पूछा गया है कि कितना एक्सटर्नल फोर्स लगा दे, हमसे question में पूछा है force required to pull the rod with constant velocity. अब समझ में आया ये फोर्स क्यों रिक्वायर्ड है कांस्टेंट वेलोसिटी से चलाने के लिए? इसलिए रिक्वायर्ड है कि भले ही हमें दिखे ना, लेकिन एक मैग्नेटिक फोर्स जैसे ही इसमें करंट फ्लो करेगी, एक मैग्नेटिक फोर्स अपोजिट डायरेक्शन में लगेगा। इस मैग्नेटिक फोर्स को कैंसिल करने के लिए एक एक्सटर्नल फोर्स लगाना पड़ेगा जिसका magnitude B I L that is magnetic force के बराबर होगा। <clears throat> तो इस फोर्स की वैल्यू निकाल देते हैं। <clears throat> Magnitude of force, magnetic field तो बी है। क्या करंट की वैल्यू अभी एक मिनट पहले निकाली थी B V L upon R, put कर दो इंटू एल। तो जो फोर्स लगेगा इस पे वो B square L square V by R, इतना मैग्नेटिक फोर्स आपको लगाना पड़ेगा उस रॉड को कांस्टेंट स्पीड से चलाने के। कंफर्टेबल है? तो ये हो गया third part of the question. Fourth है पावर डेसिपिएटेड। तो पावर का फॉर्मूला बचपन में कितने बच्चे फोर्स इंटू वेलोसिटी पढ़ चुके हैं, एफ डॉट वी, हम भी पढ़ चुके हैं। तो बस फोर्स को वेलोसिटी से मल्टीप्लाई कर दो। फोर्स कितना था, बी स्क्वायर, आपके ऊपर सामने ही लिखा है formula, B square L square V upon R into velocity और कर दिया। तो जो पावर डेसिपिएशन हो रहा होगा वो B square L square V square by R हो रहा होगा। तो पावर डेसिपिएशन का फॉर्मूला, पावर का formula B square L square V square by R हो गया। Force B square L square into V by R हो गया। करंट की वैल्यू कितनी है, B V L upon R. E M F कितना जनरेट हो रहा है, बी। तो ये एक सबसे बड़ा question जो आपको सिलेबस में पूछा जा सकता है वो मैंने तुम्हें करा दिया। अब कुछ भी नहीं बचता इसमें। कुछ छोटे मोटे सवाल और हैं, जरा प्रैक्टिस करना है तो कर लो। इस question का आंसर बताओ। Conducting rod A B of length one metre.
ये लेंथ आपको 1 मीटर दे रखी है। Is moving in a with a velocity 4 meter per second, making an angle 30 degree with its length A in a uniform magnetic field 2 Tesla in the direction perpendicular to the plane, then VA minus potential difference तुम्हें बताना है, EMF जनरेटेड बताना है। तो बच्चा पार्टी समझना, अगर ये किसी एंगल पे जा रहा है तो क्या हम V परपेंडिकुलर निकाल सकते हैं? अगर ये एंगल यहाँ से 30 डिग्री दे रखा है तो क्या V sin 30 होगा? वेलोसिटी कितनी है? 4, sin 30 कितना होता है? हाफ, तो 2 मीटर पर सेकेंड आ जाएगा आपका V परपेंडिकुलर। सिमिलरली एक कंपोनेंट अलोंग द रॉड भी आएगा जिसे V पैरेलल कहेंगे, जिससे हमें कोई मतलब भी नहीं है, जिसकी वैल्यू V cos 30 हो। तो जो EMF जनरेटेड होता है क्या वो B into V perpendicular into L होता है? <clears throat> मैग्नेटिक फील्ड कितनी है? 2 टेस्ला। V परपेंडिकुलर कितना है? 2, लेंथ कितनी है? 1। तो EMF जो आ गया वो 4 वोल्ट का आ गया। अब तुम्हें पता करना पड़ेगा कि VA माइनस VB होगा या VB माइनस VA होगा। तुम्हें ये पता करने के लिए तुम्हें पता करना पड़ेगा कि कौन सा हाई पोटेंशियल, जो भी हायर पोटेंशियल होगा उसमें से माइनस करते हैं। तो ये A है, ये B है, magnetic field into the plane, उंगलियां अंदर की तरफ, V परपेंडिकुलर ऊपर, तो पाम देखो किधर आ रहा है, A। तो ये जो A टर्मिनल हो गया ये आपका हायर पोटेंशियल टर्मिनल हो गया, ये लोअर पोटेंशियल। A अगर हायर पोटेंशियल टर्मिनल है तो VA minus VB, potential difference क्या लिखोगे? जो हायर टर्मिनल पे होता है उसमें से माइनस करते हो। VA माइनस VB की वैल्यू कितनी आ गई है? 4 वोल्ट आ गई है। तो VA minus VB is equal to 4 volt, that is option number 2 is the correct choice for the given question. I hope यहाँ तक सभी बच्चे कंफर्टेबल होंगे, क्लियर होंगे। जल्दी बताइए, पक्का बताइए, सच्चा बताइए, सर बताइए। क्या एक इसी सेम कंसेप्ट पे अभी थोड़ी देर पहले सवाल कराया, अब ये न्यूमेरिकल फॉर्म में सॉल्व करो। पूछा क्या है, shown in the figure a metal rod make contact with the complete the circuit, the circuit is perpendicular to the magnetic field. Magnetic field का मैग्नीट्यूड दे रखा है आपको, रेजिस्टेंस दे रखा है 3 ohm, force need to move the rod as indicated with a constant speed of 2 metre. Question में पूछा क्या है बच्चा पार्टी, फोर्स नीडेड, इस रॉड को कांस्टेंट स्पीड से मूव कराने के लिए कितना फोर्स लगाना पड़ेगा। तो फोर्स कितना लगाना पड़ेगा इसके लिए अभी थोड़ी देर पहले फॉर्मूला डिराइव कराया था, B square L square V by R.
यही आया था force needed to move it with a constant velocity. मान लो ये फॉर्मूला भूल जाओ तो क्या magnetic force on the rod B I L, किसी मैग्नेटिक फील्ड में करंट कैरिंग रॉड पे फोर्स जो लगता है बी आई एल, ये ध्यान रखोगे। <clears throat> ये रॉड मूव कर रही है तो इसमें कुछ ई एम एफ जनरेट हो रहा होगा, वो बी वी एल का हो रहा होगा। ये भी पढ़ा है Motional EMF में बी वी एल का। मैग्नेटिक फील्ड वेलोसिटी लेंथ सब परपेंडिकुलर है तो मैग्नेट जो ई एम एफ जनरेट होगा बी वी एल का होगा। क्या बच्चा पार्टी करंट की वैल्यू E M F upon resistance कहते हैं, तो current B V L upon R हो जाएगा। इस फॉर्मूले में पुट कर दो फोर्स का फॉर्मूला, अगर भूल गए होगे तो तुरंत डिराइव हो जाएगा। करंट की जगह B V L upon R into L, बस वैल्यूज पुट कर दो सारी। बी कितना है 0.15 इंटू 0.15 इंटू वेलोसिटी कितनी है 2, लेंथ कितनी है बच्चा पार्टी 50 सेंटीमीटर, लेंथ कितनी दे रखी है 50 सेंटीमीटर दे रखी है, 50 सेंटीमीटर मतलब मीटर में हाफ मीटर, तो लेंथ की जगह हाफ <clears throat> अपॉन रेजिस्टेंस कितना दे रखा है बच्चा पार्टी 3 ओम दे रखा है, इंटू लेंथ और था मतलब एक हाफ और आएगा बाहर। तो देखो बच्चा पार्टी 0.15 से काट दोगे तो 2 आ जाएगा, इस 2 से ये 2 कट जाएगा तो फोर्स आ जाएगा 0.15 बाय 2 इंटू 2 कितना हो जाएगा 4, तो पंद्रह बटा दो सात, zero point three seven four five. पंद्रह बटा चार को क्या लिख दोगे 3.75 लिख दोगे into ten to the power minus two. Three point seven five into ten to the power minus two will be your final answer. I hope यहाँ तक सभी बच्चे कंफर्टेबल होंगे एंड क्लियर। चलो एक सवाल और हो गया सेम कंसेप्ट पे। Figure show a metal rod PQ which makes contact with complete the circuit. The circuit is perpendicular to the magnetic field. B is equal to 1 Tesla. Magnetic field दे रखी है आपको, रेजिस्टेंस दे रखी है, force required to, again force पूछा है, फोर्स कितना होता है बी आई एल होता है। मैग्नेटिक फील्ड में रखे हुए किसी भी वायर पे फोर्स बी आई एल लगता है।
करंट क्या लिखोगे? Motional EMF that is B V L upon resistance into length L कर दोगे। वैल्यूज पुट कर दो। मैग्नेटिक फील्ड कितनी है बच्चा पार्टी? बी की वैल्यू वन है इंटू वन, वेलोसिटी कितनी है? टू है, लेंथ कितनी है? ये भी वन मीटर है, रेजिस्टेंस कितनी है बच्चा पार्टी? टू है, लेंथ कितनी है? वन है। तो देखो सब कट जाएगा, आंसर कितना आ जाएगा? One newton. That is option number three is the correct choice for the given question. I hope यहाँ तक सभी बच्चे कंफर्टेबल हों और क्लियर हों भन्नाट लेवल पे। अब आते हैं नेक्स्ट टॉपिक पे, दैट इज रोटेशनल ईएमएफ। अभी तो क्या कर रहे थे, रॉड को सिर्फ और सिर्फ ट्रांसलेट कर रहे थे, ऐसे ऐसे कुछ भी, किसी भी शेप को सिर्फ ट्रांसलेट कर रहे थे। अब हम क्या करेंगे, शेप्स को रोटेट करेंगे और रोटेशन की वजह से जो ईएमएफ जनरेट होगा उसे रोटेशनल ईएमएफ कहते हैं। तो लेट्स से ये कोई रॉड है जिसको मैं इस पॉइंट के अबाउट रोटेट कर रहा हूँ, रॉड लेंथ ए बी। तो इन दोनों एंड के अबाउट जो पोटेंशियल डिफरेंस जनरेट होगा ए और बी के अक्रॉस, वो कितना होगा? Half B omega. ओमेगा क्या है? एंगुलर वेलोसिटी जिससे आप रॉड को घुमा रहे हो। आपको दोनों एंड बी और ए दोनों एंड की क्या डिस्टेंस दे रखी है हिंज पॉइंट से? जिस पॉइंट के अबाउट रोटेट करा रहे हो उससे दोनों एंड की क्या डिस्टेंस दे रखी है? बी पॉइंट की डिस्टेंस एक्स बी है, ए पॉइंट की डिस्टेंस एक्स ए है। तो simply half B omega X B square minus X A square, ये आपका Motional EMF का कंफर्टेबल है, क्लियर है। तो जिस पॉइंट के अबाउट घुमाओगे half B omega into X B square minus X A square आपका ईएमएफ जनरेटेड का। अब तुम्हें ये पता करना है कि कौन सा हायर पोटेंशियल टर्मिनल है, कौन सा लोअर। उसके लिए बहुत सिंपल सा तरीका है, समझो बच्चा पार्टी। अगर ये मान लो रॉड इस तरीके से घुमा रहे हो, एरो का सेंस देख रहे हो, मतलब ये वाला जो रॉड होगा, ये वाला एंड जो होगा वो नीचे जा रहा होगा और ये एंड एंड ऊपर जा रहा होगा। एक बार पता चल गया तुम्हें कि ये एंड नीचे जा रहा है, तो यहाँ से लेके यहाँ का जो सिस्टम है, ये एक, तुम एज्यूम कर लो कि ये एक रॉड है जो नीचे जा रही है, बस उसके बाद हैंड रूल जैसे लगाते थे। मैग्नेटिक फील्ड कैसी है? डॉट में बाहर, वेलोसिटी किधर है रॉड के नीचे, तो अंगूठा नीचे, मैग्नेटिक फील्ड बाहर, अंगूठा नीचे, पाम देखो किधर आया, इधर। ये वाला टर्मिनल क्या हो जाएगा? हाई पोटेंशियल सेंटर, और ये वाला लोअर पोटेंशियल हो जाएगा।
सिमिलरली जब तुम इस एंड के लिए तुम देखोगे तो तुम्हें समझ में आएगा कि ये वाला इतना सा पोर्शन जो है ये ऊपर जा रहा है, तो वेलोसिटी की डायरेक्शन में अंगूठा, मैग्नेटिक फील्ड बाहर है तो उंगलियां बाहर, मैग्नेटिक और वेलोसिटी की डायरेक्शन में अंगूठा, पाम किधर आ रहा है। इस वाले एंड के लिए भी तुम देखोगे तो ये हाई पोटेंशियल हो जाएगा, ये लो पोटेंशियल। तुम कह सकते हो जो सेंटर होगा जिस पॉइंट के अबाउट घूम रही है वो हायर पोटेंशियल पे होगा, ये एंड भी लोअर पोटेंशियल पे होगा और ये एंड भी लोअर पोटेंशियल। कंफर्टेबल है, क्लियर है? अब इस पे मैंने कुछ सवाल दिए हैं <clears throat> वो तुम्हें सॉल्व करने। जैसे ये रॉड है, एक मिनट रुकना बच्चा पार्टी, जरा फिगर थोड़ा सही कर लूँ मैं। ये रॉड है जिसे मिड पॉइंट के अबाउट घुमा रहे हैं। ये पॉइंट ए, ये बी और जो मिड पॉइंट है उसे सी बोल दिया। ये लेंथ एल बाई टू, ये लेंथ भी L by two. First part में potential difference between point A और बी। सिंपली समझना बच्चा पार्टी, जिन पॉइंट के बीच में पोटेंशियल डिफरेंस पूछा होता है, ठीक है, तुम्हें क्या करना है, बस उन पॉइंट की डिस्टेंस पुट कर देनी है। डिस्टेंस कहाँ से देखोगे, हिंज पॉइंट से देखो। तो जैसे ए और बी के बीच में पोटेंशियल डिफरेंस निकालना है तो half B omega A B, distance यहाँ पे फॉर्मूला आ जाएगा, डिस्टेंस ए बी लिखा है तो X A square minus X B square लिख दोगे। किन दो पॉइंट ए और बी, तो पॉइंट ए की डिस्टेंस ले लो सेंटर से और पॉइंट बी की डिस्टेंस ले लो सेंटर से। तो फॉर्मूला अगर मैं पुट करूंगा तो half B omega X A, X A क्या एल बाई टू है और एक्स बी भी क्या एल बाई टू का हो, या सॉल्व कर लोगे जीरो आ जाएगा। तो इस रॉड को अगर घुमा रहे हो तो ए और बी पॉइंट के अक्रॉस जो नेट पोटेंशियल डिफरेंस आएगा कितना आएगा, जीरो। अब मान लो वी ए सी निकालना है, potential difference across terminal A और सी, इन दो रॉड टर्मिनल के अक्रॉस, तो फॉर्मूला लिखोगे half B omega X A square minus X C square लिख दोगे। वी ए सी किन दो पॉइंट के बीच में पोटेंशियल डिफरेंस निकालना है, ए और सी के, तो फॉर्मूले में भी जो डिस्टेंस आएगी पॉइंट ए और सी की आएगी, X A square minus X C square लिख दोगे। अब जहां से घुमा रहे हो वहां से ए की डिस्टेंस के एल बाई टू है, सी पॉइंट की डिस्टेंस देखो, यहीं से इसी पॉइंट के अबाउट रोटेट कर रहे हो तो सी की दूरी, मतलब जिस पॉइंट से रोटेट कर रहे हो क्या वहीं पे सी है, मतलब सी की दूरी क्या है, जीरो, तो एक्सी कितनी हो जाएगी, जीरो हो जाएगी। ये बात समझ में आई। पोटेंशियल डिफरेंस अक्रॉस एसी पूछा था इस फॉर्मूले में, जिस जो दिन पॉइंट, जिन दो पॉइंट के बीच में पोटेंशियल डिफरेंस पूछा, जैसे ए और सी के बीच में पूछा है तो फॉर्मूले में X A square minus X C square, ये दोनों डिस्टेंसेस कहाँ से लेते हैं, जिस हिंज पॉइंट के अबाउट, जिस पॉइंट के अबाउट रोटेट करा रहे होते हैं, तो इसके अबाउट रोटेट करा रहे हो, इससे ए पॉइंट की दूरी कितनी है, एल बाई टू, तो पुट कर दी एल बाई टू। इससे सी पॉइंट की दूरी क्या है, सी क्या इस हिंज पॉइंट पे ही है, तो सी की दूरी इससे क्या है, जीरो, तो दूरी क्या है, जीरो, पुट कर दी, सॉल्व कर लिया, आंसर आ जाएगा B omega L square by eight. तो ए और सी इन दो पॉइंट के बीच में जो पोटेंशियल डिफरेंस है B omega L square by eight का है। सिमिलरली बी सी, बी और सी के बीच में ईएमएफ पूछा है, फॉर्मूला आ जाएगा हाफ बी ओमेगा, किन दो पॉइंट है, बी और सी है, तो एक्स बी स्क्वायर, बी है तो एक्स बी स्क्वायर, फिर सी है तो माइनस एक्स सी स्क्वायर। अब बी पॉइंट की दूरी हिंज पॉइंट से, जिस पॉइंट से रोटेट कर रहे हो उस पॉइंट से बी पॉइंट की दूरी देखो कितनी है, या बी पॉइंट जिस जहां से रोटेट कर रहे हो वहां से एल बाई टू दूरी पे है, तो यहाँ पे एक्स बी की जगह एल बाई टू का होल स्क्वायर लिख दो, X C square. C point जहां से रोटेट कर रहे हो वहां से सी पॉइंट क्या जीरो दूरी पे है, उसी पॉइंट पे सी है, जहां रोटेट कर रहे हो उसी पॉइंट पे ही सी है क्या, तो सी की दूरी जीरो है, तो इस फॉर्मूले में एक्स सी की जगह जीरो पुट कर देंगे, सॉल्व कर लेंगे, आंसर आ जाएगा B omega L square by eight. तो जिन दो पॉइंट के बीच में तुम्हें पोटेंशियल डिफरेंस निकालना है इस फॉर्मूले में वो दो पॉइंट की वैल्यू पुट कर दो, उन दो पॉइंट की डिस्टेंसेस पुट कर दो। डिस्टेंसेस कहाँ से होंगे, जहाँ से तुम रोटेट कर रहे हो। जैसे फर्स्ट केस में पोटेंशियल डिफरेंस बिटवीन ए और बी पूछा था, तो जहाँ से रोटेट कर रहे हो वहाँ से ए की दूरी कितनी है, एल बाई टू पुट कर दी। जहाँ से रोटेट कर रहे हो वहाँ से बी पॉइंट की भी दूरी कितनी है, एल बाई टू पुट कर दिया। तो फर्स्ट केस में जब सॉल्व किया तो आंसर जीरो आया। इसी तरह सेकंड को सॉल्व किया, थर्ड को सॉल्व किया। मान लो ये question है, ये एक रॉड है जिसको एक एंड के अबाउट घुमा रहे हो, तो potential difference across A B पूछा गया है, half B omega X B square minus X A square लिख दोगे। एक्स बी एक्स ए क्या है, distance of point from हिंज पॉइंट जहां से रोटेट करा रहे हैं, जहां से रोटेट करा रहे हैं वहां से बी और ए की डिस्टेंस लिखते हैं, half B omega X B. यहां से इस पॉइंट के अबाउट हिंज करा, ये हिंज पॉइंट है, इसके अबाउट रोटेट करा रहे हो, इसके अबाउट, तो यहां से बी पॉइंट की दूरी क्या total length of the rod L के बराबर है, तो एक्स बी की जगह एल पुट कर देंगे, माइनस एक्स। जहां से हिंज है, जहां पे हिंज है, जिस पॉइंट के अबाउट रोटेट करा रहे हो, क्या वो ए पॉइंट वहीं पे लाई कर रहा है? मतलब जहां से रोटेट, जिस पॉइंट के अबाउट रोटेट कर रही है रॉड, एक्स ए पॉइंट वहीं पे है, मतलब एक्स ए की डिस्टेंस क्या जीरो है, एक्स ए की वैल्यू जीरो आ गई। जो potential difference across point A B आ जाएगा वो कितना आ जाएगा, half B omega L square. Comfortable है दोस्त, क्लियर है? एक नंबर जहर level. Potential difference across length A C पूछा गया है, ठीक है। इस पॉइंट के अबाउट तुम हिंज करा रहे हो, रोटेट करा रहे हो, तो वो हाफ बी ओमेगा, एक पॉइंट तो सी है तो एक्स सी स्क्वायर, दूसरा पॉइंट ए है तो एक्स ए स्क्वायर। क्या ये पोटेंशियल डिफरेंस का फॉर्मूला आएगा? पुट करते हैं value half B omega X C. ये पॉइंट जहां से हिंज करा रहे हो, हिंज पॉइंट से क्या एल दूरी पे है? सी पॉइंट जहां पे हिंज है, जिस पॉइंट के अबाउट रोटेट कर रही है, वहां से क्या टोटल एल दूरी पे है ये सी पॉइंट? तो एक्सी की जगह तो एल पुट कर दोगे। जिस पॉइंट के अबाउट ये रॉड रोटेट कर रही है वहां से ये ए पॉइंट क्या एल बाई थ्री डिस्टेंस पे है question के मुताबिक, तो ए की जगह एल बाई थ्री पुट कर देंगे, सॉल्व कर लेंगे, आंसर आ जाएगा, कितना आ जाएगा, half B omega L square minus L square by nine. Answer आ जाएगा half B omega nine L square minus L square by nine. Solve कर लेंगे तो B omega eight L square by nine और हाफ पहले से तक कट जाएगा, फोर आ जाएगा, आंसर आ जाएगा four by nine B omega L square.
Four by nine B omega. तो क्या रोटेशन के केस में कर लोगे? कुछ नहीं करना है, जो भी पॉइंट हिंज है, मतलब जिस पॉइंट के बाद रोटेट घुमा रही है, जिन दो पॉइंट के बीच में पोटेंशियल डिफरेंस पूछी है, बस उन दोनों पॉइंट की डिस्टेंसेस आपको हिंज पॉइंट से लिख देनी है। जैसे यहाँ पे potential difference between point C and A पूछा था, तो सी पॉइंट की डिस्टेंस हिंज से कितनी थी, टोटल एल दूरी पे था, और जो ए पॉइंट है वो हिंज जहाँ से रोटेट कर रहा है वहाँ से कितनी दूरी पे था बच्चा पार्टी, ये एल बाई थ्री दूरी पे था। एक्स ए की जगह एल बाई थ्री पुट कर दिया, एक्स सी की जगह एल पुट कर दिया, बाकी तो फॉर्मूले में बस वैल्यू पुट करके आंसर ही सॉल्व निकाला है। क्लियर है दोस्त? <clears throat> सॉल्व करेंगे दोस्त। एक conducting rod AC of length four L, A से सी तक की लेंथ टोटल कितनी है, फोर एल है। Is rotated ang-, with angular velocity omega about a point O in a uniform magnetic field be directed into the plane of the paper. If AO, question में कह रहे हैं if AO, ये लेंथ जो है A से O की, वो लेंथ L है, एंड OC, ये लेंथ कितनी है दोस्त, थ्री एल है। Then the potential difference across A और C, इन दोनों पॉइंट के अक्रॉस पोटेंशियल डिफरेंस पूछा है। <clears throat> कैसे करोगे भाई? सी पॉइंट की दूरी कितनी है, हिंज जहां से रोटेट करा रहे हो वहां से सी पॉइंट की दूरी कितनी है, थ्री एल है, पुट कर दो। जहां से रोटेट करा रहे हो वहां से दूसरा जो पॉइंट है ए पॉइंट, उसकी दूरी कितनी है, एल। फॉर्मूले में बस वैल्यू पुट कर दो, मैग्नीट्यूड ऑफ ईएमएफ आ जाएगा half B omega, three L square कितना हो जाएगा, nine L square minus L square, तो B omega by two, nine L square minus L square कितना हो जाएगा, एट एल स्क्वायर, काटा पेटी चार, आंसर आ गया four times B omega L square. कौन सा ऑप्शन चेक करोगे? क्या बच्चों का खेल लगने लगे हैं ये सब सवाल? Half B omega X final square minus X initial square लगा देना है। तो एक पॉइंट सी था, सी पॉइंट की हिंज से डिस्टेंस कितनी थी, थ्री एल, तो एक जगह थ्री एल एक बार पुट कर दिया और एक बार जो ए पॉइंट है उसकी डिस्टेंस हिंज से कितनी थी, एल, वो उसकी जगह एल पुट कर दिया, सॉल्व कर लिया आंसर। ये सॉल्व करेंगे तो ये डिस्क है जो रोटेट कर रही है, metallic wheel of radius L and eight spokes, इसमें कितनी स्पोक्स हैं, आठ। Is rotated in a uniform magnetic field as shown. The motional EMF across the center and rim.
सेंटर और रिम के बीच में। देखो बच्चा पार्टी, किसी भी एक रॉड के अक्रॉस जो पोटेंशियल डिफरेंस आएगा वही सभी रॉड के अक्रॉस आ रहा होगा, तो वही सेंटर और रिम के अक्रॉस पोटेंशियल। ध्यान देना बच्चा पार्टी, इस तरीके के सवाल बेवकूफ बनाने के लिए पूछे जाते हैं। यहाँ पे एट स्पोक लिख दिया, आठ के आठ सौ भी लिख देता, आठ सौ के आठ हजार के अस्सी हजार भी लिख देता ना, तेरा घर जाएगा इसमें, अस्सी हजार भी लिख देता ना तो भी कोई फर्क नहीं पड़ता। जितना एक रॉड में ईएमएफ जनरेट होगा उतना ही सभी रॉड में ईएमएफ जनरेट होगा। ये वाले पॉइंट्स और ये वाले पॉइंट्स सारे के सारे के अक्रॉस सेम पोटेंशियल डिफरेंस है, तो जो एक रॉड के अक्रॉस पोटेंशियल डिफरेंस आएगा वही नेट पोटेंशियल डिफरेंस होगा सेंटर और रिम के बीच में, चाहे या आठ हो, अस्सी हो या अस्सी हजार हो, कोई फर्क नहीं पड़ता नंबर ऑफ स्पोक से। सेंटर में और रिम के बीच में जो पोटेंशियल डिफरेंस आएगा वो हमेशा जो एक रॉड के अक्रॉस आएगा वही आंसर होगा, बिकॉज जितनी भी रॉड है सब में सेम पोटेंशियल डिफरेंस आया, तो सभी के अक्रॉस किसी भी रास्ते जाओ क्या पोटेंशियल डिफरेंस की वैल्यू सेम आएगी? बिल्कुल सेम आएगी। अरे एक तरीके ऐसा समझो ना, खूब ढेर सारी बैटरी पैरेलल में लगी हुई है भाई, ये एक बैटरी हो गई, दूसरी ये बैटरी हो गई, तीसरी ये हो गई, सारी कैसे लगी है? पैरेलल में। पैरेलल में पोटेंशियल डिफरेंस क्या रहता है? सेम रहता है। तो जो एक रॉड के अक्रॉस पोटेंशियल डिफरेंस आएगा वही रिम और सेंटर के बीच का पोटेंशियल डिफरेंस होगा। अब तुम इसमें आ-, आठ स्पोक लगाओ, अस्सी लगाओ या अस्सी हजार लगाओ, कोई फर्क नहीं पड़ता। और एक रॉड के अक्रॉस जो पोटेंशियल डिफरेंस आएगा, क्या सबको पता है half B omega L square लिख सकते हैं। एक रॉड या एक स्पोक के अक्रॉस जो पोटेंशियल डिफरेंस आएगा half B omega L square आएगा, तो यही सेंटर और रिम के अक्रॉस का पोटेंशियल डिफरेंस आएगा। आप कितनी भी स्पोक लगा ले ये चेंज नहीं होगा, बिकॉज जितनी भी स्पोक्स लगा रहे हो, जितनी भी बैटरी लग रही है, बन रही है, सबकी सब पैरेलल में कनेक्टेड है और पैरेलल में पोटेंशियल सेम रहता है, तो सभी के across half B omega square रहेगा। तो तुम कह सकते हो सेंटर और रिम के बीच के जो पॉइंट्स हैं, सेंटर और रिम के अक्रॉस जो पोटेंशियल डिफरेंस रहेगा वो A half B omega L square. तुम आठ के अस्सी लगा लो, अस्सी हजार स्पोक्स लगा लो, तो भी इसकी वैल्यू चेंज नहीं होगी, तो भी उससे कोई फर्क नहीं पड़ेगा। जो एक स्पोक के अक्रॉस पोटेंशियल डिफरेंस होगा वही सभी के अक्रॉस होगा, सभी की सभी पैरेलल में कनेक्टेड है, उस वजह से पोटेंशियल डिफरेंस सबके अक्रॉस सेम ही रहेगा, पोटेंशियल डिफरेंस सेम रहेगा और वही सेंटर और रिम के अक्रॉस का रहेगा। सेंटर और रिम के अक्रॉस का पोटेंशियल डिफरेंस ये हाफ बी ओमेगा स्क्वायर आएगा, नंबर ऑफ स्पोक्स पे वो डिपेंड नहीं करता। क्लियर है दोस्त? आगे बढ़ जाएं। <clears throat> नेक्स्ट कंसेप्ट देखो, A copper rod AB of length L is pivoted at end A. Pivoted at end A मतलब इस पॉइंट के अबाउट इसे तुम घुमा रहे हो, with a constant angular velocity omega at right angle to a uniform magnetic field induction. EMF developed between the midpoint C of the rod and end B.
मिड पॉइंट सी और एंड बी के अक्रॉस पोटेंशियल डिफरेंस पूछा है, तो जहाँ से तुम घुमा रहे हो वहाँ से इस सी पॉइंट की डिस्टेंस के एल बाई टू हो जाएगी और बी पॉइंट की डिस्टेंस के एल हो जाएगी, जो total length of the rod के बराबर होगी। एंड ए के अक्रॉस तो पिवटेड है, घूम रही है, तो ये वाला जो बी एंड है वो तो लेंथ एल डिस्टेंस पे होगा और ये वाला जो सी एंड है वो सिर्फ एल बाई टू डिस्टेंस पे होगा। तो जो पोटेंशियल डिफरेंस का ईएमएफ जनरेशन का फॉर्मूला होगा हाफ बी ओमेगा। ये वाला एंड कितनी दूरी पे, एल दूरी पे है तो एल स्क्वायर। ये वाला एंड कितनी दूरी पे, एल बाई टू पे है, तो अगला फार्मूला एल बाई टू का होल स्क्वायर। सॉल्व कर लो, half B omega L square minus L square by four, answer आ जाएगा half B omega. Four L square minus L square कर दोगे तो three L square by four आ जाएगा। आंसर आ जाएगा three by eight B omega L square. Option number four is the correct choice, that is three by eight B omega L square is the correct choice for the given question. I hope आप सभी लोग कंफर्टेबल होंगे, क्लियर होंगे, मस्त होंगे एंड मजे में होंगे। अभी तक का Motional EMF तक का जो कंसेप्ट है, ये सारी बातें क्लियर हो गई, एक नंबर। अब आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट कंसेप्ट की तरफ जिसका नाम है Self Inductance. तो शुरू करते हैं Self Inductance. तो देखो बच्चा पार्टी, समझते हैं पहले कि Self Inductance का मतलब क्या होता है। Self Inductance का मतलब समझने से पहले हमें ये समझना पड़ेगा कि भाई इंडक्टेंस का क्या मतलब होता है। तो इंडक्टेंस का मतलब होता है बच्चा पार्टी, ये किसी भी सर्किट की वो प्रॉपर्टी होती है जिसकी हेल्प से वो सर्किट अपने में चेंज का, अपने में करंट के चेंज का अपोज करता है। कोई भी सर्किट में अगर आप करंट चेंज करना चाहेंगे तो उस चेंज इन करंट का अपोजिशन होगा और उस अपोजिशन की प्रॉपर्टी को ही क्या कहते हैं, इंडक्टेंस। ठीक है, जैसे दो शब्द होते हैं, एक आपने पढ़ा, पढ़ चुके हैं अभी तक, रेजिस्टेंस। इसका मतलब तो सबको बहुत अच्छे से पता है क्या होता है बच्चा पार्टी। रेजिस्टेंस क्या होती है, प्रॉपर्टी होती है वायर की to oppose the flow of current. ये क्या होती है, property to oppose the flow of करंट। ऐसे ही हर सर्किट के पास, किसी भी वायर के पास जैसे रेजिस्टेंस की प्रॉपर्टी होती है, वैसे ही इंडक्टेंस की भी प्रॉपर्टी होती है। इंडक्टेंस क्या होता है बच्चा पार्टी? इंडक्टेंस जैसे रेजिस्टेंस होता है वैसे ही इंडक्टेंस होता है। इंडक्टेंस क्या होती है? Property to oppose the change in current. जैसे रेजिस्टेंस जो है उसकी तो दुश्मनी है पूरी करंट से, क्या है बिल्कुल पैदाइशी क्या कहते हैं दुश्मनी है करंट से कि हम करंट को फ्लो होने ही नहीं देंगे, वो करंट के फ्लो का ही अपोजिशन करता है रेजिस्टेंस। लेकिन इंडक्टेंस को करंट के फ्लो से कोई दिक्कत नहीं है, उसको चेंज इन करंट से। इंडक्टेंस की प्रॉपर्टी क्या चाहती है? इंडक्टेंस जो होता है सर्किट के पास प्रॉपर्टी होती है, उस प्रॉपर्टी से कोई भी सर्किट क्या चाहता है कि उसमें जो भी करंट फ्लो हो रही है वो चेंज ना हो। तो इंडक्टेंस क्या होती है? प्रॉपर्टी होती है to oppose the change in current. Current के चेंज का अपोजिशन करता है इंडक्टेंस की प्रॉपर्टी। करंट के फ्लो से कोई उसे दिक्कत नहीं है, करंट फ्लो हो रहा है होते रहने देगा, बस वो चाह रहा है कि जिस तरीके का करंट जितना फ्लो हो रहा है उतना ही होता रहे, उसमें कोई चेंज ना आए, ना वो बढ़े ना घटे। क्लियर है बच्चा पार्टी? अब किसी भी कॉइल के थ्रू जो लिंक्ड फ्लक्स होता है, किसी भी कॉइल के थ्रू जो लिंक्ड फ्लक्स होता है वो किसके प्रोपोर्शनल होता है? Current flowing through it. किसी भी कॉइल के थ्रू जो करंट फ्लो होता है उत, उसी के प्रोपोर्शनल में उसके साथ एसोसिएटेड फ्लक्स होता है। तो किसी भी कॉइल के लिए एसोसिएटेड फ्लक्स जो होगा वो प्रोपोर्शनल होता है करंट के। ये प्रोपोर्शनैलिटी का साइन आप हटाएंगे तो जो कांस्टेंट आता है उसे कह देते हैं L, that is self inductance. L क्या है? Self inductance of coil. किसी भी कॉइल के थ्रू जब आप करंट फ्लो कराएंगे तो जो उसके साथ एसोसिएटेड फ्लक्स होगा वो प्रोपोर्शनल होता है करंट फ्लोइंग थ्रू इट, और वो फ्लक्स प्रोपोर्शनैलिटी कांस्टेंट हटा, प्रोपोर्शनैलिटी का साइन हटाएंगे, इक्वल लगाएंगे तो प्रोपोर्शनैलिटी कांस्टेंट आएगा जिसे एल कहते हैं, और यही एल क्या होती है? Self inductance of the coil या बॉडी होती है। यहाँ तक क्लियर है? अगर फ्लक्स एल आई के बराबर है तो जो ईएमएफ प्रोड्यूस होगा इस इंडक्टर में, क्या भारतीय संस्कृति के अनुसार EMF d phi by D T होता है, जो कि फैराडे एंड Lenz Law ने बताया। फैराडे एंड Lenz Law से बताया इंड्यूस ईएमएफ माइनस का d phi by D T होता है। तो यहाँ से बच्चा पार्टी अगर मैं फ्लक्स की वैल्यू ये पुट कर दूं तो इंड्यूस ईएमएफ की value in terms of inductor L D I by D T भी लिख दूंगा।
कंफर्टेबल है? तो समझना Self Inductance को लेके जितने सवाल आते हैं वो इन दो फॉर्मूले से हो जाते हैं। Formula number one net flux is equal to L I and number formula number two net induce EMF is equal to minus का L D I by D T. इन दो फॉर्मूले से आपको Self Inductance के सारे सवाल हो जाते हैं, कोई नहीं बचता। करके देख ले। करने से पहले एक जो अपने सिलेबस में सोलेनॉइड का Self Inductance का फॉर्मूला है, अपने सिलेबस में किसका फॉर्मूला है Self Inductance के? सोलेनॉइड के Self Inductance का फॉर्मूला है। तो पहले इसको डिराइव कर लेते हैं। तो मान लो बच्चा पार्टी ये कोई सोलेनॉइड है। सोलेनॉइड क्या होती है? आर्टिफिशियल मैग्नेट्स को ही कहते हैं सोलेनॉइड। ये कोई सोलेनॉइड है जिसकी लेंथ कितनी है? एल है, और टोटल नंबर ऑफ टर्न्स कितने हैं? एन है। ये कोई सोलेनॉइड है जिसकी टोटल लेंथ कितनी है बच्चा पार्टी? <clears throat> स्मॉल एल। इंडक्टेंस को कैपिटल एल से रिप्रेजेंट करते हैं और total length of the solenoid क्या है? Small L. Total number of turns कितने हैं? स्मॉल एल। तो इसमें जब कोई करंट फ्लो होगी तो सोलेनॉइड के अंदर जो मैग्नेटिक फील्ड होती है, क्या उसका फॉर्मूला बचपन में अपन ने पढ़ा था म्यू नॉट एन आई होता है? मैग्नेटिज्म वाला जो चैप्टर है उसमें पढ़ा होगा, अगर कोई करंट आई फ्लो कराए यहाँ से अपन, तो इसमें जो मैग्नेटिक फील्ड प्रोड्यूस होगी वो म्यू नॉट एन आई होगी। कितनी होगी? म्यू नॉट एन आई होगी। वेयर स्मॉल एन जो है, स्मॉल एन जो है वो किसके बराबर होता है? टोटल नंबर टर्न डेंसिटी कहते हैं, total number of turns per unit length. तो स्मॉल एन की वैल्यू यहाँ पुट कर दो तो जो मैग्नेटिक फील्ड होगी यहाँ पे सोलेनॉइड के अंदर वो क्या mu naught into capital N by L into I होगी। तो अगर बच्चा पार्टी मैं net flux linked with this coil लिखूं, फ्लक्स को क्या बच्चा पार्टी अगर number of turns, total number of turns N है into magnetic field into area कर देंगे, क्या total flux linked through this coil आ जाएगा? हाँ या ना? हाँ या ना? तो चलो वेरी गुड। एन बी की वैल्यू देखो कितनी आई है बच्चा party, mu naught into capital N by L small into I into area. अगर radius of solenoid small R कह दूं तो पाई आर स्क्वायर, क्या ये नेट फ्लक्स आ जाएगा? तो यहां से जो फ्लक्स, नेट फ्लक्स एसोसिएटेड होगा mu naught times capital N square into I into pi R square by L into I कर देंगे। अभी थोड़ी देर पहले अपन ने पढ़ा था, अभी थोड़ी देर पहले अपन ने पढ़ा था कि नेट फ्लक्स किसके बराबर होता है किसी भी कॉइल के लिए या किसी भी सर्किट के लिए, नेट फ्लक्स एल आई के बराबर होता है। ये आपकी इक्वेशन नंबर वन, ये equation number two, from one and two. क्या मैं फ्लक्स की जगह phi is equal to L I होता है, इस फ्लक्स की जगह यहाँ पे एल आई पुट कर दूं तो L into I is equal to mu naught N square pi R square by small L into current आ जाएगा। करंट से करंट को निपटा दीजिए, ये करंट और ये करंट कट गई, तो Self Inductance ऑफ सोलेनॉइड का फॉर्मूला आ गया बच्चा party, mu naught capital N square into pi R square by L. ये फॉर्मूला आ गया Self Inductance ऑफ सोलेनॉइड का, mu naught N square into pi R square by L. ठीक है, तो Self Inductance जो आप देखेंगे किसके प्रोपोर्शनल आती है, एक सोलेनॉइड की जो Self Inductance होती है वो प्रोपोर्शनल होती है नंबर ऑफ टर्न्स के और इन्वर्सली प्रोपोर्शनल होती है लेंथ ऑफ सोलेनॉइड के। प्रोपोर्शनल होती है नंबर ऑफ टर्न के स्क्वायर के और इन्वर्सली प्रोपोर्शनल होती है total length of the solenoid के। तो ये होती है self inductance of the coil. I hope यहाँ तक सभी बच्चे कंफर्टेबल होंगे एंड क्लियर होंगे। अब मैं समरी दे दूं Self Inductance की। देखो कुल मिला के Self Inductance के पे तुम्हारे पास तीन ही फॉर्मूले हैं सिंपल से। Self Inductance को लेके तुम्हारे पास तीन फॉर्मूले हैं। अगर ये तीन फॉर्मूले ध्यान रखते हो तुम्हारा सारे सवाल हो जाएंगे। Net flux is equal to L I, induce EMF is equal to minus L D I by D T लिख दो, या फिर माइनस का L delta I change in current upon delta T. दूसरा फॉर्मूला ये हो गया। और तीसरा हो गया Self Inductance ऑफ सोलेनॉइड का, कितना आता है mu naught N square pi R square by L. Comfortable है। ये तीन फॉर्मूले अगर Self Inductance को लेके फॉर्मूले क्लियर है। पहला बहुत सिंपल है, phi is equal to L I, second भी बहुत सिंपल है, माइनस का L D I by D T. बस ये तीसरा फॉर्मूला तुम्हें एक ध्यान रखना, mu naught N square upon into pi R square upon L. N क्या है बच्चा party, total number of turns है। एन क्या है, टोटल नंबर ऑफ टर्न्स है। और स्मॉल एल क्या है, लेंथ ऑफ।
Solenoid. Small L क्या है बच्चा पार्टी? लेंथ ऑफ सोलेनॉइड है। यहां तक कंफर्टेबल है, क्लियर है? तो ये बेसिकली तीन फॉर्मूले रह हो गए तुम्हारे जो सोलेनॉइड को लेके तुम याद रखते हो, तो तुम सारे सवाल सोलेनॉइड के कर सकते हो। क्वेश्चंस करें। पहला सवाल आपके सामने, current passing through a choke coil, choke coil बोलूं या सोलेनॉइड बोलूं बात एक ही है। और फिर Self Inductance, Self Inductance दे रखी है, is decreasing at D I by D T दे रखा है, current decreasing at D I by D T कितना दे रखा है, डिक्रीज हो रहा है मतलब नेगेटिव होगा rate of change, two ampere per second. कैसे पता चला ये D I by D T दे रखा है? यूनिट देखो एम्पियर पर सेकेंड है, current per unit time ampere per second. EMF developed across the coil पूछा गया है। तो ईएमएफ की अगर बच्चा पार्टी में बात करूं तो क्या होता है, माइनस का L D I by D T होता है। इंडक्टेंस कितना है, पांच हेनरी है, और D I by D T कितना है, माइनस का टू। तो इंड्यूस ईएमएफ क्या टेन का प्लस का टेन वोल्ट आ गया। इंड्यूस ईएमएफ क्या आ गया, प्लस का टेन वोल्ट, क्लियर है। Minus L D I by D T था, D I by D T negative है। कैसे पता चला निगेटिव है? बिकॉज लिख रखा है कि करंट इज डिक्रीजिंग। कोई भी चीज़ अगर डिक्रीज कर रही होती है तो उसका रेट निगेटिव होता है, कोई भी चीज़ अगर इंक्रीज कर रही होती है तो उसका रेट पॉजिटिव होता है। यहां तक क्लियर है, कंफर्टेबल है? अगला सवाल करो। When number of turns in solenoids are doubled without any change in the length of the solenoid, self inductance. तो Self Inductance का फॉर्मूला क्या होता है बच्चा पार्टी सोलेनॉइड के लिए? Mu naught N square into pi R square by L. आप बेसिकली कर क्या रहे हो, नंबर ऑफ टर्न्स इसको डबल कर दे रहे हो, इस पे स्क्वायर भी था तो दो का स्क्वायर क्या हो जाएगा, चार। तो जो सोलेनॉइड होगी अगर उसको नंबर ऑफ टर्न्स डबल कर दोगे तो दो का स्क्वायर चार बाहर आएगा, क्या फोर टाइम्स इंडक्टेंस हो जाएगी। तो नंबर ऑफ टर्न्स डबल करने से Self Inductance कितनी हो जाएगी, उस कॉइल की फोर टाइम्स हो जाएगी। That is option number three is the correct choice for the given question. I hope यहाँ तक सभी बच्चे कंफर्टेबल होंगे, क्लियर होंगे। <clears throat> नेक्स्ट सवाल, a long solenoid has self inductance L. If its length is doubled, keeping the number of turns constant. Again simply formula देखना है आपको और कंपेयर कर देना है। Mu naught capital N square into pi R square upon L.
लेंथ से इन्वर्सली प्रोपोर्शनल होती है। अब question में कह क्या रहे हैं, if length is double keeping total number of turns constant, तो यहाँ पे अगर तुम डबल टू डिवाइड करोगे तो यहाँ पे भी टू डिवाइड हो जाएगा, तो जो नई Self Inductance आएगी वो कितनी हो जाएगी, एल बाई टू हो जाएगी, that is option number one हो जाएगी। कंफर्टेबल है। अगर लेंथ डबल कर दोगे तो Self Inductance टेक्निकली कितनी हो गई है, हाफ हो गई है, तो new Self Inductance L by two हो गई है। नेक्स्ट सवाल करो, Self Inductance of coil is five milli henry, L की वैल्यू फाइव मिली हेनरी दे रखी है, मिली मतलब ten to the power minus three. If current is decreasing, D I by D T दे रखा है, अगर करंट डिक्रीज कर रही है तो मतलब माइनस आएगा यहाँ पे ten to the power plus three ampere per second. Decrease कर रही है इसलिए D I by D T negative आएगा। Then the E M F induce पूछा गया है, तो इंड्यूस ई एम एफ का फॉर्मूला माइनस का L D I by D T लिखते हैं भारतीय संस्कृति के अनुसार। एल कितना है बच्चा party, five into ten to the power minus three है, और D I by D T minus का टेन इंटू टेन की पावर प्लस थ्री, ये माइनस माइनस खत्म हो जाएगा, टेन की power minus three plus three खत्म हो जाएगा, आंसर आ जाएगा प्लस का five volts. Option number two is the correct choice for the given. Comfortable है, क्लियर है। <clears throat> एक सवाल और करो, When the current in the coil is changes from zero to five ampere, तो डेल्टा आई की अगर मैं बात करूं, that is I final minus I initial. Final current कितनी है पाँच, इनिशियल कितनी थी जीरो, तो change in current delta I आ गया पाँच in zero point five second upon delta T अगर मैं निकालूं तो डेल्टा टी की वैल्यू 0.5 दे रखी है, तो सॉल्व करके ये आ गया पाँच अपॉन जीरो पॉइंट पाँच, दस आ जाएगा। ठीक है, Self Inductance of the coil पूछा गया है, तो Self Inductance average induce EMF, अच्छा एवरेज इंड्यूस ईएमएफ भी दे रखा है, तो इंड्यूस ईएमएफ कितना होता है, L D I by D T minus का। अब देखो बच्चा पार्टी, यहाँ पे कोई साइन कंसिडर नहीं किया गया, सिर्फ मैग्नीट्यूड दे रखा गया, देखो सारी चीज़ें पॉजिटिव दे रखी है, तो माइनस साइन को इग्नोर करो, बस वैल्यूज पर। ईएमएफ की वैल्यू कितनी दे रखी है वन, इंडक्टेंस पूछा गया है, D I by D T कितना है टेन है, तो एल कितना आ जाएगा one by ten, that is zero point one henry. तो Self Inductance of the coil कितनी होगी, जीरो पॉइंट वन हेनरी होगी, that is option number one is the correct choice for the given question. I hope यहाँ तक सभी बच्चे कंफर्टेबल होंगे, क्लियर। अब नेक्स्ट टॉपिक पे आते हैं, दैट इज Mutual Inductance. जैसे Self Inductance होता है वैसे ही Mutual Inductance होता है। Mutual Inductance क्या कहता है, it is a property by which change in flux linked with coil by which coil opposes change in flux due to change in current in second coil. समझना बच्चा पार्टी क्या है, Mutual Inductance क्या होता है। मान लो यहाँ पे दो कॉइल रखी है, एक कॉइल ये है, इसकी Self Inductance L1 है, इसमें मान लो करंट फर्स्ट कॉइल में I1 फ्लो हो रही है। इस करंट I1 को जैसे ही मैं चेंज करना चाहूंगा तो ये वाली कॉइल, ये वाली कॉइल नहीं, करंट इसमें बह रही, इसकी करंट और ये चेंज होना चाह रही है, इसको दिक्कत हो जाएगी। जैसे पड़ोस वाली आंटियां नहीं होती हैं, कोई काम नहीं है इसे, उससे कोई मतलब नहीं, लेकिन तुम्हारी करंट भी कैसे चेंज हो रही है, इससे इस बात को दिक्कत हो जाएगी। तो ये अपोज करेगी इसके करंट का चेंज का, और ये करंट कॉइल अपोज करेगी इसके करंट का चेंज का, मतलब दोनों एक दूसरे की करंट के में चेंजेस का अपोज करेंगे। तो इस फिनोमेना को क्या कहते हैं, Mutual Inductance कहते हैं। इसकी करंट का चेंज का, इसकी करंट में चेंज का अपोजिशन कौन करेगी, ये वाली कॉइल, और इसमें जो करंट फ्लो हो रही होगी इसका, इसमें चेंज का अपोजिशन कौन सी कॉइल करेगी, ये कॉइल करेगी। इस फिनोमेना को क्या कहते हैं, Mutual Inductance कहते हैं। अब Mutual Inductance का फिनोमेना मैथमेटिकली क्या कहता है, वही इंपॉर्टेंट है, वही अपने सिलेबस में। तो कुछ नहीं, बहुत सिंपल सी बात है, net flux is directly proportional to current होता है। <clears throat> प्रोपोर्शनैलिटी कांस्टेंट हटाओगे तो एम आई आ जाएगा। एम क्या होता है, कोफिशिएंट ऑफ Mutual Inductance होता है।
<clears throat> तो पहला फॉर्मूला तो इस पे ये आ गया, net flux is equal to M I. दूसरा इंड्यूस ईएमएफ कितना होगा, माइनस का M D I by D T आ जाता है दूसरा फॉर्मूला, या फिर माइनस का M delta I change in current upon delta T. जो फॉर्मूले Self Inductance के लिए सीखे थे वही as it is mutual inductance के लिए भी वैलिड। क्लियर है? यही दो फॉर्मूले Self Inductance में थे, यही दो फॉर्मूले Mutual Inductance में। अब यहाँ पे एक सिस्टम का Mutual Inductance निकालने को भी पूछा जा सकता है, जिसमें जो NEET अपने सिलेबस में एक ही सिस्टम है, एक बाहर जो आउटर लूप होगा वो हमेशा सर्कुलर होगा और इनर लूप किसी भी शेप का हो सकता है। यहाँ पे मैंने inner loop area square shape का ले लिया जिसका जिसकी साइड लेंथ क्या है ए। आउटर लूप जो होगा वो क्या होगा, हमेशा आपको एक सर्कुलर दे रखा। इस सिस्टम का मुझे Mutual Inductance निकालना। कंडीशन ये है कि radius of outer loop, radius of outer loop जो है इस स्क्वायर की साइड से बहुत बड़ा है, R is much much greater than A. ये अजम्पशन क्यों ले रहे हैं? बिकॉज हम क्या करते हैं कि स्क्वायर लूप के सेंटर पे मैग्नेटिक फील्ड का फॉर्मूला तो हमें पता है। अब जो सेंटर पे मैग्नेटिक फील्ड है वो मान लेते हैं कि पूरे स्क्वायर के लिए उतनी ही मैग्नेटिक फील्ड है और हर जगह सेम है। वो कब मान पाएंगे? जब हम ये एज्यूम करेंगे कि radius of this circular coil is much much greater than side of square. <clears throat> तो चलो फ्लक्स थ्रू स्क्वायर लिखते हैं, इस स्क्वायर लूप के थ्रू फ्लक्स लिखते हैं। फ्लक्स क्या बच्चा party, magnetic field into area होता है। स्क्वायर के थ्रू फ्लक्स, इस स्क्वायर के थ्रू लिंक्ड फ्लक्स निकालते हैं। अब स्क्वायर के पास जो मैग्नेटिक फील्ड होगी वो किसकी वजह से होगी, इस कॉइल में जो करंट फ्लो हो रही है तो करंट कैरिंग कॉइल एक सेंटर पे मैग्नेटिक फील्ड प्रोड्यूस करेगा। तो इस स्क्वायर लूप के थ्रू जो फ्लक्स होगा मैग्नेटिक फील्ड, एक करंट कैरिंग सर्कुलर लूप जो मैग्नेटिक फील्ड प्रोड्यूस करता है अपने सेंटर पे, क्या mu naught I upon two R करता है, सभी बच्चों को ध्यान है। Area of square loop, square का एरिया क्या साइड का स्क्वायर ए स्क्वायर होता है। तो फ्लक्स थ्रू स्क्वायर क्या mu naught into A square upon two R into current लिख दोगे।
आया ना? <clears throat> अभी थोड़ी देर पहले अपन ने ये भी पढ़ा था कि नेट फ्लक्स किसी भी सिस्टम के लिए एम आई होता है, where M is mutual inductance of the system. Flux is equal to M I, तो यहाँ पे फ्लक्स की जगह एम आई पुट कर देता हूँ, mu naught A square upon two R into I. देखो बच्चा पार्टी, करंट और करंट निपट गए, तो इस सिस्टम का जो Mutual Inductance आ गया वो किसके बराबर आ गया, mu naught A square upon two R. आप चाहो तो ये फॉर्मूला याद रखो, क्योंकि कोई ज़रूरी नहीं है कि यही सिस्टम तुम्हें एग्जाम में है, लेकिन मैं तुम्हें एक ट्रिक बताने वाला हूँ जिससे कोई भी सिस्टम आई Mutual Inductance निकालने के लिए तुम्हारा आंसर हमेशा सही आएगा। ट्रिक ये है कि तुम्हें चार ऑप्शन जब देखोगे तुम्हें एक ही ऑप्शन, हमेशा एक ही ऑप्शन ऐसा मिलेगा जिसमें ये वाली प्रोपोर्शनैलिटी, Mutual Inductance जो है प्रोपोर्शनल होता है ए स्क्वायर बाय आर के। ए क्या है बच्चा पार्टी, इनर जो भी ऑब्जेक्ट है उसकी साइड का स्क्वायर। इनर जो था, इनर वाली फिगर क्या थी, स्क्वायर थी, तो स्क्वायर की साइड लेंथ क्या थी, ए। तो इनर वाले जो भी डायमेंशंस दे रखी है उनका स्क्वायर अपॉन आउटर वाली, आउटर में जो भी फिगर दे रखा है उसकी डायमेंशन, ठीक है। तो देखो इनर वाली साइड के लिए क्या ए दे रखा था और आउटर वाले फिगर के लिए क्या रेडियस आर दे रखा था, तो mutual inductance A square by R के प्रोपोर्शनल आएगा। इनर का स्क्वायर अपॉन आउटर, इनर का स्क्वायर अपॉन आउटर आएगा हमेशा प्रोपोर्शनल। तो जिसमें देखना इनर का स्क्वायर अपॉन आउटर का डायमेंशंस दे रखे हों वही वाला आंसर सही होगा। कंफर्टेबल है? अब चलो कुछ सवाल कर लेते हैं Mutual Inductance में। <clears throat> सवाल करने से पहले relation between self inductance and mutual inductance भी पता होना चाहिए। तो बच्चा पार्टी, म्यूचुअल दो कॉइल अगर हैं तो उसमें दो कॉइल है Self Inductance जिसकी L1 और L2 है, तो उस सिस्टम का जो Mutual Inductance का फॉर्मूला आता है, Mutual Inductance आता है K times root over L1 L2। K क्या होता है, कपलिंग फैक्टर होता है, जिसकी वैल्यू जो होती है बच्चा party less than equals to one होगी, greater than equals to zero. Zero और वन के बीच में अगर हमें question में नहीं दिया होगा, इफ नथिंग इज गिवन, तो उस केस में हम कपलिंग फैक्टर की वैल्यू क्या देखते हैं, वन लिखते हैं। अगर कपलिंग फैक्टर के के बारे में कुछ नहीं दे रखा है तो अपन कुछ नहीं दे रखा है तो के की वैल्यू क्या मान लेंगे, वन मान। अब देखो कपलिंग फैक्टर की वैल्यू कैसे डिसाइड होती है, समझना बच्चा पार्टी। मान लो ये दो कॉइल हैं कोई, ये बिल्कुल साइड बाय साइड रखे हैं तो इसे कहते हैं परफेक्टली कपल्ड, परफेक्टली कपल्ड। और इस केस में के की वैल्यू कितनी आती है बच्चा पार्टी? वन आती है। अगर बिल्कुल लाइन टू लाइन होंगे, कोएक्सियली रखे होंगे, तो उस केस में कपलिंग फैक्टर कितना आता है? वन आता है। पहला केस। दूसरा केस, अगर किसी एंगल पे रखे हुए दो कॉइल, ये कॉइल जिसकी Self Inductance L1, इसकी Self Inductance L2, दूसरी कॉइल किसी एंगल पे पड़ी हुई है इससे, इस केस में K की वैल्यू वन से छोटी मिलेगी और जीरो से बड़ी मिलेगी। और वहीं थर्ड केस की बात करते हैं, दो कॉइल बिल्कुल परपेंडिकुलर डायरेक्शन में पड़ी हुई है, दो कॉइल बिल्कुल परपेंडिकुलर डायरेक्शन में पड़ी है, इस केस में कपलिंग फैक्टर क्या आएगा? जीरो। और Mutual Inductance, अगर Self Inductance L1 L2 दो कॉइल का दे रखा है, Mutual Inductance चाहिए तो K times root over L two, L one L two होता है। K अगर question में कपलिंग फैक्टर दे रखा है बहुत बढ़िया बात, नहीं दे रखा अपन K की वैल्यू क्या मानेंगे? वन। तो Mutual Inductance का फॉर्मूला क्या आ जाएगा? Root over L one into L two. चलो अब कुछ सवाल करो। पहला सवाल, <clears throat> The mutual inductance of the coil of radii A and B, B is much much greater than A, if the plane of coil are perpendicular to each other. अगर ये दोनों कॉइल एक दूसरे को प्लेनर नहीं है, एक दूसरे के परपेंडिकुलर प्लेन में है, उस केस में सिस्टम का Mutual Inductance क्या हो? तो समझना बच्चा पार्टी, अगर ये कॉइल तो मान लो बोर्ड के प्लेन में है और दूसरी कॉइल जो है वो लेट से इसके परपेंडिकुलर प्लेन में ऐसे रखी, ये ऐसे रखी, तो भाई अगर ये बोर्ड के प्लेन में है बाहर वाली कॉइल, तो इसकी मैग्नेटिक फील्ड बोर्ड के प्लेन के परपेंडिकुलर आएगी इस डायरेक्शन में कुछ, जैसा ये पेन है। और अगर ये कॉइल उसी कॉइल जो है अगर ऐसे परपेंडिकुलर प्लेन में है तो क्या मैग्नेटिक फील्ड और ये कॉइल दोनों पैरेलल हो गए? तो अंदर वाली कॉइल और ये अगर मैग्नेटिक फील्ड पैरेलल हो जाएँगे, मतलब अंदर वाली कॉइल से लिंक्ड फ्लक्स क्या होगा? जीरो। तो Mutual Inductance होने के लिए दोनों कॉइल का आपस में फ्लक्स का लिंक होना लिंक होना जरूरी है, क्योंकि अगर दो कॉइल एक दूसरे के परपेंडिकुलर हैं तो इस केस में एक दूसरे की मैग्नेटिक फील्ड एक दूसरे से कपल ही नहीं होंगी, एक दूसरे का फ्लक्स एक दूसरे से लिंक ही नहीं होगा, फ्लक्स ही लिंक नहीं होगा तो नेट फ्लक्स ही अगर लिंक जीरो हो जाएगा तो net flux is equal to ही तो एम आई लिखते हो, तो फ्लक्स जीरो तो Mutual Inductance भी जीरो।
अगर दोनों सेम प्लेन में होते, अगर दोनों सेम प्लेन में होते तो तुम सॉल्व नहीं करते, उस केस में तुम वो वाला ऑप्शन ढूंढते जिसमें इनर का, इनर वाली साइड कितनी है ए स्क्वायर और आउटर वाली कितनी है ए स्क्वायर के बाई बी के प्रोपोर्शनल हो। अगर दोनों का प्लेन सेम होता तो आप ये वाला ऑप्शन देखते जिसमें इनर वाली साइड ए दे रखी है, आउटर वाली साइड बी दे रखी है, तो ए स्क्वायर बाई बी के प्रोपोर्शनल जिस ऑप्शन में मैंने दे रखा होता mutual inductance A square by B, तीसरा या पहला, इन दोनों में से एक आंसर आप टिक करते। लेकिन चूँकि यहाँ पे दो ऑप्शन में ए स्क्वायर बाई बी की प्रोपोर्शनलिटी क्यों दे दी, बिकॉज दोनों ही गलत है। ऑप्शन क्या सही है, जीरो। क्यों? क्योंकि दोनों एक दूसरे के परपेंडिकुलर प्लेन में है और परपेंडिकुलर प्लेन में है तो लिंक्ड फ्लक्स ही जीरो होगा, फ्लक्स जीरो तो Mutual Inductance इस सिस्टम की क्लियर है। <clears throat> जैसे small square loop of radius wire of side L, तो एक स्क्वायर लूप है साइड एल का, inside is large circular loop of radius small r, the loop are coplanar, देखो एक ही प्लेन में है, कोप्लेनर है। अब यहाँ पे Mutual Inductance आएगा। The mutual inductance of system is proportional to, किसके प्रोपोर्शनल होगा, इनर की स्क्वायर, इनर वाली साइड कितनी लेंथ की है एल, इनर का square upon outer, L square by R के प्रोपोर्शनल होगा। एल स्क्वायर बाय आर कौन से में ऑप्शन में आ रहा है, ये पहला ऑप्शन। तो first option is the correct choice for the given proportionality ही पूछी। अब ये सवाल करिए, Self inductance of two uncoupled coiled are 40 milli ampere and 90 milli ampere. तो L1 की वैल्यू दे रखी है, L2 की वैल्यू दे रखी है, देयर Mutual Inductance पूछा है। तो Mutual Inductance के लिए क्या formula, root over L one L two पूछने का लगा देंगे, हाँ या ना। जब ये अनकपल्ड थे तब इनकी म्यूचुअल इंडक्ट Self Inductance दे रखी है, लेकिन जब इनको पास में लेके आओगे तो इनका Mutual Inductance क्या root over L one L two लिख दोगे। <clears throat> Root over forty into ninety, nine four जा thirty six, root over thirty six hundred हो जाएगा, तो Mutual Inductance आ जाएगी सिक्सटी मिली हेनरी की। कंफर्टेबल है, क्लियर है। नेक्स्ट सवाल, when the decrease of the current in the primary coil from 2 to 0 ampere, तो डी डेल्टा आई कितना है, फाइनल देखो कितनी है जीरो, इनिशियल कितनी है टू, टाइम कितना है zero point zero one second, तो delta I upon delta T की वैल्यू तुम्हें आ गई, कितनी आ गई, माइनस का two by zero point zero one मतलब माइनस का टू हंड्रेड।
माइनस का 200, ठीक है। In the secondary coil is the EMF generated, EMF generated आपसे पूछा गया है कितना, 1000 वोल्ट। ईएमएफ जनरेटेड जो है वो 1000 वोल्ट है। The mutual inductance of the two coil पूछा गया है। <clears throat> ईएमएफ का फॉर्मूला क्या, minus times M delta I upon delta T लिखते हैं। ईएमएफ का जो मैग्नीट्यूड है वो 1000 दे रखा है। D I by D T क्या माइनस का 200 दे रखा है। माइनस माइनस खत्म हो जाएगा, दो जीरो से ये दो जीरो कट जाएंगे। Mutual Inductance क्या दस बटा दो फाइव हेनरी आ जाएगा। Mutual Inductance की भी यूनिट क्या होती है, हेनरी होती है। तो that is option number 3, 5 henry is the correct choice for the given question. यहाँ तक कंफर्टेबल है, क्लियर है सभी दोस्त? बढ़िया से जहर लेवल आगे बढ़ जाएं। Two coils of self inductance L1 and L2 are placed near to each other so that the total flux in one coil is completely linked. Completely linked लिखा है मतलब कपलिंग फैक्टर कितना है, 1 है। Their mutual inductance कितना हो जाएगा, फिर M is equal to root over L1 L2 हो जाएगा। कंफर्टेबल है? अब नेक्स्ट टॉपिक पढ़ते हैं, दैट इज ट्रांसफॉर्मर। क्या पढ़ते हैं? ट्रांसफॉर्मर। क्या होता है ट्रांसफार्मर, पहले समझते हैं क्या काम आता है, कैसे वर्किंग होती है, वर्किंग प्रिंसिपल क्या होता है इसका, और ये कब काम करेगा कब नहीं काम करेगा, पहले इस बात को समझते हैं, फिर ट्रांसफार्मर की आगे की पढ़ाई करते हैं। चलो दोस्त समझते हैं कि ट्रांसफार्मर होता क्या है। देखो बच्चा पार्टी, ट्रांसफार्मर एक डिवाइस होती है जिसका काम होता है वोल्टेज को अप या डाउन करना। तो देखो दोस्त होता क्या है, सबसे पहले समझो बेसिक इसका यूज क्या आया। भाई जब इलेक्ट्रिसिटी प्रोडक्शन होता है, ठीक है, अब ऐसा तो है नहीं कि हर शहर में अपनी बिजली बन रही है। भाई बिजली तो बहुत कई कम जगह जहाँ पावर प्लांट्स होते हैं, जहाँ थर्मल पावर प्लांट या हाइड्रो पावर प्लांट डैम वैम बन रखा है या थर्मल पावर प्लांट बन रखे हैं, वहाँ पे बिजली प्रोड्यूस हो रही है। जैसे कि कोटा ले लो, कोटा का अपना एक थर्मल पावर प्लांट है, या कोटा से 40-50 किलोमीटर दूर पे रा-, रावत भाटा है, वहाँ पे न्यूक्लियर पावर प्लांट है। अब हो क्या रहा है, मान लो कोटा में बिजली क्या कहते हैं प्रोड्यूस हो रही है, ठीक है, अब वो जयपुर भी सप्लाई की जा रही है, दिल्ली भी सप्लाई करी जा रही है, मतलब बहुत दूर दूर तक सप्लाई की जा रही है, ठीक है। या फिर अपने प्लेन्स में जब दिल्ली या यूपी इस तरीके के एरिया में आ जाओगे तो यहाँ पे सर क्या कहते हैं, थर्मल पावर प्लांट हर शहर में तो है नहीं, ठीक है, चार पाँच आठ डिस्ट्रिक्ट पे एक थर्मल पावर प्लांट होता है जिससे बिजली बनती है और ट्रांसमिट की जाती है एक जगह से दूसरी जगह। तो जब आप ट्रांसमिट करोगे बिजली को, तो आपने करंट इलेक्ट्रिसिटी में पढ़ा होगा कि पावर लॉस होते हैं, आई स्क्वायर आर लॉसेस। तो देखते हो कितने मोटे मोटे से वायर होते हैं और एक शहर से दूसरे शहर तक तार जा रहा है पूरा, और वो तार कॉपर का भी नहीं होता है क्योंकि कॉपर बहुत महंगा होता है, तो उतना महंगा तार तो लगा नहीं सकते, तो एल्युमिनियम का तार लगाते हैं जिसका रेजिस्टेंस बहुत ज़्यादा, तो आई स्क्वायर आर लॉसेस बहुत बढ़ जाएंगे, जिन्हें अपन ट्रांसमिशन लॉसेस भी कहते हैं। मतलब पावर जहाँ पे बन रही है और घरों में जहाँ पे यूज़ होनी है वहाँ तक ट्रांसमिट करने में बहुत लॉस हो जाएगा। तो क्या होता है बच्चा पार्टी, पावर का आपने एक फॉर्मूला पढ़ा होगा, V dot I, voltage into current. तो पावर को ट्रांसमिट करने के लिए क्या करते हैं, करंट को क्या कर देते हैं, कम कर देते हैं, वोल्टेज बढ़ा देते हैं, ठीक है, वोल्टेज बढ़ा देते हैं, तो हाई वोल्टेज पे ट्रांसमिशन किया जाता है। भाई पावर ट्रांसमिट करनी है, वोल्टेज बढ़ा दो, करंट कम हो जाएगा, करंट कम कर देते हैं। तो जब कम करंट प्रोड्यूस क्या कहते हैं ट्रांसमिट करोगे, तो ट्रांसमिशन के दौरान जो लॉसेज होंगे वो बहुत कम होंगे। इसीलिए बच्चा बाजी जो बिजली के खंभे होते हैं, जो तुमने बहुत बड़े बड़े हाई टेंशन वायर जो होते हैं, जो ट्रेन या शहर के बाहर तुम्हें दिखते हैं ट्रेन से जाते वक्त, तो तुम देखा करो उस पर जो वोल्टेज लिखा होता है वो लिखा होता है चौदह हज़ार वोल्ट। तो बहुत हायर वोल्टेज पे वो क्या कहते हैं ट्रांसमिशन होता है, चौदह हज़ार, दस हज़ार, बीस हज़ार वोल्ट, पचास हज़ार वोल्ट पे जाके इतनी हाई वोल्टेज पे ट्रा, ट्रांसमिशन। फिर वो आती है क्या कहते हैं जो ट्रांसमिशन लाइन होती है वो आती है हर डिस्ट्रिक्ट के इलेक्ट्रिसिटी डिस्ट्रीब्यूशन वाले ऑफिस में। वहाँ पे खूब सारे ट्रांसफार्मर लगे होते हैं। उन ट्रांसफार्मर का काम क्या होता है, बिजली जो आ, कहीं से बिजली आई उसके वोल्टेज को कम करना, क्योंकि उतना वोल्टेज घर के अगर सप्लाई में लग जाएगा तो घर की सप्लाई दग जाएगी। फिर उसे थोड़ा सा कम कर देते हैं, कितना कम कर देते हैं, चौदह सौ वोल्ट पे ले आते हैं, फोर्टीन हंड्रेड वोल्ट्स। और वो चौदह सौ वोल्ट की सप्लाई फिर पूरे शहर में ट्रांसमिट की जाती है। इसलिए हर कॉलोनी के बाहर, हर मोहल्ले के बाहर देखा करो एक छोटा ट्रांसफर, एक सब ट्रांसफार्मर और लगता है। वो ट्रांसफार्मर क्या करेगा, वो 1400 वोल्ट की सप्लाई को 220 वोल्ट, जो घरों में आप देखते हो, जो यूज़ करते हो, 220 वोल्ट की सप्लाई यूज़ करते हो, तो वो 1400 वोल्टेज को 220 वोल्ट पे सप्लाई करके फिर हर घर में तार से सप्लाई हो जाता है। ठीक है, तो कहीं भी आपको अगर वोल्टेज को बढ़ाना है या घटाना है, दोनों जगह पे आपको ट्रांसफार्मर की मदद लेनी पड़ेगी। अब ये जो ट्रांसफार्मर है, <clears throat> सबसे पहली बार ट्रांसफार्मर के लिए आप समझेंगे इट वर्क्स, इसका जो बेसिक प्रिंसिपल है काम करने का, it works on on the principle of mutual inductance. Basic fundamental principle इसके पीछे क्या होता है? Mutual Inductance का होता है। तो ये किस पे बेस, किस फंडामेंटल प्रिंसिपल के बेसिस पे काम करता है? Mutual Inductance के फंडामेंटल प्रिंसिपल के बेसिस पे ये काम करता है। तो अगर तुमसे बोल दे ट्रांसफार्मर के पीछे काम करने का लॉजिक क्या है, तो बोलोगे it works on the phenomena of mutual inductance. दूसरी बात, it works only with AC. Transformer सिर्फ और सिर्फ एसी सोर्स या एसी सप्लाई पे काम करेगा। किसी भी ट्रांसफार्मर को अगर आप डीसी बैटरी से काम कनेक्ट कर देंगे वो कोई आउटपुट नहीं देगा, जीरो आउटपुट देगा, कोई रिजल्ट नहीं देगा, ठीक है। तो ट्रांसफार्मर डीसी सप्लाई के साथ काम नहीं करता। ट्रांसफार्मर किस पे काम करता है? सिर्फ और सिर्फ एसी सोर्स या एसी सप्लाई पे काम करता है। ये बात क्लियर है। अब करते क्या है बच्चा पार्टी, इसमें दो साइड होती है, इसको कहते हैं प्राइमरी साइड, जिधर इनपुट कनेक्टेड होता है इसे बोलते हैं प्राइमरी, और जिधर आउटपुट चाहिए होता है उसे बोलते हैं सेकेंडरी साइड। तो प्राइमरी में कुछ नंबर ऑफ टर्न्स, तार को घुमाओगे इस तरीके से तो कुछ नंबर ऑफ टर्न्स N1 होते हैं। ये जो मटेरियल यूज करते हैं जिसपे वाइंडिंग करते हैं इसे कहते हैं सॉफ्ट आयरन कोर। कौन सा मटेरियल यूज करते हैं ट्रांसफार्मर बनाने के लिए? Soft iron core. ये एक फेरोमैग्नेटिक मटेरियल होता है जो मैग्नेटिज्म एंड मटेरियल में आपने पढ़ा होगा। तो ये क्या करता है, जितनी भी मैग्नेटिक फील्ड यहाँ पे प्रोड्यूस होगी वो पूरे के पूरे फ्लक्स को यहाँ पे पहुँचा देगा। तो सॉफ्ट आयरन का कोर का काम क्या होता है, ताकि फ्लक्स लीकेज ना हो, जो मैग्नेटिक फ्लक्स यहाँ प्रोड्यूस हुआ वो यहाँ से लीक ना हो जाए, वो आयरन कोर के साथ वहाँ तक पहुँच जाए। सॉफ्ट आयरन कोर की प्रॉपर्टी होती है कि वो मैग्नेटिक फेरोमैग्नेटिक मटेरियल की प्रॉपर्टी होती है कि ज़्यादा से ज़्यादा मैग्नेटिक फील्ड को अपने अंदर रखना चाहता है। तो यहाँ पे number of turns primary side में N1 रखे और सेकेंडरी साइड में नंबर ऑफ टर्न्स N2 रखे। नंबर ऑफ टर्न्स को बढ़ा घटा के आप प्राइमरी मतलब इनपुट और आउटपुट साइड में वोल्टेज को चेंज कर सकते हैं। तो जो इनपुट में वोल्टेज दे रहे हो लेट से V1 या V इन, और आउटपुट में जो वोल्टेज दे रहे हो इनमें जो रिलेशन आता है <clears throat> V input upon V output is equal to N one upon N two होता है, ठीक है। इनपुट अपॉन आउटपुट का जो क्या कहते हैं वोल्टेज का रेशियो आता है वो number of turns in primary and secondary के रेशियो के बराबर आता है, और वो किसके बराबर होता है, करंट आउटपुट अपॉन <clears throat> ये एक फंडामेंटल बेसिक सा फॉर्मूला है जिसपे बेस ट्रांसफार्मर पे बेस जितने सवाल है सारे हो जाएंगे। V one upon V two is equal to N one upon N two is equal to I output upon I, V input upon V output is equal to N input upon N output. N one क्या है, इनपुट साइड के नंबर ऑफ टर्न्स, एन टू क्या है, आउटपुट साइड के number, is equal to current के लिए उल्टा रेशियो हो जाता है, I output upon I input हो जाता है। आई होप यहाँ तक कंफर्टेबल होंगे, क्लियर, ठीक है। अब ये क्लियर है। अब देखो बच्चा पार्टी, दो तरीके के ट्रांसफार्मर होते हैं, कि स्टेप अप ट्रांसफार्मर और एक स्टेप डाउन ट्रांसफार्मर। जो स्टेप अप ट्रांसफार्मर होता है, step up transformer, step up transformer मतलब तुम्हें आउटपुट में वोल्टेज ज़्यादा चाहिए। स्टेप अप ट्रांसफार्मर का काम क्या होता है, वोल्टेज को बढ़ाना। आउटपुट साइड तुम्हें वोल्टेज इनपुट साइड से ज़्यादा चाहिए। तो अगर तुम्हें आउटपुट साइड में इनपुट साइड से वोल्टेज ज़्यादा चाहिए तो आउटपुट साइड में नंबर ऑफ टर्न्स बढ़ा दो, N two greater than N one है। तो अगर बच्चा पार्टी कहीं तुम्हारी ऐसी नीड है कि तुम्हें वोल्टेज कम आ रहा है, तुम्हें ज़्यादा वोल्टेज चाहिए, वोल्टेज बढ़ाना है, तो क्या करोगे, बहुत सिंपल सा काम है वोल्टेज बढ़ाने के लिए, एक ऐसा ट्रांसफार्मर बढ़ाओ बनाओगे जिसमें इधर के नंबर ऑफ टर्न्स बढ़ा ज़्यादा रखोगे और primary side number of turns कम रखोगे। तो output side, secondary side number of turns जब ज़्यादा होंगे और इधर कम होंगे तो स्टेप अप ट्रांसफार्मर मिलेगा। जो आउटपुट में वोल्टेज मिलेगी वो ज़्यादा मिलेगी, इनपुट में जो वोल्टेज मिलेगी वो कम मिलेगी। वही बच्चा पार्टी, अगर बच्चा पार्टी मैं इसके स्टेप डाउन ट्रांसफार्मर की बात करूं, मतलब आउटपुट इनपुट पे वोल्टेज बहुत ज़्यादा आ रही है और हमें वोल्टेज डाउन करनी है, जैसा कि ट्रांसमिशन चैनल से होता है। मान लो जो घर के बाहर तुम्हारा मतलब सप्लाई आई वो 1400 वोल्ट पे आई, तुम्हारे घर के जो अप्लाइंसेज हैं वो 220 वोल्ट पे काम कर सकते हैं, उससे ज़्यादा वोल्टेज लगा दिया दग जाएंगे, धुआं निकल जाएगा। तो कैसा ट्रांसफार्मर लगाओगे, कि स्टेप डाउन ट्रांसफार्मर लगाओगे। स्टेप डाउन मतलब आउटपुट में वोल्टेज कम मिले, इनपुट में आप ज़्यादा वोल्टेज, इनपुट पे ज़्यादा वोल्टेज है, आउटपुट पे कम चाहिए। तो बेसिकली स्टेप डाउन ट्रांसफार्मर में इनपुट में वोल्टेज तुम्हें क्या चाहिए होता है, कम चाहिए होता है, सॉरी इनपुट में ज़्यादा होता है, आउटपुट में तुम्हें वोल्टेज क्या होता है, कम चाहिए। अगर आउटपुट में वोल्टेज कम चाहिए तो आउटपुट के नंबर ऑफ टर्न्स कम कर दो।
नंबर ऑफ टर्न्स को बढ़ा घटा के आप step down step up transformer बना सकते हो। आउटपुट में वोल्टेज चाहे ज़्यादा चाहिए तो आउटपुट में नंबर ऑफ टर्न्स बढ़ा दो, इनपुट में कम कर दो। अगर इनपुट साइड वोल्टेज ज़्यादा चाहिए, आउटपुट में कम वोल्टेज चाहिए तो output side number of turns कम कर दो और input side number of turns बढ़ा दो। इससे तुम्हारा स्टेप डाउन ट्रांसफार्मर मिलेगा, इससे स्टेप अप ट्रांसफार्मर। यहाँ तक क्लियर है? यहाँ तक क्लियर है। अब इसके बाद एक कंसेप्ट और आता है एफिशिएंसी ऑफ ट्रांसफार्मर। इसका एफिशिएंसी ऑफ ट्रांसफार्मर, ठीक है। तो अगर मैं एफिशिएंसी ऑफ ट्रांसफार्मर की बात करूं, रिप्रेजेंट करते हैं अल्फाबेट ईटा से। तो एफिशिएंसी होती क्या है बच्चा? किसी भी चीज की एफिशिएंसी कैसे निकालोगे? आउटपुट अपॉन इनपुट। एफिशिएंसी होती है बच्चा party power output upon power input. Output power upon input power का रेशियो क्या हो जाएगा? एफिशिएंसी ऑफ ट्रांसफार्मर। अब एफिशिएंसी आउटपुट में पावर क्या बच्चा party? P output into current output upon P input into current input. Comfortable है? तो output power, sorry P output नहीं, पावर को क्या लिखते हो? वोल्टेज इनटू करंट लिखते हो ना। तो आउटपुट पावर क्या हो जाएगा बच्चा party? V output into current output upon I input, sorry upon V input into current input. Clear है? तो यहां से V out, output voltage into output current is equal to efficiency times input voltage into input current आ जाता है।
इस फॉर्मूले का आप यूज करेंगे। अगर एफिशिएंसी, अगर एफिशिएंसी निकालनी होगी तो इस फॉर्मूले का यूज कर लेंगे, I out V output upon into current output upon V input into current input, ठीक है। और अगर एफिशिएंसी दे के कोई टर्म पूछा होगा तो इस रिलेशन का यूज करो, जो भी सारी चीज़ें दे रखी होंगी कोई एक चीज़ मिसिंग होगी वो यहाँ से आ जाएगी। कंफर्टेबल है, क्लियर है। अब अगर वही बच्चा पार्टी एफिशिएंसी 100% हो जाती है, अगर एफिशिएंसी किसी चीज़ की 100% होगी मतलब को एफिशिएंसी क्या ले लोगे, 1 ले लोगे, मतलब एफिशिएंसी 100% है, मतलब पावर आउटपुट और इनपुट पावर दोनों क्या होंगे बच्चा पार्टी, सेम होंगे। इनपुट और आउटपुट का पावर क्या होगा, सेम होगा, मतलब V out into current output is equal to V in. एक चीज और ध्यान रखना बच्चा पार्टी, कभी भी एफिशिएंसी अगर तुम्हें परसेंटेज में चाहिए, एफिशिएंसी अगर आपको परसेंटेज में चाहिए तो इंटू हंड्रेड परसेंट कर दोगे, जो भी ये टर्म आएगा उसे हंड्रेड परसेंट मल्टीप्लाई कर दोगे तो एफिशिएंसी की वैल्यू तुम्हें इन परसेंटेज आ जाएगी। कंफर्टेबल है, क्लियर है। एफिशिएंसी अगर परसेंटेज में चाहिए तो आप क्या करेंगे, इंटू हंड्रेड परसेंट। क्लियर है। तो ये तो पूरी बातें हो गई ट्रांसफार्मर के लिए। सबसे पहली बात, किसके फिनोमेना पे काम करता है, Mutual Inductance के काम करेगा, सिर्फ और सिर्फ एसी सप्लाई पे काम करेगा, डीसी पे सप्लाई पे नहीं काम करेगा। क्या रिलेशन फॉलो करता है बच्चा पार्टी नंबर ऑफ टर्न्स और करंट के लिए, V input upon V output is equal to N one upon N two is equal to I output upon I input. इससे सारे सवाल हो जाएंगे। और जो एफिशिएंसी बेस्ड question जो आएंगे जिसमें एफिशिएंसी का जिक्र होता है, तो एफिशिएंसी के लिए मैंने तुम्हें रिलेशन कंफर्टेबल है, क्लियर है, आगे बढ़ जाते हैं। अब नेक्स्ट कंसेप्ट पढ़ते हैं दोस्त अपना, induced electric field. Induced electric field क्या होता है बच्चा पार्टी, जब किसी भी रीजन में टाइम वेरिंग मैग्नेटिक फील्ड होगी, मैं लिखा देता हूं एक एक बात, ध्यान रखेंगे जिससे आप, if there is time varying magnetic field in any region, किसी भी रीजन में अगर टाइम वेरिंग मैग्नेटिक फील्ड होगी, then there would be then there would be induced electric field in that. तो उस रीजन में क्या होगी, एक इंड्यूस्ड इलेक्ट्रिक फील्ड होगी। अब इंड्यूस्ड इलेक्ट्रिक फील्ड के बारे में क्या, ये क्या खास बात है, कब होगी, पहली बात तो समझ में आना चाहिए जहां पे dB by D T non zero हो। कहीं पे भी अगर टाइम वेरिंग मैग्नेटिक फील्ड हुई, मतलब dB by D T की वैल्यू जीरो के बराबर अगर नहीं हुई, तो उस रीजन में क्या होगा, इंड्यूस्ड इलेक्ट्रिक फील्ड होगी। अब प्रॉपर्टी क्या होती है इंड्यूस्ड इलेक्ट्रिक फील्ड की, प्रॉपर्टी ऑफ, क्या खास बात है ऐसी इंड्यूस्ड इलेक्ट्रिक इलेक्ट्रिक फील्ड तो पहले भी पढ़ रखा है, इस इलेक्ट्रिक फील्ड में क्या खास बात है, property of induced electric field. देखो बच्चा पार्टी, सवाल जो आता है इलेक्ट्रिक फील्ड की प्रॉपर्टी पे ही आता है, इंड्यूस्ड इलेक्ट्रिक फील्ड। तो इसकी जो दो बहुत खास प्रॉपर्टी है, पहली बात, induced electric field forms closed loop. जो इलेक्ट्रोस्टैटिक इलेक्ट्रिक फील्ड थी, मतलब वो इलेक्ट्रिक फील्ड जो चार्ज की वजह से प्रोड्यूस होती थी पहले चैप्टर में, कूलॉम्ब्स लॉ वाले चैप्टर में, वो कैसी होती थी, वो कभी भी क्लोज लूप नहीं बनाती थी। लेकिन यहां पे जो इलेक्ट्रिक फील्ड है, इसका जो अ, जीवन उत्पन्न हो रहा है, ये जो प्रोड्यूस हो रही है, वो प्रोड्यूस चार्ज की वजह से नहीं हो रही है, किसकी वजह से हो रही है, टाइम वेरिंग मैग्नेटिक फील्ड की वजह से हो रही है। और जो टाइम वेरिंग मैग्नेटिक फील्ड की वजह से इलेक्ट्रिक फील्ड प्रोड्यूस होती है उसे कहते हैं इंड्यूस्ड इलेक्ट्रिक फील्ड, और वो क्लोज लूप फॉर्म करती है। Second, induced electric field is of non conservative nature. कैसे नेचर की होती है ये? नॉन कंजर्वेटिव नेचर की होती है। जबकि जो अपन ने कूलॉम्ब्स लॉ में जब इलेक्ट्रोस्टैटिक फील्ड के बारे में पढ़ा था वो कैसी होती थी? कंजर्वेटिव। लेकिन इंड्यूस्ड इलेक्ट्रिक फील्ड, कभी भी टर्म आ जाए इंड्यूस्ड इलेक्ट्रिक फील्ड, तो इंड्यूस्ड इलेक्ट्रिक फील्ड कैसी होती है? नॉन कंजर्वेटिव नेचर की होती है और हमेशा क्या बनाती है? क्लोज लूप बनाती है। कब भी किस रीजन में पाई जाएगी, कहां पे इंड्यूस्ड इलेक्ट्रिक फील्ड पाई जाएगी? उस रीजन में पाई जाएगी जहां पे टाइम वेरिंग मैग्नेटिक फील्ड हो। मतलब डीबी बाई डी टी की वैल्यू अगर जीरो नहीं हुई, डीबी बाई डी टी की वैल्यू अगर जीरो नहीं हुई तो इंड्यूस इलेक्ट्रिक फील्ड होगी ही होगी, जो कि क्लोज लूप बनाएगी और नॉन कंजर्वेटिव नेचर की होगी। क्लोज लूप भी बनाएगी और नॉन कंजर्वेटिव नेचर की। यहां तक क्लियर है? अब इंड्यूस इलेक्ट्रिक फील्ड को लेकर सिर्फ एक ही केस, एक ही फॉर्मूला अपने सिलेबस में, कौन सा? Induce electric field in cylindrical region. NCERT में एक हेडिंग है, ठीक है, वो बहुत अलग अलग तरीके से प्रोड्यूस सकती है, लेकिन ncert में क्या है, सिर्फ एक ही हेडिंग है, सिलिंड्रिकल रीजन। आज तक की हिस्ट्री में चाहे आईआईटी का question हो चाहे neet का सवाल हो, दोनों में अगर सवाल पूछे गए हैं तो कौन से रीजन में पूछे गए? सिलिंड्रिकल रीजन को लेके इंड्यूस इलेक्ट्रिक फील्ड के बारे में पूछा गया है। भाई जो ncert में दे रखा है वही तो पूछेंगे। तो मान लो ये कोई सिलेंडर है, ये कोई सिलेंड्रिकल रीजन है दोस्त, या रुको इसको मैं हटा ही देता हूं कंप्लीटली, नया बनाता हूं पूरा। ये कोई बच्चा पार्टी सिलेंड्रिकल रीजन है जिसके अंदर इलेक्ट्रिक फील्ड प्रेजेंट या मैग्नेटिक फील्ड प्रेजेंट है। पहले इसके अंदर ये मैग्नेटिक फील्ड है क्रॉस में, ये मैग्नेटिक फील्ड प्रोड्यूस है इस सिलेंड्रिकल रीजन। ये मैग्नेटिक फील्ड जो है टाइम के साथ वेरी कर रही है। कुछ डीबी बाई dt आपको दे रखा है, डीबी बाई dt की वैल्यू नॉन जीरो है। इस रीजन में टाइम वेरिंग मैग्नेटिक फील्ड है, मैग्नेटिक फील्ड चेंज हो रही है टाइम के साथ, तो dB by dt magnetic field constant नहीं है, चेंज हो रही है, इसलिए dB by dt not equal to zero. तो इस सिलेंड्रिकल रीजन की जो रेडियस है वो कितनी दे रखी है आपको, कैपिटल आर है। तो इसके सेंटर में अगर यहाँ पे टाइम वेरिंग मैग्नेटिक फील्ड है तो क्या बच्चा पार्टी यहाँ पे एक इलेक्ट्रिक फील्ड आएगी? बिल्कुल आएगी। तो किसी डिस्टेंस are पे, लेट्स से ये पॉइंट है जो कि सेंटर से आर दूरी पे है, इस पॉइंट आर पे, ये पॉइंट जो है ना, ये पॉइंट जो है पी, इस पॉइंट पी जो कि सेंटर से आर दूरी पे, इस पॉइंट पी पे मैं इलेक्ट्रिक फील्ड की मैग्नीट्यूड निकालना चाहता हूं। कंफर्टेबल है? तो बच्चा पार्टी, ये जो मैंने एक डॉटेड छोटा सा सर्किल बनाया है, इस पॉइंट पी जो कि आर दूरी था उसको, उसकी डिस्टेंस को रेडियस मानता हुआ ये जो मैंने इनर सर्किल बनाया है, इस इनर लूप से मैं एक फ्लक्स लिखना चाहता हूं। तो फ्लक्स को क्या बच्चा पार्टी बी डॉट ए लिखा जाएगा, magnetic field into area. Area क्या बच्चा पार्टी, इस लूप का एरिया अगर रेडियस आर थी इसकी, अगर बच्चा पार्टी ये जो पॉइंट पी है वो सेंटर से आर दूरी पे है, तो इस लूप की जो एरिया आएगी क्या पाई आर स्क्वायर आएगी। अब इंड्यूस ईएमएफ क्या माइनस का d phi by d t लिखते हैं दोस्त। देखो पाई आर स्क्वायर एरिया तो कांस्टेंट है, क्या चेंज हो रहा है, मैग्नेटिक फील्ड ही तो चेंज हो रही है, डीबी बाई डी टी ही तो चेंज हो रही है, तो pi r square area into dB by d t लिख सकते हैं ईएमएफ को। और ईएमएफ मतलब पोटेंशियल डिफरेंस, और क्या बच्चा पार्टी अपन ने पढ़ा था पोटेंशियल डिफरेंस को ई डॉट डी एल लिख देते हैं। पोटेंशियल डिफरेंस क्या माइनस का ई डॉट डी एल होता है, is equal to minus times pi r square into d B by d t. आप देखेंगे बच्चा पार्टी ये माइनस साइन और ये माइनस साइन खट जाएगा। अब क्योंकि मैंने ये एक सिमेट्रिकल रीजन लिया है, ठीक है, ये एक सिमेट्रिकल रीजन, तो इस लूप में कहीं भी जाओगे तो ये जितने भी पॉइंट्स मिलेंगे सारे के सारे पॉइंट्स क्या बच्चा पार्टी सेंटर से आर दूरी पे ही होंगे। तो इस लूप में, पूरे लूप में कहीं भी घूम जाओ, हर जगह इलेक्ट्रिक फील्ड का जो मैग्नीट्यूड आएगा वो कांस्टेंट आने वाला है। तो चूंकि इलेक्ट्रिक फील्ड अगर कांस्टेंट आने वाली है तो इंटीग्रल डीएल लिख देंगे is equal to pi r square into d B by d t आ जाएगा। <clears throat> यहां तक कंफर्टेबल है। अब अगर इंटीग्रल डीएल लिखते हैं, इस लूप में अगर इंटीग्रल डीएल लिख के चल जाओगे तो इंटीग्रल डीएल क्या इस लूप का सरकमफ्रेंस आ जाएगा।
Electric field E integral dl, अगर इस लूप पे इंटीग्रल डीएल सारे एलिमेंट्स को जोड़ दोगे क्या ये this circumference of this smaller circle आ जाएगा जो कि टू पाई आर होगा, that is equal to pi r square into d B by d t होगा। इस आर से ये आर निपटा दो, पाई से पाई निपटा दो, तो जो इलेक्ट्रिक फील्ड का फॉर्मूला आ गया बच्चा पार्टी, ये क्या हो गया यार, रुक जाओ बच्चा पार्टी में फिर से लिखना पड़ेगा, यहाँ पे कुछ एरर हो गई तो पूरे को मैंने हटाया था। तुम्हें लिखना नहीं पड़ेगा, तुमने सही लिखा है, तुम्हें कोई गलती नहीं है, बस मेरे को मेहनत बढ़ गई एक बार। तो अगर बच्चा पार्टी इस स्मॉलर लूप से मैं फ्लक्स लिखता हूँ एसोसिएटेड, तो फ्लक्स क्या मैग्नेटिक फील्ड इंटू एरिया लिखते हैं। एरिया क्या बच्चा पार्टी उस स्क्वायर लूप का पाई आर स्क्वायर हो जाएगा। अगर मैं इंड्यूस ईएमएफ की बात करूं तो minus times pi r square या minus times d phi by d t लिखते हैं। यहां से इंड्यूस ईएमएफ क्या minus times pi r square तो कांस्टेंट है, जो वेरी कर रहा है वो मैग्नेटिक फील्ड चेंज हो रही है तो d B by d t लिख देंगे। क्या इस इंड्यूस ईएमएफ या पोटेंशियल डिफरेंस को क्या भारतीय संस्कृति में integral electric field dot dl vector लिखा गया है, इज इक्वल टू माइनस का pi r square into d B by d t हो जाएगा। जो कट रहा है उसे काट दे। अब समझना, चूंकि ये पूरा सेंटर से हर पॉइंट की दूरी कांस्टेंट है तो इलेक्ट्रिक फील्ड हर जगह पे कांस्टेंट आएगी, तो इलेक्ट्रिक फील्ड का मैग्नीट्यूड कांस्टेंट आएगा, इनटू इंटीग्रल डीएल लिख दूंगा, is equal to pi r square into d B by d t के बराबर हो जाएगा। ये इंटीग्रल डीएल इस पूरे लूप में अगर चल जाओगे तो इंटीग्रल डीएल क्या circumference of this smaller circle आ जाएगा, that is E into two pi r हो जाएगा।
Is equal to pi r square into d B by d t हो जाएगा दोस्त। अब देखो जो कट रहा है उसे निपटा दो, पाई से पाई निपट गया, इस आर से ये पावर चली गई, तो यहाँ से जो इलेक्ट्रिक फील्ड की वैल्यू आ गई वो आ गई R upon two into d B by, ये फॉर्मूला। इलेक्ट्रिक फील्ड की वैल्यू क्या आ गई, R upon two into d B by d t. कुछ नहीं, जब भी question आएगा तो मैं मैग्नेटिक फील्ड का जो फॉर्म फंक्शन होगा वो कुछ दे रखा होगा, मैग्नेटिक फील्ड का कोई जो भी फंक्शन होगा, जो भी वैल्यू होगी two t square minus three t जो भी है, magnetic field as a function of time तुम्हें दे रखी होगी, तुम्हें इस फॉर्मूले का यूज़ करना होगा। इन साइड वाले पॉइंट के लिए R by two into d B by d t formula लगा देंगे, आपका आंसर आ जाएगा। उससे भी इंपॉर्टेंट चीज़ ये है कि आपको ये ध्यान रखा इन साइड वाले पॉइंट के लिए जो इलेक्ट्रिक फील्ड है वो डिस्टेंस आर के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है। वो इनसाइड वाले पॉइंट के लिए जो इलेक्ट्रिक फील्ड है वो directly proportional to distance r है। आर क्या है, डिस्टेंस फ्रॉम द, क्लियर है। अब इसके बाद आता है आउटसाइड वाले पॉइंट पे। मान लो इस रीजन में मैग्नेटिक फील्ड थी, हमने पॉइंट पी जो ले लिया वो बाहर ले लिया, वो जिस रीजन में मैग्नेटिक फील्ड है, भाई देखो मैग्नेटिक फील्ड तो सिर्फ इतने से रीजन में ही है, हमने जो पॉइंट ले लिया ये कोई सिलेंड्रिकल रीजन है जिसका रेडियस कैपिटल आर है, हमने इससे बाहर कोई पॉइंट ले लिया आर डिस्टेंस पे, स्मॉल आर, तो इस बाहर वाले लूप के लिए जब मैं फ्लक्स लिखूंगा तो मैग्नेटिक फील्ड इनटू एरिया बाहर वाले का पाई आर स्क्वायर हो जाएगा, क्योंकि आपकी बाहर वाले लूप की रेडियस स्मॉल आर है, ठीक है। लेकिन जब आप ध्यान देंगे तो मैग्नेटिक फील्ड इस रीजन में तो है नहीं, ये जो बाहर ये जो एरिया दिख रहा है इस रीजन में तो मैग्नेटिक फील्ड है नहीं, तो जो फ्लक्स लिंक है वो तो सिर्फ इतने सिलेंड्रिकल रीजन में जो एरिया है उसी से लिंक्ड है। तो जब फ्लक्स लिखोगे तो जिस एरिया में मैग्नेटिक फील्ड है उसी रीजन के एरिया से मल्टीप्लाई करोगे, किस रीजन में, किस आर रेडियस के रीजन में ही, कैपिटल आर रीजन के रेडियस में ही मैग्नेटिक फील्ड मौजूद है, तो जो फ्लक्स लिखोगे वो pi capital R square into B लिख दोगे। अब अगर बच्चा पार्टी में इंड्यूस ईएमएफ की बात करूं तो वो क्या होता है, माइनस का d phi by d t होता है।
पाई आर स्क्वायर तो कांस्टेंट हो गया into dB by D T. EMF को क्या बच्चा party integral E dot dl लिखते हैं, पाई कैपिटल आर स्क्वायर। माइनस से माइनस कट जाएगा, चूंकि इलेक्ट्रिक फील्ड, चूंकि सिलेंडर सर्कुलर शेप ले लिया है तो हर पॉइंट पे जो भी इलेक्ट्रिक फील्ड की वैल्यू आएगी कांस्टेंट आएगी, तो ई तो बाहर आ गया। Integral dl is equal to pi capital R square into dB by D T आ जाएगा। इंटीग्रल डीएल, इस डॉटेड लाइन पे हर डीएल को तो इंटीग्रल डीएल निकालोगे तो इस पूरे डॉटेड लाइन पे अगर यहाँ से चल के यहाँ चले जाओगे तो क्या सरकमफ्रेंस ऑफ सर्किल आ जाएगा। तो इंटीग्रल डीएल की वैल्यू क्या लिख दोगे, E into two pi small r, small r क्या है, radius of this bigger loop, is equal to pi capital R square into dB by D T. आप देखेंगे बच्चा पार्टी तो पाई से पाई कट जाएगा। Again electric field for outside region, outside point के लिए इलेक्ट्रिक फील्ड का फॉर्मूला आ गया capital R square upon two times small r into dB by D T. देखो capital R is radius of cylindrical region, वो तो कांस्टेंट है, डिस्टेंस क्या वेरी कर सकती है, स्मॉल आर। तो आउटसाइड रीजन के लिए जब आप इलेक्ट्रिक फील्ड का फॉर्मूला देखेंगे तो वो क्या है, inversely proportional to radius आ रहा है। आउटसाइड रीजन के लिए आप देखेंगे तो स्मॉल आर के इनवर्सली प्रोपोर्शनल आ रही है फील्ड का फॉर्मूला, और इनसाइड वाले रीजन के लिए directly proportional to small r. बस इसी दो बात का फायदा उठा के फील्ड का ग्राफ बना दिया जाता है और वही ग्राफ आपके एग्जाम में आता है। अगर बच्चा पार्टी सिलिंड्रिकल रीजन के लिए electric field versus distance r का मैं ग्राफ बनाऊं तो वो कैसा आता है, इनसाइड वाले पॉइंट के लिए डायरेक्टली प्रोपोर्शनल था तो कुछ इस तरीके की इलेक्ट्रिक फील्ड आएगी, डायरेक्टली प्रोपोर्शनल मतलब स्ट्रेट लाइन। और ये तो सरफेस पे पहुंच गए, r is equal to capital R तक, और जैसे ही आउटसाइड वाले रीजन में जाएंगे तो इनवर्सली प्रोपोर्शनल आर की वजह से कुछ इस तरीके। तो electric field, induced electric field versus distance r का जो ग्राफ आता है एक सिलेंड्रिकल रीजन में वो कुछ इस तरीके का आता है, E induced, induced electric field versus distance, centre से डिस्टेंस का ग्राफ कुछ है। अब यही ग्राफ पे बेस्ड ही सवाल आते हैं, पूछ देगा कि कौन सा ग्राफ बता रहा है, एक ही ग्राफ है, बस ग्राफ की शक्ल मैच करा के आंसर टिक कर देना है। नहीं देखते तो ये देखो पी वाई क्यू है, ये आपका पी वाई क्यू है NEET का।
<clears throat> पूछा है cylindrical space of radius r is filled with a uniform magnetic induction parallel to the axis of cylindrical. If B changes, देखो लिख रखा है मैग्नेटिक फील्ड चेंज हो रही है किसी कांस्टेंट रेट पे, अगर मैग्नेटिक फील्ड चेंज होगी तो इंड्यूस इलेक्ट्रिक फील्ड आएगी। Induce electric field, the graph showing the variation of induced electric field distance r. तो इनसाइड वाले रीजन में तो कुछ इस तरीके का वेरिएशन आएगा, आउटसाइड में इनवर्सली प्रोपोर्शनल टू आर आएगा, इसलिए option number one is the correct choice हो जाएगा। आई होप यहाँ तक सभी बच्चे हंड्रेड परसेंट जहर लेवल कंफर्टेबल होंगे, क्लियर। अब नेक्स्ट टॉपिक आता है आपके पास एसी जनरेटर। तो एसी जनरेटर क्या होता है बच्चा पार्टी समझना। जितना भी इलेक्ट्रिसिटी प्रोड्यूस हो रही है भाई, वो एसी इलेक्ट्रिसिटी ऑल्टरनेटिंग करंट ही प्रोड्यूस हुआ रहा है पावर प्लांट पे, तो वो हो कैसे रहा है? अगर तुम ध्यान से सही मायनों में प्रोसेस को समझो तो हो क्या रहा है। जैसे मान लो हाइड्रो पावर प्लांट है, ठीक है, डैम बने हैं, डैम पे क्या होता है, बड़े बड़े गेट्स लगे होते हैं, पानी को रोका जाता है। अब वहां पे अगर इलेक्ट्रिसिटी प्रोड्यूस कराते हैं तो क्या करते हैं, नीचे टरबाइन रखते हैं, उस टरबाइन की ब्लेड पे डैम का पानी गिराते हैं, तो वो जब पानी फोर्स से आता है, गिरता है, तो टरबाइन की जो ब्लेड्स होती है वो घूमती हैं, और वो जब घूमती हैं उसी से इलेक्ट्रिसिटी प्रोड्यूस होती है। थर्मल पावर प्लांट में क्या होता है, कोयला जलाते हैं, कोयला जला के पानी को स्टीम में कन्वर्ट करते हैं, और हाई प्रेशर स्टीम क्या करते हैं, जाके सीधा टरबाइन की ब्लेड्स पे मारते हैं। तो वो हाई प्रेशर स्टीम जब टरबाइन की ब्लेड्स पे जाती है, पड़ती, स्ट्राइक करती है, तो टरबाइन की ब्लेड्स घूमना शुरू कर देती है, cut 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 cut, और जब वो घूमती है तो इलेक्ट्रिसिटी प्रोड्यूस होती है। सिंपल सी बिना बात है। विंड मिल्स जो होती है देखिए, तो विंड मिल्स में क्या होता है, बड़े बड़े पंखे होते हैं, हवा चलती है, हवा आके टकराती है तो उसकी वजह से वो पंखे घूमते हैं। अगेन पंखे घूम रहे हैं तो पंखे के अंदर क्या है, टरबाइन है, वो टरबाइन घूम रही है, टरबाइन के घूमने की वजह से इलेक्ट्रिसिटी प्रोड्यूस। मतलब कहीं भी कोई भी इलेक्ट्रिसिटी प्रोड्यूशन प्रोडक्शन अगर हो रहा है कॉमर्शियल बड़े स्केल पे, तो वो रोटेशन इफेक्ट से ही हो रहा है। तो जो टरबाइन होता है उसके अंदर होता है क्या, उसके अंदर कुछ नहीं होता, उसके अंदर एक बहुत बड़ी सी मैग्नेट्स लगी होती है। टरबाइन के अंदर क्या होता है, बहुत बड़ी सी मैग्नेट बनी पर, होती है, परमानेंट मैग्नेट जिनकी मैग्नेटिक फील्ड होती है। और क्या होता है, वहां पे कॉपर की कॉइल होती है, कॉपर की कॉइल होती है, वही कॉइल जो है ना, जब आप पानी गिराते हो या किसी भी चीज से ब्लेड्स को घुमा रहे हो, तो वही कॉइल घूमती है एक मैग्नेटिक फील्ड में। तो कॉइल के घूमने, मैग्नेटिक फील्ड में घूमने की वजह से इलेक्ट्रिसिटी कैसे प्रोड्यूस होती है, इसी बात को एसी जनरेटर में समझते हैं। तो मान लो ये कोई कॉइल पड़ी है जिसके नंबर ऑफ टर्न्स एन है और एरिया ऑफ कॉइल ए है, तो ये जो फ्लक्स इस वक्त बी मैग्नेटिक फील्ड में पड़ा हुआ है, तो मैग्नेटिक फील्ड ये बी रही, एरिया वेक्टर ये रहा, तो मैग्नेटिक फील्ड और एरिया वेक्टर में क्या ये थीटा एंगल दिख रहा है? तो जो फ्लक्स होगा, फ्लक्स को क्या बच्चा, नंबर ऑफ टर्न्स अगर एन है तो N into magnetic field into area, क्या यही फ्लक्स लिखेंगे इस कॉइल से लिंक्ड? अगर ये कोई कॉपर की कॉइल है, वाइंडिंग करके रखी हुई है, यहाँ पे एन नंबर ऑफ टर्न्स है, एरिया ए है, मैग्नेटिक फील्ड में प्रोड्यूस है रखी हुई, तो क्या फ्लक्स ये होगा? डॉट प्रोडक्ट खोलेंगे तो क्या कॉस ऑफ थीटा आ जाएगा? अब अगर बच्चा पार्टी मैं इसको ओमेगा एंगुलर वेलोसिटी से घुमा रहा हूं, इस कॉइल को इस मैग्नेटिक फील्ड में अगर मैं ओमेगा एंगुलर वेलोसिटी से घुमा रहा हूं तो ये जो थीटा होगा, कितने प्रतिशत भारतीय सर्कुलर मोशन में पढ़ चुके हैं कि थीटा की value omega angular velocity into time होती है। थीटा एंगुलर डिस्प्लेसमेंट के एंगुलर वेलोसिटी इनटू टाइम होता है। बस ये चीज़ यहाँ पे पुट कर दो तो नेट फ्लक्स किसके बराबर आ जाएगा, N B A cos theta की जगह ओमेगा टी पुट कर दो, <coughs> ये फ्लक्स आ गया। क्या बच्चा पार्टी जो इंड्यूस ईएमएफ होता है वो फेरेडे एंड लेंज चचा ने मिलके हमें बताया था माइनस का d phi by D T होता है। डिफ्रेंशिएट कर दो, एन कांस्टेंट है, मैग्नेटिक फील्ड कांस्टेंट है, ए कांस्टेंट है। कॉस का डिफ्रेंशिएशन भारतीय संस्कृति में, कॉस थीटा का डिफ्रेंशिएशन भारतीय संस्कृति में क्या माइनस का साइन थीटा बताया, माइनस का साइन ओमेगा टी। अब ओमेगा भी था अंदर तो ये भी हम डिफ्रेंशिएट जब चेन रूल से करोगे तो ओमेगा टी का डिफ्रेंशिएशन करोगे तो ओमेगा और आ जाएगा, ये माइनस ये माइनस तो प्लस हो जाएंगे, तो इंड्यूस ईएमएफ जो आ जाएगा एन बी ए, ये वाला भी ओमेगा यहाँ पहुंचा दो, माइनस माइनस प्लस हो जाएगा, N B A omega sine of omega T हो जाएगा। तो ये जो टर्म आ रहा है इसी को बोलते हैं पीक वैल्यू ऑफ वोल्टेज बोलते हैं। इस पूरे टर्म को अगर मैं ई नॉट बोल दूं, E is equals to E naught sine of omega T हो जाएगा, वेयर ई नॉट किसके बराबर होगा, N B A omega, that is maximum value of voltage.
अब समझ में आया, कहीं भी अगर तुमने एसी कभी बचपन में पढ़ा हो या कभी गलती से पढ़ लिया हो, तो ऑल्टरनेटिंग करंट को क्यों रिप्रेजेंट किया जाता है V is equals to V naught sine of omega T या I is equals to I naught sine omega T। इसलिए साइनोसोडल एसी बोलते हैं, या हम जो सिलेबस में साइनोसोडल पढ़ते हैं इसलिए पढ़ते हैं क्योंकि जो हम कॉमर्शियली बड़े स्केल में प्रोड्यूस कर रहे हैं वो साइनोसोडल एसी ही प्रोड्यूस हो रही है। अभी देखो बिल्कुल बेसिक से फ्लक्स लिखा है NBA, B dot A formula खोलोगे डॉट प्रोडक्ट का तो कॉस थीटा आ जाएगा। थीटा को क्या लिख दोगे, ओमेगा टी लिख दोगे, डिफ्रेंशिएट करोगे तो देखो ये रिलेशन आ जाएगा। तो जो हम इक्वेशन पढ़ते हैं ओरिजिनल या साइन, कभी भी एसी के बारे में पढ़ते हैं तो हम साइनोसोडल एसी पढ़ते हैं, या कभी भी ऑल्टरनेटिंग करंट का या ऑल्टरनेटिंग वोल्टेज का मैं ग्राफ बनाता हूँ, voltage versus EMF versus time का ग्राफ बनाता हूँ, तो कुछ इस तरीके का ग्राफ बनता है। क्यों बनता है? क्योंकि प्रोड्यूस ही साइनोसोडल हो रही है, ठीक है। ये अपने मन से साइन थीटा नहीं ले आए, जब प्रोडक्शन हो रहा है तो अपने आप जो प्रोडक्शन में जो वेवफॉर्म, जिस तरीके की वेवफॉर्म जनरेट हो रही है ऑल्टरनेटिंग करंट की या ऑल्टरनेटिंग वोल्टेज की, वो साइनोसोडल वेवफॉर्म ही जनरेट हुई अपने आप नेचुरली। इसीलिए यही नेचुरल प्रोडक्शन ऑफ एसी है, इसीलिए इसको पढ़ा जाता है। तो अगला चैप्टर जो अपन पढ़ने वाले हैं वो एसी के बारे में ही पढ़ने वाले हैं। तो this was all about the AC generator. अब एक ये लास्ट छोटा सा पार्ट है R-L DC Circuits. जो नया एनटीए का सिलेबस है उसके हिसाब से उन्होंने इसको मेंशन नहीं किया है, बट चूंकि बहुत ही सिंपल और बहुत इजी क्यूट सा पार्ट है, बहुत ईजिली मैं तुम्हें समझा दूंगा, तो बिल्कुल भी रिस्क नहीं लेने का है, तो पढ़ लो मेरे हिसाब, ठीक है, मेरे हिसाब से पढ़ लो, इसलिए मैं तुम्हें पढ़ा दे रहा हूँ और तुम पढ़ लो। तो देखो दोस्त, R-L DC Circuits में दो तरीके की एनालिसिस है। पहली है स्टीडी स्टेट एनालिसिस और दूसरी है Transient Analysis. तो पहले steady state analysis, steady state analysis में दो पार्ट है। पहला at t is equal to zero, मतलब किसी सर्किट में इंडक्टर लगाओ, R L D C मतलब रेजिस्टेंस एंड इंडक्टर, किसी सर्किट में इंडक्टर लगाओ और जस्ट आपने स्विच ऑन किया हो, just t is equal to zero की बात, तो at t is equal to zero क्या होता है बच्चा पार्टी, ये कोई इंडक्टर है, at t is equal to zero मतलब जस्ट आफ्टर स्विच, मान लो आप जस्ट स्विच कनेक्ट कर रहे हो, ये बैटरी से कनेक्टेड है, आपने जस्ट स्विच क्लोज किया, जस्ट बैटरी क्लोज करी है, तो just t is equal to zero मतलब जस्ट आपने सर्किट कंप्लीट किया है। तो इनिशियली बोलो या at t is equal to zero बोलो या जस्ट आपने सर्किट कंप्लीट किया है। इंडक्टर कैसा बिहेव करता है, inductor behave like an open circuit, मतलब आप इसको ऐसा मान सकते हैं।
<clears throat> जैसे ही स्विच क्लोज करेंगे तो ये इंडक्टर कैसा बिहेव करेगा, एक ओपन सर्किट जैसा बिहेव करेगा। At t is equal to zero inductor behaves like open circuit. तो जब भी t is equal to just after closing the switch पूछा है, t is equal to zero लिखा है, t is equal to zero बोल दिया या just after closing the switch बोल दिया, तो आपको इंडक्टर को एक ऐसा ओपन सर्किट मान के question को सॉल्व कर देना। दूसरा आपसे स्टेडी स्टेट एनालिसिस में बात करेगा आफ्टर लॉन्ग टाइम। question में अगर लिखा है आफ्टर लॉन्ग टाइम या t is equal to infinite, long time दे दिया या t is equal to infinite बोल दिया या कुछ नहीं दिया, कुछ भी नहीं दिया है तो भी आप यही वाला केस मानेंगे। At t is equal to infinite oblique nothing is, ये भी नहीं बता रहा कि जस्ट स्विच क्लोज कर रहे हो t is equal to zero की बात कर रहा है या टी, कुछ भी नहीं बता रखा, नथिंग इज गिवन, उस भी केस को भी तुम ये वाला ही केस समझोगे t is equal to infinite वाला आफ्टर लॉन्ग टाइम। तो लॉन्ग टाइम बाद, थोड़ी समय बाद क्या होता है बच्चा पार्टी, जो इंडक्टर लगा होता है किसी भी सर्किट में, मान लो ये सर्किट था, काफी देर से क्लोज है, काफी देर से क्लोज है, तो आफ्टर ए लॉन्ग टाइम क्या होगा बच्चा party, after a long time ये इंडक्टर कैसा बिहेव करने लगता है, शॉर्ट सर्किट। आप इंडक्टर को रिप्लेस कर सकते हो एक कंडक्टिंग वायर से। Inductor behaves like short circuit after a long time. ठीक है, तो दो बातें पूछी जाएगी आपसे स्टेडी स्टेट एनालिसिस में, एक just after switch is on, just after switch is on या t is equal to zero का सेंस निकल के आ रहा है, या t is equal to t is equal to zero या जस्ट आपने स्विच अभी ऑन किया है तो इंडक्टर एक ओपन सर्किट जैसा बिहेव करेगा। जहां पे भी इंडक्टर था वहां पे एक सर्किट को ब्रेक कर दो। और अगर आफ्टर ए लॉन्ग टाइम पूछा है या कुछ भी नहीं दे रखा है तो आप लॉन्ग टाइम ही मानोगे, उस केस में इंडक्टर को एक कंडक्टिंग वायर से रिप्लेस करके सर्किट को सॉल्व करो। जैसे कि एग्जाम्पल के तौर पे मैं एक सवाल तुम्हें करवाता हूँ।
<clears throat> पहला सवाल, figure shows a L R circuit. L R मतलब इस सर्किट में सिर्फ इंडक्टर और रजिस्टर्स कनेक्टेड है। When the switch S is closed, the current through resistor R1, R2 and R3 are I1, I2, R3 respectively. Value of I1, I2, I3 at t is equals to 0. तो question में t is equals to 0 पूछा है, मतलब जैसे ही स्विच क्लोज कर रहे हो जस्ट आफ्टर, तो जस्ट आफ्टर क्या होगा बच्चा पार्टी, ये जो इंडक्टर्स हैं ये कैसा बिहेव करेंगे, ओपन सर्किट जैसा बिहेव करेंगे। मतलब जहां पे भी इंडक्टर है वहां से सर्किट को तोड़ दो। अगर बच्चा पार्टी ये एक ओपन सर्किट जैसा बिहेव करेगा, यहाँ पे गैप आ गया, यहाँ पे भी गैप आ गया, तो क्या बच्चा पार्टी इन आर्म में कोई करंट जा पाएगी, क्या इसमें कोई करंट जा पाएगी, क्या जीरो करंट होगी? क्या ये जो I three दिखा रहा है ये भी जीरो, भाई ओपन सर्किट हो गया तो इस ना इस आर्म में कोई करंट होगी ना इस आर्म में, मतलब जो भी करंट होगी वो सिर्फ और सिर्फ क्या ये I one इस वाले लूप में होगी, इसको तो आपने कनेक्ट कर ही दिया है, तो क्या सिर्फ इसी लूप में करंट जा पाएगी? ये भी ओपन सर्किट, ये भी ओपन सर्किट, तो यहाँ पे भी कोई करंट नहीं, यहाँ पे भी कोई करंट नहीं, मतलब ये तो डायरेक्टली मैं कह सकता हूँ आई टू भी जीरो होगा और I three भी जीरो होगा t is equal to zero पे। Just t is equal to zero पे इंडक्टर कैसा बिहेव करता है, ओपन सर्किट। जहाँ पे भी इंडक्टर हो वहां से सर्किट को तोड़ दो, गायब कर दो। इंडक्टर जहाँ पे भी इंडक्टर था इंडक्टर हटा दो और सर्किट खाली छोड़ दो, ब्लैंक छोड़ दो हवा में। तो टूटा हुआ सर्किट में क्या कोई करंट फ्लो होती है? नहीं। तो ना इस आर्म में कोई करंट जाएगी ना इस आर्म में कोई करंट जाएगी। जो भी करंट जाएगी सिर्फ इस सिस्टम में जाएगी। इस सिस्टम में जो करंट I one जाएगी, इस लूप में टोटल वोल्टेज कितनी है, ई। टोटल रेजिस्टेंस देखो, इस पूरे लूप में सिर्फ एक ही रेजिस्टेंस आ रहा है आर वन, तो E by R one. I one की वैल्यू ई बाई आर वन होगी, आई टू जीरो होगा, आई थ्री भी जीरो। सिंपल सवाल होते हैं, डराने भर के होते हैं, दिखाने भर के बस हाथी के दांत हैं, दिखाने के अलग खाने के अलग। कंफर्टेबल है, समझ के कैसे करने हैं सवाल ये। अगला सवाल करो, ratio of initial to final current through the battery. तो पहले इनिशियल की बात कर लेते हैं। इनिशियल मतलब जैसे ही आपने सर्किट को कनेक्ट कर दिया उसके t is equal to zero. Initial मतलब अगर इस t is equal to zero पे मैं ये सर्किट रीड्रॉ करूं, तो ये रेजिस्टेंस था, T is equal to zero पे इंडक्टर को हटा देते हैं, ये एक रेजिस्टेंस, ये एक रेजिस्टेंस, ये बैटरी, ये एक रेजिस्टेंस। तो T is equal to zero पे ये सर्किट कुछ ऐसा दिखेगा। इंडक्टर जो है, इंडक्टर हटा दो, इंडक्टर एक ओपन सर्किट जैसा बिहेव करता है। अगर ये ओपन सर्किट जैसा बिहेव करता है मतलब यहाँ पे तो कोई करंट जाएगी नहीं, मतलब ये तो फर्जी ही लगा हुआ है। तो जो भी करंट फ्लो हो रही होगी, क्या ये सिर्फ नीचे वाले पार्ट में फ्लो हो रही होगी? आई ईएमएफ कितनी है इसकी, ई मान लो, ईएमएफ की वैल्यू वी मान लो, चलो वोल्टेज वी था, तो जो करंट होगी बच्चा पार्टी, क्या V upon total resistance R plus R दोनों सीरीज में है, क्या टू आर होगी? तो क्या initial current V by two R आ गई? क्यों? क्योंकि इनिशियली ये इंडक्टर कैसा बिहेव करेगा, एक ओपन सर्किट जैसा भी। ऊपर वाली आर्म में तो कोई करंट जाएगी नहीं, सिर्फ इसी में फ्लो हो रही है। तो यहाँ दो रेजिस्टेंस आर और आर, तो आर इक्विवेलेंट कितना हो जाएगा, टू आर, तो V by two R current हो जाएगा। क्लियर है? <clears throat> फाइनल की बात करते हैं। फाइनल मतलब आफ्टर लॉन्ग टाइम, मतलब T is equal to infinite वाली एनालिसिस। तो T is equal to infinite पे इंडक्टर कैसा बिहेव करता है, शॉर्ट सर्किट। तो ये एक रजिस्टर थी और जहां इंडक्टर था वहां पे एक कंडक्टिंग वायर लगा देंगे, ये एक रेजिस्टेंस, ये एक बैटरी थी और ये एक रेजिस्टेंस। इस सर्किट में जहां इंडक्टर था, after a long time final की बात करेगा तो उसे आप एक शॉर्ट सर्किट से कनेक्ट कर देंगे, एक कंडक्टिंग वायर से कनेक्ट कर देंगे। तो ये आर आर और ये आर, तीन आर दिखेंगे, आर आर आर। अब अगर तुम इस सर्किट को सॉल्व करना चाहोगे तो तुम्हें समझ में आ रहा है कि यार ये दोनों तो पैरेलल में है, तो इनका इक्विवेलेंट आर बाई टू हो जाएगा। इसका पैरेलल इसके साथ किसके, इसके साथ कैसा है, सीरीज में है। ये आर बाई टू, ये दोनों का जो पैरेलल आया आर बाई टू, वो इसके साथ सीरीज में है। तो इस पूरे सर्किट का जो आर इक्विवेलेंट हो जाएगा वो दिस आर प्लस इनका इक्विवेलेंट आर बाई टू या थ्री आर बाई टू आ जाएगी। तो अब जो इस केस में जो करंट जा रही होगी सर्किट में फ्लो हो रही होगी, इसकी वोल्टेज वी है, आई फाइनल। क्या बच्चा party V upon R equivalent हो जाएगा, that is V upon three R by two, तो two V upon three R हो जाएगा। question में हमसे पूछा क्या है, initial current to final current का रेशियो पूछा है।
तो इनिशियली करंट कितनी फ्लो हो रही थी, V by two R, finally कितनी हो रही है, two V by three R. V से वी कट गया, आर से आर कट गया, तो ये आ जाएगा, ये थ्री ऊपर चला जाएगा, थ्री बाय फोर आ जाएगा। इनिशियल टू फाइनल करंट का रेशियो कितना आ गया, थ्री टू फोर आ गया। Option number four is the correct choice for the given. एक सवाल और करो दोस्त। In the given circuit find the ratio of I1 to I2 where I1 is initial. I1 क्या है, इनिशियल करंट है, and I2 is the steady state. Steady state मतलब t is equals to infinite पे, ठीक है। तो I1 मतलब इनिशियल और फाइनल करंट का रेशियो चाहिए। इनिशियली अगर मैं बात करूं <clears throat> t is equals to zero पे इंडक्टर क्या ओपन सर्किट जैसा बिहेव करेगा। इस सर्किट को रीड्रॉ करूं तो ये 10 वोल्ट की बैटरी, स्विच कनेक्ट कर दिया, ये 6 ओम का रेजिस्टेंस, जहाँ पे इंडक्टर था वो जगह खाली, ये 4 ओम, ये भी 4 ओम, ये सर्किट हो जाएगा। जहाँ इंडक्टर, इंडक्टर से सर्किट को ब्रेक कर दो। इनिशियली इंडक्टर ओपन सर्किट जैसा बिहेव, अगर ओपन सर्किट जैसा बिहेव करता है तो इसका तो कोई काम ही नहीं रह गया, करंट जो आएगी यहाँ से ही फ्लो कर जाएगी ऐसे। तो इनिशियल करंट जो होगी, वोल्टेज इनिशियल कितना है 10 और टोटल 6 प्लस 4 या 1 एम्पियर होगी इनिशियल करंट I one. I one जो इनिशियल करंट है उसकी वैल्यू क्या बच्चा पार्टी, 10 अपॉन 10 दैट इज 1 एम्पियर होगी। फाइनल सिचुएशन में बात करते हैं, फाइनल सिचुएशन में यहां बना देता हूं, T is equal to infinity पे यही सर्किट देखो बच्चा पार्टी, ये 6 ओम, ये कंडक्टिंग वायर जैसा बिहेव करेगा, ये 4 ओम, ये 4 ओम, ये 10 वोल्ट की बैटरी। क्या ये सर्किट ऐसा बदल जाएगा? इस इंडक्टर को हटा के एक कंडक्टिंग वायर लगा दो। अब अगर इस बैटरी से तुम्हें करंट चाहिए, इस बैटरी का वोल्टेज कितना है, 10 वोल्ट है, और करंट कितनी जा रही है इस केस में, आई टू जाएगी फाइनली।
तो तुम देखो बच्चा पार्टी, क्या तुम्हें दिख रहे हैं ये चार और ये चार पैरेलल में है तो इनका इक्विवेलेंट दो ओम आएगा, चार और चार पैरेलल में है तो दो ओम, ये दो ओम इस छह के साथ कैसा है, सीरीज में है, तो इस पूरे सर्किट का जो आर इक्विवेलेंट आ गया वो छह प्लस दो क्या आठ ओम आ गया। तो जो आई टू आएगी बच्चा पार्टी, वोल्टेज कितना है दस, आर इक्विवेलेंट कितना है आठ, दस बटा आठ आ गया, मतलब पांच बटा चार आ गया। तुमसे पूछा क्या I one upon I two का रेशियो पूछा है, तो I one upon I two, I one कितना था वन और आई टू कितनी है फाइव बाय फोर है, तो क्या सॉल्व करके ये आंसर फोर बाय फाइव आ जाएगा। I one upon I two का ratio four by five, four by five को अगर हिंदी में लिखेंगे पॉइंट्स में तो जीरो पॉइंट एट लिख सकते हैं, तो I one upon I two का रेशियो जीरो पॉइंट एट के बराबर आ जाए। I hope यहाँ तक सभी लोग कंफर्टेबल होंगे, क्लियर होंगे और ये बात भी समझ में आ गई होगी कि ये बहुत ही कद्दू से और बहुत ही सिंपल सवाल होते हैं। In figure the find the value of current in 10 ohm resistance when plug of key is inserted. When plug of key K key is inserted, मतलब T is equal to just जैसे ही स्विच इंसर्ट किया वैसे ही पूछ रहा है। मतलब कब पूछ रहा है, T is equal to zero पे पूछ रहा है करंट की वैल्यू। तो T is equal to zero पे सर्किट की अगर शक्ल बनाओगे तो ये देखो दस ओम, ये तीन वोल्ट की बैटरी, ये तीस ओम, और जो ये इंडक्टर था ये तो ओपन सर्किट जैसा बिहेव करेगा T is equal to zero पे। अगर ये ओपन सर्किट जैसा बिहेव करेगा मतलब जो भी करंट होगी क्या वो सिर्फ इसी सर्किट में फ्लो करेगी। तो जो करंट होगी वो तीन अपॉन आर इक्विवेलेंट, ये दस और ये तीन बटा चालीस के बराबर आएगी करंट। क्लियर है दोस्त? तीन बटा चालीस कोई ऑप्शन ही नहीं दिख रहा। Find the value of current in ten ohm resistance when the plug of K key K is inserted is. अच्छा सॉरी, question में क्या लिख रखा है, when plug of K key is inserted <clears throat> just after K, ऐसा नहीं लिखा, मतलब की बस इंसर्ट कर दिया है तब पूछा है, मतलब T is equal to zero पे नहीं पूछा है, T is equal to infinite पे। अगर यहां पे लिखा तो when plug of K is just inserted, इस तरह का शब्द होता है जस्ट इंसर्टेड, मतलब जस्ट अभी इंसर्ट किया तो T is equal to zero पे के इज की इंसर्ट कर दी, इंसर्ट करने के थोड़ी देर बाद तुमसे पूछ रहा है। तो वही मैंने बताया था, अगर कुछ भी नहीं मेंशन हो तो T is equal to infinite वाली मेंशन लेते हैं। तो T is equal to infinite पे क्या बच्चा पार्टी ये एक शॉर्ट सर्किट जैसा बिहेव करेगा, इस पूरे को तुमने एक कंडक्टिंग वायर से रिप्लेस कर दिया। अगर ये शॉर्ट सर्किट जैसा बिहेव करेगा, ये कंडक्टिंग पाथ हो जाएगा, यहाँ तो रेजिस्टेंस है। आपको पता है करंट हमेशा कौन सा पाथ फॉलो करती है, लीस्ट रेजिस्टेंस वाला। अब चूंकि इसकी तो रेजिस्टेंस ही जीरो हो गई, कंडक्टिंग पाथ से कनेक्ट कर दिया, मतलब जो भी करंट आएगी आई वो पूरी की पूरी ऊपर से कनेक्ट फ्लो कर जाएगी। इस आर्म में जो करंट आएगी वो कितनी हो जाएगी, जीरो हो जाएगी, बिकॉज ये दोनों पॉइंट शॉर्ट सर्किटेड हो चुके हैं, इन दोनों पॉइंट का पोटेंशियल सेम हो चुका है, इसलिए इस टेन एम में कोई करंट नहीं जाएगी। जो भी करंट आएगी ऊपर से पास होके फिर इससे पास होके। तो चूंकि करंट थ्रू टेन ओम रेजिस्टेंस पूछी थी, ये शॉर्ट सर्किट जैसा बिहेव करेगा तो कितनी आएगी, जीरो आ जाएगी। ये एक अच्छा सवाल था। आई होप यहाँ तक सभी बच्चे कंफर्टेबल होंगे, क्लियर। ये तो हो गई स्टीडी स्टेट एनालिसिस। अब दूसरी जो एनालिसिस आती है वो आती है Transient Analysis. Transient Analysis क्या होता है समझना बच्चा पार्टी। Transient Analysis में अपने पास एक ही सर्किट है अपने सिलेबस में, एक सिंगल इंडक्टर एक सिंगल रजिस्टर के साथ किसी डीसी बैटरी के थ्रू एक सिंगल इंडक्टर, एक सिंगल रेजिस्टेंस, एक सिंगल बैटरी से कनेक्टेड है। सिर्फ यही एक ही सर्किट Transient Analysis के केस में सिर्फ अपने सिलेबस में जो है वो सिर्फ एक ही सर्किट है, ये वाला सिंपल सिंपल एक सिंगल इंडक्टर, एक सिंगल रजिस्टर और एक सिंगल बैटरी यहाँ पे कनेक्टेड है। तो जैसे ही आप इसे यहाँ पे सर्किट क्लोज करोगे तो इसमें करंट बिल्डअप होना शुरू करेगा, और करंट जो बिल्ड होगा, जो करंट इसमें डेवलप होगा वो टाइम के साथ बढ़ेगा, और जो टाइम के साथ वो करंट का फंक्शन आएगा वो कितना आएगा, I is equal to I naught into one minus e to the power minus t by tau. इस करंट को ग्रोथ सर्किट में जब भी किसी एक इंडक्टर, एक, एक अनचार्ज इंडक्टर को एक रजिस्टर के साथ बैटरी से कनेक्ट करोगे तो जो उसमें करंट फ्लो होगी, करंट की वैल्यू आएगी I is equal to I naught into one minus e to the power minus t by. यहाँ पे तुमसे क्या पूछ सकता है, peak value of current I naught पूछ सकता है। आई नॉट सिंपली क्या हो जाएगा, this voltage V upon resistance R. और क्या पूछा जा सकता है, टाउ के बारे में पूछा जा सकता है।
Tau क्या होता है? एल बाय आर का रेशियो होता है। L by R inductor upon resistance का जो रेशियो होता है उसे टाउ कहते हैं। टाउ होता क्या है? टाइम कांस्टेंट होता है। सॉरी, टाउ क्या होता है? टाइम कांस्टेंट होता है। टाइम कांस्टेंट क्या होता है? Time in which current grows to, current grows to 63% of peak value. Current अपनी पीक वैल्यू का 63% जब हो जाता है उस टाइम को वन टाइम कांस्टेंट कहते हैं। वन टाइम कांस्टेंट की वैल्यू एल बाई आर आती है। तो या तो इन सवालों में टाइम कांस्टेंट पूछते हैं या इस इक्वेशन की मदद से सवाल पूछते हैं। I is equal to I naught into one minus e to the power minus t by tau. इस इक्वेशन में टाउ की value L by R put कर देंगे और जो भी सवाल पूछ, जो भी चीज़ होगी वो निकल जाती है। बहुत सिंपल से सवाल आते हैं, अभी सवाल कराऊंगा और आइडिया लगे। अगर बच्चा, बच्चा पार्टी इस ग्रोथ सर्किट के लिए करंट वर्सेस करंट और टाइम की इक्वेशन है, करंट वर्सेस टाइम का अगर मैं ग्राफ बनाऊं, करंट आई वर्सेस अगर मैं टाइम का ग्राफ बनाऊं तो ये ग्राफ कुछ इस तरीके से आता है ग्रोथ वाले सर्किट। ये जो वैल्यू ऑफ करंट आती है ये पीक वैल्यू ऑफ करंट होती है जिसे आई नॉट कहते हैं, ठीक है। वन टाइम कांस्टेंट जो होता है, जब टाइम की वैल्यू वन टाइम कांस्टेंट के बराबर होती है तो करंट किसके बराबर, 63% ऑफ पीक वैल्यू, मतलब 0.63 times I naught. Peak value मतलब मैक्सिमम वैल्यू क्या है, आई नॉट, जो कि वोल्टेज अपॉन रेजिस्टेंस होती है। तो वन टाइम कांस्टेंट में करंट कितनी हो गई होती है, 0.63 आई नॉट हो गई होती है। कंफर्टेबल है, क्लियर है। और वन टाइम कांस्टेंट की वैल्यू किसके बराबर होती है, L by R, inductance upon resistance का। अब इसके बाद होता है डिके सर्किट। मान लो पहले से ही कोई चार्ज्ड इंडक्टर है, मतलब कोई ऐसा इंडक्टर है जिसमें एनर्जी पहले से स्टोर्ड है, इसे अगर आप किसी रेजिस्टेंस के थ्रू डिस्चार्ज करना चाहोगे, ठीक है, मतलब ऐसा सर्किट जिसमें बैटरी ना लगी हो उसे डिके सर्किट कहते हैं। जैसे ही स्विच करेंगे इंडक्टर की जो करंट होगी वो डिके करेगी और जो डिके होगा वो क्या होगा बच्चा party, I is equal to I naught into e to the power minus t by tau.
टाउ अगेन क्या होता है बच्चा party? L by R inductance upon resistance का रेशियो होता है, इसे टाइम कांस्टेंट ही कहते हैं। डीके सर्किट में जब करंट डिके कर रही है, जब बैटरी कनेक्टेड नहीं है, तब जो टाइम कांस्टेंट की डेफिनेशन हो जाती है वो हो जाती है time in which current decays to 37% of initial, initial जो भी करंट थी उसकी 37% जब डिके हो जाती है उसे वन टाइम कांस्टेंट कहते हैं। तो डिके सर्किट में अगर करंट वर्सेस टाइम का ग्राफ मैं बनाऊं तो इनिशियली मैक्सिमम करंट मिलती है और फिर डिके करके जीरो को अप्रोच। इनिशियली मैक्सिमम करंट मिलती है I naught. One time constant के बाद जब टाइम वन टाइम कांस्टेंट के बराबर हो जाता है तो करंट कितनी हो गई होती है? 37%, मतलब 0.37 टाइम्स आई नॉट हो चुकी। कंफर्टेबल है, क्लियर है? I know तुम्हें अभी बहुत ज़्यादा क्लैरिटी, बहुत ज़्यादा मज़ा नहीं आया, लेकिन जैसे ही आप सवाल सॉल्व करेंगे आपके को मज़ा आने लगे, आपको समझ में आने लगेगा। <clears throat> बहुत सिंपल सवाल आते हैं। In the circuit show in the figure inductance दे रखा है, रेजिस्टेंस दे रखा है, तो क्या सबसे पहले आप टाइम कांस्टेंट निकाल देंगे? Time constant L by R होता है, एल कितना दे रखा है question में? 10 दे रखा है। रेजिस्टेंस कितनी दे रखी है? 5 दे रखी है, तो ये आ गया 2। क्या बच्चा पार्टी ये ग्रोथ सर्किट है, बैटरी लगी है मतलब ग्रोथ सर्किट है। पूछा क्या है? करंट इन द सर्किट पूछा गया है। question में क्या पूछा है? करंट पूछा गया है। तो ग्रोथ वाले सर्किट के केस में मैंने तुम्हें क्या बताया, करंट की एक ही इक्वेशन तुम्हें ध्यान रखनी है बस। करंट की जो इक्वेशन लिखाई थी वो रट लो बस, उसमें वैल्यू पुट करनी है। I is equal to I naught into one minus e to the power minus t by tau. क्या यही इक्वेशन मैंने तुम्हें लिखाई है ग्रोथ के लिए? तुम्हें ज़्यादा कुछ सोचना ही नहीं है, तुम्हें बस इक्वेशन याद रखनी है। अगर बैटरी कनेक्टेड है मतलब ग्रोथ का सर्किट, उसमें करंट की equation I is equal to I naught one minus e to the power minus t by. अब आई नॉट की वैल्यू कैसे निकालोगे? वोल्टेज अपॉन रेजिस्टेंस कर दोगे डायरेक्टली। टाउ कैसे निकालोगे? एल बाय आर कर दोगे। ये इक्वेशन तो रटा रखी है मैंने तुम्हें, अब इसमें वैल्यू पुट कर दो। ईएमएफ 15 वोल्ट है, रेजिस्टेंस इतना है, तो आई नॉट या voltage upon resistance E by R होगा।
EMF E upon resistance R होगा, peak value of current I naught. तो ये कितना था 15, रेजिस्टेंस कितना है 5, ये आ जाएगा 3 एम्पियर। तो वैल्यू पुट करो, I is equal to 3 times 1 minus e to the power minus T upon tau. Tau की वैल्यू कितनी आई है, 2 सेकेंड आई है, माइनस टी बाई टू। पूछा क्या है, करंट इन द सर्किट कितने पे, टाइम की वैल्यू 2 सेकेंड पे। तो इस इक्वेशन में टी की वैल्यू 2 सेकेंड पुट कर दो, 2 से 2 कट जाएगा, 1 बचेगा, e to the power minus 1 बचेगा। तो I is equal to 3 times 1 minus e to the power minus 1, e to the power minus 1 को क्या 1 अपॉन ई लिख सकते हैं। तो करंट का जो इक्वेशन आ गया 3 टाइम्स 1 माइनस 1 बाई ई आ गया। देख लो कौन सा ऑप्शन मैच कर रहा है, 3 टाइम्स 1 माइनस। देखो डराने भर के सवाल है सिर्फ। मैंने तुम्हें जो question में बताया कि अगर ग्रोथ का सर्किट है तो ग्रोथ के लिए तुम्हें ये इक्वेशन याद रखनी है, और डिके के लिए जो बच्चा पार्टी मैंने इक्वेशन बताई, डिके के लिए ये इक्वेशन याद रखनी है, और ग्रोथ ऑफ करंट के लिए बच्चा पार्टी ये इक्वेशन। बस इसमें वैल्यू पुट करनी होगी आई नॉट की और टाउ की, आपके सारे सवाल हो जाए। आई नॉट की value directly V by R होती है, वोल्टेज जो भी ई एम एफ वोल्टेज दे रखा होगा अपॉन रेजिस्टेंस का रेशियो। टाइम कांस्टेंट क्या होता है, एल बाई आर का रेशियो। खत्म। बस ये वैल्यूज इस इक्वेशन में पुट करो, आंसर आ जाएंगे। अभी एक सवाल करके बता, A coil is <coughs> connected to a battery of a coil is connected to a battery of EMF 12 volt and negligible internal resistance. The current in the solenoid grows to 63% of its final steady state value in 0.3 seconds. If the in final steady state current is 0.6 ampere, the inductance of the solenoid आपसे पूछा गया। <clears throat> तो 63% of final steady state 0.3 second में, मतलब वन टाइम कांस्टेंट की वैल्यू question में 0.3 दे रखी है। और वन टाइम कांस्टेंट होता क्या है बच्चा पार्टी, एल बाय आर होता है। भाई 63% ऑफ पीक वैल्यू क्या होता है, वन टाइम कांस्टेंट होता है। और उतनी करंट जाने में कितना टाइम लग रहा है, सिर्फ 0.3 सेकंड लग रहा है, मतलब वन टाइम कांस्टेंट की वैल्यू question के मुताबिक 0.3 है। टाइम कांस्टेंट होता क्या है, एल बाय आर, इसकी वैल्यू 0.3 है, ठीक है। A coil is connected to a battery of EMF 12 volt and negligible internal resistance. The current in the solenoid grows to itna. If the final steady in 0 point, if the final steady state current is 0.6 ampere, the inductance of the solenoid पूछा है। इंडक्टेंस की वैल्यू पूछी है, रेजिस्टेंस तुम निकाल लो। अगर फाइनल करंट जो है Final steady state current मतलब जो पीक वैल्यू ऑफ करंट है वो तुम्हें 0.6 दे रखा है। पीक वैल्यू ऑफ करंट क्या वोल्टेज अपॉन रेजिस्टेंस होती है, जिसकी वैल्यू 0.6 दे रखी है। तो रेजिस्टेंस की वैल्यू यहाँ से क्या वोल्टेज अपॉन 0.6 हो जाएगी। वोल्टेज कितना है 12 अपॉन 0.6, तो ये आ जाएगा रेजिस्टेंस की वैल्यू 20 ओम। अब यहाँ से L कितना हो जाएगा, 0.3 इंटू आर हो जाएगा, तो L हो जाएगा 0.3 इंटू 20, तो ये कितना आ जाएगा 6। Option number two is the correct choice, 6 henry हो जाएगी इंडक्टर। समझ में आया कितना ब्यूटीफुल सवाल था कि बोला कि 63% of its final steady state value current जो है 63% ऑफ पीक वैल्यू तक ग्रो हो जाती है सिर्फ 0.3 सेकंड। तो 63% ऑफ पीक वैल्यू तक ग्रो होती है, मतलब ये कितना दे रखा है तुम्हें, वन टाइम कांस्टेंट दे रखा है, बिकॉज हमें पता है वन टाइम कांस्टेंट में ही करंट 63% ग्रो होती है। तो वन टाइम कांस्टेंट की वैल्यू ये दिया, वन टाइम कांस्टेंट क्या होता है एल बाई आर, एल पूछा था तो एल क्या हो जाएगा 0.3 इंटू आर। अब हमें रेजिस्टेंस चाहिए था, रेजिस्टेंस के लिए इन्होंने बोल दिया है कि final steady state current, final current मतलब peak value of current, final current 0.6 दे रखी है। फाइनल करंट क्या होती है, I naught, voltage upon resistance का रेशियो। वोल्टेज तुम्हें दे रखा था, यहाँ से रेजिस्टेंस आ गई। <clears throat> नेक्स्ट सवाल, an ideal coil of 10 henry is connected in series with a resistance of 5 ohm. एक इंडक्टर है, एक रेजिस्टेंस है। इंडक्टर की वैल्यू है 10 हेनरी, रेजिस्टेंस है आपकी 5 ओम, बैटरी है 5 वोल्ट। पूछा है 2 second after the connection is made the current flowing in the ampere. 2 second बाद करंट कैसी होगी, कितनी होगी इस सर्किट में। तो मैंने इस ग्रोथ वाले सभी सर्किट्स के लिए क्या करंट की इक्वेशन बता रखी है, I is equal to I naught one minus e to the power minus का टी बाई टाउ। बस इस इक्वेशन में आई नॉट और टाउ की वैल्यू पुट करनी है और टी की वैल्यू पुट करनी है। तो देखो बच्चा पार्टी, टाइम कांस्टेंट अगर मैं बात करूं तो एल बाय आर होता है, एल 10 है, आर 5 है, तो ये तो 2 हो गया। पीक वैल्यू ऑफ करंट की बात करूं तो वो वोल्टेज अपॉन रेजिस्टेंस होता है। वोल्टेज कितना है 5, रेजिस्टेंस भी कितनी है 5, तो ये आ गया 1। अब वैल्यू पुट कर दो, I is equal to I naught की जगह 1 आ जाएगा, 1 minus e to the power minus t, tau की जगह 2 आ जाएगा। ये तो इक्वेशन। कितने सेकंड पे पूछा है, t is equal to 2 seconds, तो टी की वैल्यू भी 2 पुट कर दो।
I is equal to one minus e to the power minus का टू बाई टू कट जाएगा, वन आ जाएगा, तो करंट की वैल्यू आ जाएगी one minus e to the power minus one. One minus e to the power minus one, that is option number four is the correct choice for the given. Simply equation लिखो, ये जो आप याद करा रखी है भाई, इसमें आई नॉट, टाउ और टी की वैल्यू पुट कर दोगे, करंट की वैल्यू आ जाएगी। That is all for today, that is all from electromagnetic induction. जो आपके सिलेबस में है उससे ज़्यादा मैंने और बहुत अच्छी तरीके से पढ़ा दिया है। आई होप आपको सेशन बहुत पसंद आया होगा। आज के लिए इतना ही था दोस्तों। टाटा बाय बाय, जय हिंद, God bless you, love you all. मिलते हैं नेक्स्ट सेशन में। हाँ, आपका मैग्नेटिज्म एंड मैटर कई बच्चों से फीडबैक मिला कि नहीं हुआ है, तो नेक्स्ट सेशन में पहले मैग्नेटिज्म एंड मैटर कराएंगे, उसके बाद ऑल्टरनेटिंग करंट पढ़ाएंगे। ठीक है दोस्तों, जय हिंद दोस्तों।